हेलो, नमस्ते, सुप्रभात, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस कमाल के लेक्चर में, ठीक है। आज हम POWER SHARING CHAPTER को समझने जा रहे हैं। आपका CIVICS डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का फर्स्ट चैप्टर है। काफी सारे लेक्चर्स अब मैं फ्री में भी पढ़ा रहा हूँ यूट्यूब पे, ठीक है, तो आप इसका लुत्फ उठाइए, ठीक है। यूट्यूब पे वीडियोस कम जाए ज्यादा जाए मायने नहीं रखता, जो वीडियोस जा रहे हैं वो धमाकेदार जाने चाहिए, यही मायने रखता है, ठीक है। पांच बच्चे वीडियो देखे, पांच हजार, पांच लाख, पांच करोड़, ये पहले भी मायने नहीं रखता था, आज भी मायने नहीं रखता। एनीवेज, तो आज जो स्टूडेंट से वीडियो देख रहे हैं आज, और जो लोग यहाँ बैठे हुए हैं उनके लिए भी, हाँ हाँ हाँ, तो आज हम POWER SHARING CHAPTER समझने जा रहे हैं। तो POWER SHARING CHAPTER देखिए बच्चों, मैं आपको टू द पॉइंट बता देता हूं। मैं आपकी लैंडिंग सिर्फ वहीं कराऊंगा, बुक खोल करके बैठी है। शुभम सर के लेक्चर का सिद्धांत है, अगर ग्रंथ नहीं है तो धर्म के बारे में तुम क्या पढ़ोगे। ग्रंथ लेकर के आओ पहले, ठीक है, ग्रंथ लेकर के आओ, पेंसिल लेकर के आओ, जो सवाल जहां बताऊंगा वहां लिख लेना, ठीक, ठीक है, कि ताकि तुम्हें पता चले कि कंटेंट क्या पढ़ना है, प्लस जो पढ़ा है उससे जुड़े कैसे सवाल आ सकते हैं। नहीं तो बहुत स्टूडेंट्स को मैं देखता हूं कि उनको लगता है हमने बहुत कुछ पढ़ लिया, ये पढ़ लिया, पढ़ के तो सब जाते हैं, पर cbse भी चैंपियन है, तुम तो ये साल बोर्ड दोगे ना, वो तो कई बैचेस को बोर्ड का पेपर दे चुकी है, तो वो कोई ऐसा आंकड़ा टेकड़ा, वो ऐसा अजीब सा क्वेश्चन, ऐसी गूगली स्पिन बॉल डालेंगे, तुमको समझ ही नहीं आएगा, ब्लैंक हो जाओगे। ये जो लोग बोलते हैं कि सर मैंने पढ़ा तो सब था पर एग्जामिनेशन में जाके ब्लैंक हो गया, ऐसा क्यों होता है, इसका लॉजिक क्या है? इसका लॉजिक ये है कि उनको कॉन्सेप्ट पता है पर क्वेश्चन अजीब सा आ जाता है। जैसे for example nationalism in India में उन्हें पता है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का इंडिया के ऊपर क्या इफेक्ट हुआ था। अरे आपको पता है ना, the first world war change the political and economic situation all around the world. Britain had taken huge war loans to fight the war. To compensate this, they raised taxes in India. For the very first time, income tax was introduced in India. है ना, अरे इंडियंस को पता ही नहीं था इनकम टैक्स होता है क्या। अब ब्रिटेन कर्जा लेके फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लड़ रहा था, अब क्या है कि लड़ाई चल रही है, कर्जा भरना भी है, तो इंडिया में टैक्स बढ़ा दो, पैसा चाहिए ना कर्जा भरने के लिए। इनकम टैक्स आज कॉमन है, पहले इनकम टैक्स करके कुछ होता नहीं था। उसके बाद क्या हुआ, वो जबरदस्ती लोगों को, कोई बच्चा वहां खेल रहा है, एकदम से वो गाड़ी वाले आएंगे, ए, इधर आओ, तुम आओगे तुम्हारे सर पे तिलक लगा के, आज से तुम ब्रिटिश के सैनिक हो, और ट्रक व्रक में डाल देते थे। Forcibly recruited into the British army, crops failed, and at the very same time the influenza epidemic broke out. एक महामारी फैल गई। एक होता है पैंडेमिक जो पूरी दुनिया में फैला होता है, एक होता है epidemic. Influenza was not a pandemic, influenza was a epidemic. Epidemic क्यों? क्योंकि वो कुछ कुछ ज्योग्राफिकल रीजन्स में ही है। जैसे इबोला एपिडेमिक है, सिर्फ अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में पाया जाता है, आजकल कहीं और भी होगा, मेजरली सिर्फ अफ्रीकन कॉन्टिनेंट। वैसे उस समय इन्फ्लुएंजा इंडिया में ही था, स्मॉल पॉक्स वो अमेरिका में ही था। तुम ये सब पढ़ोगे, टेंशन मत लो, ठीक है। <clears throat> Anyways, so coming back to the topic, power sharing तुम चैप्टर पढ़ने वाले हो, ठीक है। और तो हाँ, मैं इस बार में बात कर रहा था, मानो स्टूडेंट को एक क्वेश्चन आता है, what were the effects of the first world war on Europe, ये उसको उसका आंसर पता है। इसी एक सवाल क्या है, cbse क्या पूछना चाहती है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का इंडिया पे क्या असर हुआ। इसको इस तरीके से पूछने की जगह है वो तुमसे ऐसे भी पूछ सकते हैं, है ना, है ना, the great war had a devastating impact on all around the world, mention some impacts on India. The great war किसको बोलते हैं? फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को ही दूसरा नाम है। The great war had devastating, the great war change the political and economic situations all around the world, and how did it affected India. उसको समझ ही नहीं आएगा पूछा क्या है। अब ये तो बड़ा सिंपल मैं बता रहा हूं, बट cbse घुमा के क्वेश्चंस पूछती है, और इसीलिए क्योंकि स्टूडेंट्स को अगर कॉन्सेप्ट पता भी है किंतु उसके बाद भी आइडिया नहीं है कि सवाल कैसे आएंगे, किन चीजों के ऊपर आएंगे, तो स्टूडेंट बहुत बेहतरीन नहीं बन सकता, ठीक है। एनीवेज, ये जो चैप्टर है आपकी, मैं जैसे बताया आपको सिर्फ वही चीजें बताई जाएंगी जो आपके लिए काम है, फालतू की चीजें मैं आपको नहीं पढ़ाऊंगा। ऐसे भी डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स चैप्टर पूरा पढ़ने के लिए नहीं होता है, आप time, it is, it is a mere waste of time अगर आप पूरा पढ़ते हैं। Democratic politics chapter, chapter number one power sharing, ये इस बारे में है कि किसी भी देश में अगर डाइवर्सिटी है, जो कि होगी ही, अरे कोई ऐसा देश है क्या कि जिसमें जेंडर है ना कि सब लड़के ही हैं, कोई कोई रेस चमड़े के रंग के सब गोरे ही हैं, है ना, सब एक ही धर्म के हैं। डाइवर्सिफिकेशन हर जगह होता है, be it on the basis of gender. Diversification का मतलब क्या, अलग अलग तरीके के लोग, है ना, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, हम सब है भाई भाई, ये क्या रिलीजन, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, यानी कि ये सब क्या रिलीजन है। तो अलग अलग लोग हो सकते हैं religion, there can be different type of people based upon religion, और there can be different type of people based upon, अरे भाई अलग अलग धर्म हो सकते हैं, अलग अलग जातियां हो सकती है, पंथ हो सकते हैं, संप्रदाय हो सकते हैं, लिंग हो सकते हैं, जेंडर, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर, ठीक है, third gender. Anyways coming back to the topic, आप ये समझने की कोशिश कीजिए, डाइवर्सिटी किसी भी देश में अगर अलग अलग तरीके के लोग रहते हैं, डाइवर्सिटी है, तो वो देश तभी सफल बन सकता है जब सबकी बात आप सुनो। पावर शेयरिंग, नहीं तो कल को कोई विद्रोह कर देगा। तुम्हारे परिवार में भी अगर तुम्हारी जननी माँ है और तुम्हारे पिताजी हैं, कल को तुम्हारे पापा सब डिसीजंस खुद ही ले रहे हैं, मम्मी से पूछ नहीं रहे, तुमसे कुछ पूछ नहीं रहे, तो तुम और मम्मी कल को विद्रोह कर सकते हो या बोल सकते हो कि गलत बात है, उनके खिलाफ कुछ, उनके, उनको कुछ बोल सकते हो, समझा सकते हो, डांट सकते हो। यही चैप्टर का साहब सीधा सा सिद्धांत है कि when you are running a nation, ये सिर्फ कंट्री की बात नहीं है, पावर शेयरिंग क्यों बहुत ज्यादा जरूरी है। जिन भी लोगों ने या बहुत बड़े बड़े डिक्टेटर्स ने पूरी पावर अपने हाथ में रखने की कोशिश की है, वो संभाल नहीं पाए हैं उसको लंबे समय तक। पावर बांट के रखो, क्योंकि सब देश में रह रहे हैं, सबका कुछ ना कुछ अधिकार है, ठीक है, नहीं तो घर का भेदी लंका ढाए वैसा हो जाएगा। घर के लोग ही जिस दिन तुम्हारे खिलाफ हो गए उस दिन तुम्हें कोई नहीं बचा सकता, ठीक है। तुम अपनी बुक उठा लो, ठीक है। आज मैं मेरे हाथ में वही मैं मिस कर रहा हूँ, बार बार इधर देख रहा हूँ, अक्सर यहाँ टेबल पे मेरी बुक रहता है, हाँ ना, हाँ तो मेरी बुक रहती थी यहाँ पे। एनीवेज, लेकिन यहाँ CHAPTER PDF है, हाईलाइटेड है, ठीक है, समझ गए। चैप्टर में यही है, POWER SHARING क्यों है। चैप्टर से एक फिक्स्ड क्वेश्चन, ठीक है, तीन मार्क में या पाँच मार्क्स में आता है, why POWER SHARING is desirable, ठीक है, है ना, why POWER SHARING is desirable, why POWER SHARING is a necessity, वो ऐसे भी पूछते हैं, different forms of POWER SHARING, उसके ऊपर अलग से सवाल आते हैं। एनीवेज देखो, पहले ये चैप्टर तुम्हें दो देशों के बारे में बताता है और उसके एग्जाम्पल से चैप्टर तुम्हें समझाता है कि POWER SHARING क्यों इंपॉर्टेंट है। पहले तुम बेल्जियम देखोगे, फिर तुम श्रीलंका देखोगे, फिर तुम देखोगे बेल्जियम ने कैसे अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व किया, फिर तुम देखोगे श्रीलंका ने कैसे अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व किया। प्रॉब्लम क्या है, इनके देश में बहुत ज्यादा डाइवर्सिटी है। आमतौर पे क्या होता है कि हाँ मतलब, अ, हो सकता है किसी देश में हिंदू भी है, थोड़े मुस्लिम भी है, है ना, किसी देश में क्रिश्चियन तो है, थोड़े थोड़े जैन या थोड़े हिंदू भी आ गए। तो कई देश ऐसे होते हैं ना हमारे मुल्क में, मतलब हमारे विश्व में, जहाँ पे डाइवर्सिटी है, हर देश में थोड़ी मोड़ी होती है पर बहुत ज्यादा नहीं है। पर बेल्जियम के केस में बहुत जबरदस्त डाइवर्सिटी थी। आप देखोगे कि बेल्जियम और श्रीलंका में क्या प्रॉब्लम थी कि इन, इन दोनों देशों में मतलब का, मतलब लोग थे, मतलब दो तीन ग्रुप्स थे और सब एक दूसरे से अलग-अलग थे, यानी कि अलग-अलग तरीके के लोग थे। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बेल्जियम का केस देखें तो ज-, यहाँ पे जर्मन लोग थे, जर्मन बोलने वाले लोग, फ्रेंच भाषा बोलने वाले लोग, ऐसे भी लोग थे जो डच भाषा बोलते थे। तो भाषा के आधार पे अलग-अलग लोग थे। कुछ भाषा थे जो डच, कुछ लोग थे जो डच कल्चर से थे, डच भाषा बोलते थे, कुछ लोग फ्रेंच बोलते थे, कुछ लोग जर्मन बोलते थे। ऐसी डाइवर्सिफिकेशन थी, ठीक है। कोई रॉकेट साइंस की बात नहीं है, सीधा आ जाओ बेल्जियम एंड श्रीलंका, पहली लाइन दिख रही होगी, Belgium is a small country in Europe. ये तुमसे कभी पूछा नहीं जाता है, ठीक है, पर लिख लेना। केस स्टडी ऑफ बेल्जियम या बेल्जियम के ऊपर वो सीधा क्वेश्चन तुमसे पूछते हैं कि Belgium has a unique model of POWER SHARING या Belgium has a unique form of POWER SHARING। तो ऐसा यूनिक क्या है बेल्जियम में, वो तुमको समझाया जाएगा। सवाल मैंने तुमको बता दिया, आगे एक बार फिर से बताऊँगा। फर्स्ट पेज जो है तुम्हारा बेल्जियम एंड श्रीलंका दिखा है, लेफ्ट हैंड साइड में पहले ही लिखा होगा Belgium is a small country in Europe, ठीक है, सही है। फिर अगर तुम नीचे की तरफ आओगे टुवर्ड्स द लास्ट, है ना, तो तुमको ऊपर कहीं दिखेगा 59%, है ना, full stop of the countries, ये सब मत अंडरलाइन करो, तुम सीधा अंडरलाइन करो 59%। नीचे की तरफ से देखना 59% lives in the Flemish region and speaks Dutch, बस। उसके बाद अनदर, अनदर भी छोड़ दो, 40% people live in the Wallonia region and speak French, underline कर लो, बाद में बताऊँगा। उसके बाद रिमेनिंग 1% उसके नीचे स्पीक जर्मन, और लास्ट में पूरा ही अंडरलाइन कर लो, in the capital city Brussels 80% people speak French while 20% are Dutch speaking.
ठीक है। 59% lives in the Flemish region. दो रीजन है, फ्लेमिश रीजन है, वेलोनिया रीजन है, कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है, बहुत सिंपल है, विश्वास रखो, कुछ नहीं है। 59% लोग जो हैं वो डच बोलते हैं, 40% लोग जो हैं वो फ्रेंच बोलते हैं। बेल्जियम में, पूरे बेल्जियम में 59% लोग जो हैं वो डच बोलते हैं। डच बोलने वाले लोगों की संख्या ज्यादा है पूरे बेल्जियम में, फ्रेंच बोलने वाले कम है। वो 59 40 वो तुम परसेंटेज भूल जाओ, तुम बस इतना याद रखो पूरे जर, पूरे बेल्जियम में, सॉरी जर्मनी में नहीं, पूरे बेल्जियम में मेजोरिटी में कौन है? डच बोलने वाले। 59% जो है डच बोलने वाले लोग हैं, 40% आपके फ्रेंच बोलने वाले लोग हैं, 1% जर्मन लोग हैं। अब 59 प्लस 40 करोगे 99, <laughs> अरे हाँ है ना, 1% किधर जाएगा वो 1% जर्मन लोग, उनका कहीं चैप्टर में कोई बहुत ज्यादा जिक्र नहीं है ना, बेल्जियम के unique model of power sharing में उनका बहुत ज्यादा कोई जिक्र है। 1% है, कितनी आबादी होगी, लेकिन है। तो 59% कौन है? डच। और उसके बाद कौन है? मैं अपने स्टूडेंट्स को बता दूं, 59% डच, 40% फ्रेंच और 1% जो है जर्मन, है ना। 59 प्लस 40 99 प्लस 100 करने के लिए प्लस 1% जर्मन डाल दो उसमें, मस्त तुम्हारा बेल्जियम का यूनिक केस बन गया। अब होता क्या है कि पूरे बेल्जियम में डच बोलने वाले मेजोरिटी में है, फ्रेंच बोलने वाले माइनॉरिटी में है। लेकिन बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में फ्रेंच बोलने वाले मेजोरिटी में है और डच बोलने वाले माइनॉरिटी में। तो वही तुमको नीचे दिखाया जाएगा, जो ठीक इसके नीचे वाला पैराग्राफ, हाँ सॉरी यहीं पे ऊपर फर्स्ट, इसकी फर्स्ट पैराग्राफ में ही फुल स्टॉप के बाद से लास्ट की चौथी पांचवी लाइन देखना। In the capital city Brussels, Belgium की, जैसे इंडिया का कैपिटल न्यू दिल्ली है, बेल्जियम का कैपिटल ब्रुसेल्स है। In the capital city Brussels 80% people speak French while 20% are Dutch speaking. जो बेल्जियम का कैपिटल है ब्रुसेल्स, कैपिटल में क्या है, कैपिटल में उल्टा है, 80% फ्रेंच लोग हैं और 20% जो है डच लोग हैं। इनकी डच लोग बहुत ज्यादा माइनॉरिटी में है, ठीक है, समझ गए। अब यहाँ पे तुमको बस बेल्जियम के केस में इतना ही याद रखना है। What was the strange case of Belgium, ऐसे सवाल आता है। Belgium is a small country in Europe, ठीक है। वो उस बेल्जियम में क्या है, ओवरऑल क्या है इन बेल्जियम, है ना, 59% people speak Dutch and 40% people speak French. However in the capital city of Brussels 80% people speak French and 20% people speak Dutch. तुम यही याद रखना कि पूरे बेल्जियम में यही सिद्धांत है, इसके ऊपर स्टैटिस्टिक याद होंगे, नंबर्स परसेंटेज बाद में याद रखना, सिद्धांत समझो। सिद्धांत क्या है, पूरे बेल्जियम में डच बोलने वाले मेजोरिटी में है, फ्रेंच बोलने वाले माइनॉरिटी में, पर राजधानी में फ्रेंच बोलने वाले मेजोरिटी में है और डच बोलने वाले माइनॉरिटी में। अरे हाँ या ना, अरे तुम तो बोलो, है ना, सही है, बढ़िया है, ठीक है। तो coming back to the topic, इतना तुम समझ गए होगे, फ्रेंच डच बस। और इसमें आगे कुछ रीजन्स तुमको दे दिए गए हैं, फ्लेमिश रीजन, वेलोनिया रीजन, ठीक है।
तुम बस यहां पर ध्यान दो अब, ठीक है। बेल्जियम में तुम समझ गए हो, पूरे बेल्जियम में डच बोलने वाले मेजोरिटी में है, ठीक है। पूरे बेल्जियम में दो ही तरीके के लोग हैं, एक या तो डच हैं या एक तुम्हारे फ्रेंच है, ठीक है। पूरे बेल्जियम के बारे में अगर बात करें तो हमारे डच जो हैं भाई लोग, ये क्या है, या तुम मेजोरिटी माइनॉरिटी ने सिर्फ एरो से मैं बताऊंगा तो भी तुम समझ जाओगे। पूरे बेल्जियम में क्या डच बोलने वाले ज्यादा हैं, फ्रेंच बोलने वाले कम है। लेकिन कैपिटल सिटी में उल्टा है। अगर मैं यहाँ पे ब्रुसेल्स के बारे में बात करूं, ठीक है, अगर मैं कैपिटल सिटी की सिर्फ बात करूं तो कैपिटल सिटी में क्या है, डच बोलने वाले कम है, फ्रेंच बोलने वाले लोग ज्यादा है। इतना तुम समझ गए होगे। अब यहाँ पे देखो दो रीजन्स हैं, कोई रॉकेट साइंस की बात नहीं है, दो रीजन है, एक फ्लेमिश रीजन है, एक वेलोनिया रीजन है। स्टूडेंट्स मुझसे पूछते हैं सर मैं ये नाम कैसे याद रखूं कि फ्लेमिश वेलोनिया है ना, उसमें भी फ्लेमिश में डच बोलने वाले लोग हैं मेजोरिटी में, वेलोनिया में फ्रेंच बोलने वाले। सर मुझे याद नहीं होता, सर मुझे रीजन्स के नाम ही याद नहीं होते। चलो सर मैं याद रख लूंगा कि बेल्जियम में डच बोलने वाले लोग हैं और डच बोलने वाले लोग कंट्री में मेजोरिटी में है, लेकिन कैपिटल में फ्रेंच बोलने वाले लोग मेजोरिटी में, इतना मैं याद रखूंगा। बेल्जियम का कैपिटल ब्रुसेल्स, ये सब मैं याद रख लूंगा। लेकिन ये फ्लेमिश वेलोनिया मुझे कंफ्यूज करता है। तो मैं अपने स्टूडेंट्स को यही कहता हूं, तुमको बस ऑर्डिनरी नाम याद रखना है, फ्लेमिश वेलोनिया, दो बार पढ़ोगे याद हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। अब प्रॉब्लम कहाँ आती है, प्रॉब्लम यहाँ आती है कि वो तुमसे ये भी एक्सपेक्ट करते हैं कि बताओ फ्लेमिश रीजन में कौन है जो मेजोरिटी में है और वेलोनिया रीजन में कौन है। तो देखो याद रखना, हमेशा देखना कि एक दो तीन शॉर्टकट्स हैं। एक शॉर्टकट होता है, एक बैंक में टर्म होता है एफडी, एफडी का मतलब होता है फिक्स्ड डिपॉजिट, ठीक है। तो ये एफडी के शॉर्टकट से मैं हमेशा इस तरीके से इसको याद रखता था कि एफडी में एफ डी, एफ से फ्लेमिश समझता था, डी से डच समझता था। तो मुझे ये समझ में आता था कि फ्लेमिश रीजन में डच बोलने वाले लोग जो हैं मेजोरिटी में हैं, ठीक है। तो जाहिर सी बात है वेलोनिया में फ्रेंच बोलने वाले लोग मेजोरिटी में होंगे। एक रीजन में अगर ये ज्यादा है तो दूसरे में ये ज्यादा होंगे। तो फ्लेमिश रीजन में डच बोलने वाले लोग हैं, वेलोनिया रीजन में फ्रेंच बोलने वाले लोग हैं। ये सब तुमको लिखना होगा जब तुमसे स्ट्रेंज केस ऑफ बेल्जियम पूछते हैं ना, या बेल्जियम की सिचुएशन पूछते हैं वो तुमसे, या वो तुमसे ऐसा भी पूछते हैं what was the ethnic composition of Belgium. Ethnic या एथनिसिटी का मतलब होता है कि कितने विभिन्न प्रकार के लोग तुम्हारे देश में रह रहे हैं। तो एथनिक कॉम्पोजिशन ऑफ बेल्जियम अगर वो तुमसे पूछते हैं तो तुम्हें लिखना पड़ेगा कि बेल्जियम जो है it was a small country in Europe, है ना। बेल्जियम में दो, ओवरऑल बेल्जियम में क्या थे, बेल्जियम में 59% लोग जो है डच बोलते थे, 40% लोग फ्रेंच बोलते थे, एक, एक परसेंट मत भूलना, एक परसेंट लोग जर्मन बोलते थे। अब उसके बाद क्या हुआ, बेल्जियम में दो रीजन थे, एक फ्लेमिश एक वेलोनिया, बस। अब फ्लेमिश रीजन में कौन था मेजोरिटी में, डच थे कि फ्रेंच थे पता नहीं, पर मेरे को ये एफडी वाला याद है। या फिर मैं इसको इस तरीके से भी याद रखता था कि देखो एफ से फ्लेमिश, एफ से फ्रेंच, ऐसा नहीं होगा। हालांकि दोनों एफ से ही स्टार्ट होते हैं, पर यहां ऑपोजिट देखना है। एफ से फ्लेमिश होता है और एफ से फ्रेंच भी होता है। अरे दो ही तरह के लोग हैं, दो ही भाषा बोलने वाले लोग हैं। एक एक लोग और हैं जो जर्मन बोलते हैं, ठीक है, इनको तुम इग्नोर ना कर दो, ये भी तुमको लिखना है, लेकिन ये वन परसेंट है तो इनका कोई खास जिक्र नहीं है। पर इन वन परसेंट को अगर छोड़ दिया जाए तो बेल्जियम में या तो डच बोलने वाले लोग हैं या फ्रेंच बोलने वाले लोग हैं। अब दो ही भाषा बोलने वाले लोग हैं। फ्लेमिश रीजन स्टार्टिंग लेटर क्या है? एफ, यहां पे स्टार्टिंग लेटर डी है, यहां पे एफ है, तो या ये सेम होगा? नहीं। लाइक पोल्स, तो मैं इसी तरीके से समझता था कि अगर फ्लेमिश से फ्रेंच आ रहा है तो हाँ फ्रेंच नहीं होगा, जिसका फ्लेमिश रीजन का मतलब जिसके शुरू के अल्फाबेट्स मैच हो रहे हैं वो नहीं है, ठीक है। तो ये भी मुझे पता नहीं तुम्हें हेल्प करेगा या नहीं, कुछ चीजें तुम्हें इलॉजिकल लग सकती है, हो सकता है मुझे वो बहुत ज्यादा लॉजिकल लग रही हो उस वक्त। हम हर हम लोग अलग अलग तरीके के लोग हैं, कुछ चीजें ऐसी हैं जो मुझे इलॉजिकल लग रही हो लेकिन तुम्हें बहुत लॉजिकल लग रही हो, होता है। सच तुमको बस इतना ही समझना है, अगर तुम याद रख सको तो तुम इसी पे ध्यान देना। फ्लेमिश रीजन में चाहे तुम एफ डी से याद रखो, एफ से फ्लेमिश, डी से डच, या तुम याद रखो कि like poles repel each other, है ना, कि एफ एफ नहीं होगा, फ्लेमिश में जो है डच मेजोरिटी में थे, तो यहाँ पे जाहिर सी बात है माइनॉरिटी में कौन होंगे, आपके जो फ्रेंच लोग हैं, ठीक है। ये जो है तुम्हारे, अब ये मेजोरिटी में है तो जाहिर सी बात है ये माइनॉरिटी में है। अरे दूध हो और पानी में, दूध में अगर पानी ज्यादा होगा तो दूध कम होगा, अरे दोनों ज्यादा होता है क्या कभी? दूध में अगर पानी ज्यादा डालोगे तो दूध कम होगा <laughs> और अगर दूध ज्यादा डालोगे तो पानी कम होगा, दोनों तो है। ऐसा नहीं है कि प्योर दूध है तो उसमें पानी की गुंजाइश नहीं है, नहीं, दूध भी है पानी भी है। अगर पानी ज्यादा डाल दिया दूध कम हो जाएगा, अगर पानी थोड़ा सा लिया दूध ज्यादा डाल दिया दूध ज्यादा हो जाएगा, पानी कम हो जाएगा। तो जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ तो कम ज्यादा हो गई। फ्लेमिश रीजन में जिस भी शॉर्टकट एफ डी या F F like poles repel each other, तुम जैसे भी याद रखो, फ्लेमिश रीजन में तुमको ये माइनॉरिटी नहीं याद रखना है, तुम बस इतना याद रखना ethnic composition, what was the ethnic, लिखो क्वेश्चन, सब मैं नहीं लिखूंगा, spoon feeding is over. Tenth standard में आ गए हो, जीवन में कोई लक्ष्य बना करके चलो। घटिया लोग घटिया दोस्त बनाते हैं और घटिया जीवन जीते हैं। जीवन में कोई लक्ष्य बनाओ, कुछ करो। अगर एक चैंपियन स्टूडेंट बनना है या एक टॉपर स्टूडेंट बनना है, अरे छोड़ दो टॉपर, टॉपर से हमको क्या लेना देना है। एक ऐसा स्टूडेंट की जिसके टीचर्स और जिसके पेरेंट्स उसके, है ना, उस, उसके चरित्र से सेटिस्फाइड है, है ना। जैसे श्री राम जी क्या कहते हैं, जब उनको पता चलता है कि माता कैकेयी ने पिताश्री से कहा है कि आ, राम को वनवास भेज दो और भरत को जो है राज्याभिषेक, है ना, अरे रामायण इतनी तो देखी है, राम को चौदह वर्ष का वनवास और भरत को राज्याभिषेक। तो जब श्री राम को ये बात पता चलती है तो श्री राम क्या कहते हैं, सुनु जननी सोई सुत बड़ भागी, कि आप सुनो जननी, वो अपनी माँ माता कौशल्या, तीनों उनकी माए थी, पर वो माता कौशल्या से कहते हैं कि सुनो जननी सोई सुत बड़ भागी, जे पितु मातु बचन अनुरागी, कि जननी सुनो वो सुत, वो पुत्र बहुत भाग्यशाली है जो माता पिता के वचन में प्रेम करता है। जे पितु माता बचन अनुरागी, ध्यान से समझिएगा इस प्रसंग को। देखो अपने माता पिता के चरण में तो सब प्रेम करते हैं, हम हम पता है हाथ जोड़ लेते हैं, कोई शुभ काम के लिए जाते हैं तो अपनी मम्मी के पांव छूते हैं, जननी के चरण छूते हैं, पिताजी के चरण छूते हैं, माँ के चरण छूते हैं। या परिवार में हमसे कोई बड़ा होगा, हम गांव में गए होगे तो मम्मी बोली ऐसे इशारा, <laughs> बच्चे आजकल तो ढीठ हो गए हैं तो इशारा करते हैं तो हाँ हाँ तो झुक के, वो भी पूरा नहीं है, घुटने तक आते हैं ना, <laughs> तो ऐसे पाँव छूते हैं, तो पाँव तो सब छूते हैं, तो चरण में तो प्रेम सब रखते हैं, पर मर्यादा पुरुषोत्तम है ना जो राम जी है वो ये कहते हैं कि माता पिता के चरण में तो सब प्रेम रखते हैं, पर महान पुत्र वही है, दुर्लभ, संसार में ऐसा पुत्र बहुत कम देखने के लिए मिलता है जो माता पिता के वचन में प्रेम रखता हो, है ना। यानी कि ऐसा पुत्र जो अपने अपने चरित्र से अपने गुरु को या अपने माता पिता को प्रसन्न कर दे, बहुत दुर्लभ है। तो हम तुमसे एक्सपेक्ट नहीं करते कि तुम वो वैसा कुछ बन जाओ और तुम्हारी तुम रामायण राम जी जैसे हो जाओ, तुम उनका सम्मान करते हो यही बहुत है। पर इस कथा से हम ये सीख सकते हैं कि जीवन में हमेशा बड़ा और अच्छा सोचना चाहिए, है ना। जो लोग हमेशा नॉर्मल ही सोचते रहते हैं वो नॉर्मल ही रह जाएंगे। अरे तुम अच्छा कुछ कर पाओ या नहीं कर पाओ, अच्छा सोचो तो, सोचने में थोड़ी पैसा देना है तुमको, सोचो तो, तो सोचो कि तुम एक बेहतरीन स्टूडेंट बना। अरे क्या है इस चैप्टर में? बेल्जियम का केस तुमको बता दिया, कुछ नहीं है ये चैप्टर तुम एक दिन में कर सकते हो। क्या है इस चैप्टर में? बेल्जियम का केस बता दिया है तुमको। बेल्जियम में ऐसा था, वो डच बोलने वाले फ्रेंच बोलने वाले लोग पूरे बेल्जियम में डच मेजोरिटी में थे, फ्रेंच माइनॉरिटी में, पर कैपिटल सिटी ब्रुसेल्स में फ्रेंच मेजोरिटी में, डच माइनॉरिटी में, है ना। यही है, उन्होंने क्या किया वो तुम बेल्जियम के केस में देखोगे, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड किया, फेडरल स्ट्रक्चर अप्लाई कर लिया, कम्युनिटी गवर्नमेंट बना ली, फलाना ढिमकाना, है ना। सेम नंबर ऑफ मिनिस्टर्स होंगे, फ्रेंच बोलने वाले जितने मिनिस्टर्स है गवर्नमेंट में उतने ही डच बोलने वाले मिनिस्टर्स भी होंगे सेंट्रल गवर्नमेंट में। यही सारी चीजें की उन्होंने। उसके बाद तुमको श्रीलंका का केस, वहां सिविल वॉर हो गया, वहां पे भी सेम, जहां जैसे यहाँ पे डच और फ्रेंच है वहां पे सिन्हाला और तमिल होंगे, कहानी वही है। और लास्ट में एक क्वेश्चन दे देंगे कि why power sharing is desirable. कोई कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस ये नहीं है। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि अपने कुछ गोल्स बनाओ, बेहतर सोचो। ये वीडियो थोड़ा लंबा होगा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन क्योंकि मैं अपने वीडियोस में ब्रेक्स देता रहता हूँ, कब देता हूँ तुमको पता नहीं चलता, लेकिन देता रहता हूँ। अभी हाल ही में एक दिया, समझदार हो तो समझ जाओगे।
पर तुम ये समझने की कोशिश करो कि जब हम इस चैप्टर को पढ़ रहे हैं तो इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, है ना। वो, वो क्वेश्चंस खुद लिखो अभी। What was the ethnic composition, तुम तो वीडियो कभी भी पॉज कर सकते हो, पीछे ले जा सकते हो, जो लाइव देख रहे हो उनके बारे में सोचो। What was the ethnic composition of Belgium, है ना, एथनिक कॉम्पोजिशन क्या था बेल्जियम का, या बेल्जियम का situation of Belgium, the case of Belgium में तुम क्या लिखोगे, है ना, कि <clears throat> Belgium was divided on the basis of linguistic. ये एक शब्द है जो तुम्हें पता होना चाहिए। सोशल साइंस में कई बार अगर कुछ आपको टर्म्स का मतलब ना पता हो तो थोड़ी मुश्किल हो सकती है, ठीक है। जैसे लिंग्विस्टिक, लिंग्विस्टिक शब्द का क्या अर्थ होता है? लिंग्विस्टिक शब्द का अर्थ होता है लैंग्वेज, ठीक है, इसका अर्थ होता है लैंग्वेज। तो तुमसे कहते हैं, है ना, डाइवर्सिफिकेशन बेस्ड अपॉन लिंग्विस्टिक, या there is linguistic diversification in Belgium. Diversification का मतलब होता है अलग-अलग तरीके के लोग, लिंग्विस्टिक यानी कि लैंग्वेज के बेसिस पे अलग-अलग तरीके के लोग। देखो बेल्जियम में ऐसा नहीं था कि मुस्लिम और हिंदू भारत जैसा कुछ लफड़ा हो रहा है, नहीं, सब क्रिश्चियन ही है। डच भी क्रिश्चियन है, फ्रेंच भी क्रिश्चियन है, जर्मन भी क्रिश्चियन है, एक परसेंट। वहाँ रिलीजन प्रॉब्लम नहीं है, वहाँ पे जीभ, वो अलग-अलग भाषा प्रॉब्लम है। अब तुम सोचो तुम्हारा देश कितना कॉम्प्लिकेटेड है। तुम्हारा देश सर्वधर्म सद्भाव में विश्वास रखता है। ये देश तो यही कहता आया है कि कोई फिक्स आइडियोलॉजी नहीं है, तुम कर्म करके भी भ-, महान बन सकते हो, तुम भक्ति करके भी महान बन सकते हो, तुम अगर सच देख लो ज्ञान से भी उससे तुम महान बन सकते हो। कितना डाइवर्सिफिकेशन है यहाँ पे, सिर्फ लैंग्वेज के बेसिस पर डाइवर्सिफिकेशन है तो इनको इतनी प्रॉब्लम हुई, चार बार कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड करना पड़ा। तुम्हारे देश में लैंग्वेज की प्रॉब्लम तो है ही, साउथ इंडिया की एकदम ही, तब साउथ इंडिया में भी कहीं लोग तमिल बोलते हैं, कहीं मलयालम बोलते हैं, कहीं कन्नड़ बोलते हैं, कहीं तेलुगु बोलते हैं, अलग-अलग भाषा है। और उत्तर भारत दक्षिण भारत सब अलग-अलग है। लैंग्वेज के बेसिस पे लिंग्विस्टिक डाइवर्सिफिकेशन इंडिया में है, रिलीजियस डाइवर्सिफिकेशन भी है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई है। रिलीजियस के साथ साथ हमारे पास तो कास्ट का डाइवर्सिफिकेशन भी है, है ना, वो ब्राह्मण है, तुम शूद्र हो, तुम क्षत्रिय हो, मैं वैश्य हूं, यही सब है। का, अब कास्ट का डाइवर्सिफिकेशन कम, ये कम है क्या? रिलीजियस डाइवर्सिफिकेशन है, लिंग्विस्टिक है, कास्ट के भी भारत बहुत विभिन्न देश है, है ना, यूनिटी इन डाइवर्सिटी, इसलिए मोटो भारत पे सटीक बैठता है। एनीवेज, बेल्जियम में सिर्फ linguistic diversity, Belgium was a country which is divided based upon linguistic diversity, है ना, सीधी सी बात है। क्या लिखोगे? इन ऑल ऑफ बेल्जियम, है ना, देयर वर 59% डच। मेरी इंग्लिश गलत हो सकती है, तुम बेहतर लिखो, आगे बढ़ो, यहाँ जहाँ मैं हूँ यहाँ मत रहो, इससे भी तुमको आगे जाना है, है ना। तो Belgium was a country which was based या which was divided upon linguistic diversity. सीधी सी बात है, divided upon linguistic diversity. fifteen, there were 59% Dutch people living in Belgium, there were 40% French people residing in Belgium and there were 1% Germans.
है ना। The ethnic composition of Belgium was 59% French, 40% Dutch, 1% German. However, in the capital city of Brussels, 80% French, 20% Dutch. ठीक है, इतना तुम लिख दोगे बस। उसके साथ साथ तुम लिख सकते हो कि in Belgium, Belgium was divided into two regions, the Flemish region and the Wallonia region. ठीक है, मत, हाँ अच्छा वो स्लाइड नहीं है। In the Flemish region, F D F F like poles repel नहीं, in the Flemish F से French, in the Flemish region Dutch people were in majority, whereas in the Wallonia region, यहां डच थे, French people were in majority. इस तरीके से कर दो, कोई इसमें कोई रॉकेट साइंस की बहुत बड़ी बात नहीं है। ठीक है, समझ गए? बस ये तुम्हारा केस हो गया, बेल्जियम में क्या था उसमें क्या था। ठीक है, anyways coming back to the topic. हाँ, एक और चीज जो तुमको याद रखना है, ठीक इसके नीचे पैराग्राफ जहां तुमने अभी पढ़ा उसके ठीक नीचे पैराग्राफ में बेल्जियम के झंडे के ठीक ऊपर देखोगे the minority, the minority काट दो, फ्रेंच से अंडरलाइन करो, French speaking community was relatively rich and powerful. ये तुमको याद रखना है, अगर याद आए तो लिख देना। बुक में अगर चार पॉइंट लिखे हैं तुमको तीन ही, दो ही याद आ रहे हैं, दो ही लिखो, तीसरा पॉइंट मन से कुछ बना देना, hence proved, therefore there were problems, why there were problems in Belgium, दो पॉइंट याद आए लिख दिया, ये इसकी वजह से प्रॉब्लम थी, उसकी वजह से प्रॉब्लम थी। तीसरा पॉइंट लिख दो, because of these two reasons there was problem in Belgium, लिख दो। तुम्हारी मैडम को भी सब नहीं पता होता है, <laughs> ना, उनको सब पता है क्या नहीं। याद आए तो तुम एथनिक कॉम्पोजिशन ऑफ बेल्जियम में वो डच फ्रेंच बताने के बाद लास्ट में ये भी लिख देना कि in Belgium overall the the French community was relatively rich and and more powerful, the French community of Belgium was rich and more powerful than the Dutch community, बस। ठीक है, इसके बाद वो तुमको श्रीलंका के केस पर लेकर के जाते हैं, लेकिन अब मैंने तुमको बेल्जियम का केस आधा पढ़ाया है, फिर मैं आधा श्रीलंका का पढ़ाऊं ऐसा मैं नहीं करूंगा, तो मैं तुम्हें पूरा बेल्जियम पढ़ा देता हूं कि बेल्जियम में क्या था, बेल्जियम की प्रॉब्लम तुम समझ गए। अब स्टूडेंट्स मुझसे, जैसे यहाँ पे भी किसी ने पूछा अभी अभी, ठीक है, कि वो पार्ट कट हो गया होगा, लेकिन पूछा कि जैसे सर बेल्जियम में प्रॉब्लम क्या थी, तो बेल्जियम में प्रॉब्लम ये थी कि उन भाषा के आधार पे तो वहां झगड़े होते थे कभी-कभी, फ्रेंच स्पीकिंग कम्युनिटी पैसे वाली थी, म-, दमदार थी। अब फ्रेंच वाले क्यों क्यों हो सकता है कि फ्रेंच ने बेल्जियम को कॉलोनी बनाया हो, फिर वो वहीं बस गए हो, तो वहीं पे रह गए वो। जैसे ब्रिटिशर्स ने South Africa, Nelson Mandela South Africa को कॉलोनी बनाया और वो साउथ अफ्रीका में ही कोई कई ब्रिटिशर्स बस गए, तो अब वहां पे प्रॉब्लम्स होती है, वैसे वहां पे भी कुछ होता होगा। एनीवेज, तो अब मानो मैं किसी देश पे मैंने कब्जा किया, देश को लूटा और उस देश में मैं बस गया, तो मेरे पास पैसा ज्यादा होगा क्योंकि मैं तो टाइम से टाइम टू टाइम लूट रहा हूं ना। अब जरूरी नहीं है कि तुम सिद्धांत इसमें घुसाओ, तुम ये मत समझो।
The French speaking community was relatively richer and more powerful in Belgium than the Dutch speaking community. ठीक है, ये इतना हम समझ गए, बस काफी है। अब दोस्तों, अब बेल्जियम में प्रॉब्लम क्या थी? यही थी कि अलग-अलग तरीके के लोग थे, 59% 40% तो इनके बीच में आपस में झगड़े होते थे, है ना, इनकी भाषा अलग-अलग थी। ये, ये ऐसा देखते थे कि ये तो कोई एलियन आ गया, है ना। तुम श्रीलंका में पढ़ोगे what led to a feeling of alienation among the Sri Lankan Tamils, वो हटाओ अभी, लेकिन पढ़ना तो है ही। लेकिन वो पता एक, एक देश की भावना नहीं आती थी। मैं हमेशा अपने स्टूडेंट से कहता हूँ, see a nation is not a God given entity. भगवान, राष्ट्र जो है कोई भगवान की दी हुई पद्धति नहीं है। ऐसा नहीं है कि भगवान ने ऐसे ऊपर से बना दिया, ये लो भारत, ये लो चाइना, ये लो जापान। अरे नहीं, अब क्या है कि लोग आपस में एक एरिया में जो लोग रहते थे आपस में मिले, म्यूचुअल कुछ अग्रीमेंट्स किए और बाद में अग्री किए कि हम सब जो एक आइडेंटिटी, एक झंडा है ना, एक टोपी, एक निशान, हम ये मान लेंगे। सीधी सी बात है ये। तो अब क्या है कि अब देश में सबको रहना है तो भाई सद्भावना होनी चाहिए, लेकिन जब देश के लोग ये सोचते हो कि नहीं मैं, मैं इससे अलग हूं, तो ये दो लोग साथ में कभी रह ही नहीं सकते। तो एक, एक प्रॉब्लम ये थी बेल्जियम में कि एक, एक एटमॉस्फेयर ऑफ डिस्ट्रस्ट आ गया था और इसीलिए झगड़े होते थे फ्रेंच और डच कम्युनिटी के बीच में। तो इसको कैसे, ये बेल्जियम में प्रॉब्लम थी। बेल्जियम में क्या था, French community, Dutch community, overall Dutch community majority में थी, ब्रुसेल्स में फ्रेंच कम्युनिटी मेजोरिटी में थे और पूरे बेल्जियम में 1% जर्मन लोग थे। ठीक है, अब बेल्जियम का केस तुम समझ गए, द प्रॉब्लम ऑफ बेल्जियम या the strange case of Belgium तुम समझ गए। अब तुम नीचे आ जाओ, अब देखो अब बेल्जियम ने किस तरीके से इस प्रॉब्लम को हैंडल किया। ठीक है, हम्म, आ जाओ तुम सीधा नीचे आ जाओ। ठीक है, एकोमोडेशन इन बेल्जियम, ये जो लिखा है ना यहाँ पे, तुम अपने बुक में ढूंढ लेना, एकोमोडेशन इन बेल्जियम लिखा है, तुम एकोमोडेशन इन बेल्जियम पे आ जाओ। ठीक है, फोर्थ लाइन तुमको दिख रही होगी, मेरी इसमें फोर्थ लाइन है पर तुम्हारे इसमें कौन सी लाइन होगी पता नहीं, वो लाइन ढूंढो जिसमें लिखा है बिटवीन 1970 एंड 1993। जो दो साल लिखे हैं 1970 और 1993, इन सालों को देखो, वहां से अंडरलाइन करो, between 1970 and 1993 they amended their constitution 4 times. बस अब बेल्जियम ने क्या-क्या किया वो तुम देखोगे, है ना। Belgium model of power sharing के अगर बारे में तुमसे सवाल पूछे तुम्हें ये लिखना है। अगर वो तुमसे पूछे एथनिक कॉम्पोजिशन ऑफ बेल्जियम या what was the case of Belgium, तो तुम पहले लिखोगे। कई बार ऐसा होता है ना, 5 मार्क का क्वेश्चन आता है तो तुम्हें क्या करना होता है, बेल्जियम में 2-3 पॉइंट में बेल्जियम की प्रॉब्लम भी बतानी होती है कि इतने परसेंट डच, इतने परसेंट फ्रेंच, पूरे देश में ये मेजोरिटी में, लेकिन कैपिटल में ये मेजोरिटी में 1% जर्मन, प्रॉब्लम बतानी होती है। प्लस बेल्जियम ने किस तरीके से उस प्रॉब्लम का समाधान किया, सोल्यूशन निकाला, वो भी तुमको बताना होता है। तो अलग-अलग चीजें होती है साहब, ठीक है। तो अगर तुमसे एथनिक कॉम्पोजिशन ऑफ बेल्जियम या the case of Belgium कहते हैं तो तुम ऊपर वाला पूरा मेंशन करोगे। कई बार इसके ऊपर केस बेस्ड क्वेश्चन एमसीक्यू होगा या नहीं वो आ सकता है। एनटीएसई में कई बार इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, एनटीएसई में फैक्ट्स एंड फिगर्स से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, ठीक है।
क्योंकि ऑब्जेक्टिव पेपर होता है, उसमें थोड़ी पूछेंगे, है ना, what are the reasons for POWER SHARING। वो चार तुमको ऑप्शंस दे देंगे, ये पूछ सकते हैं कि which one of the following is true. तो फैक्ट्स एंड फिगर्स के ऊपर ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं एनटीएसई में, but for CBSE 10th board examination, ठीक है, अब मैं सालों से पढ़ा रहा हूँ साहब, तो बोर्ड एग्जामिनेशन में यही होता है। बोर्ड एग्जामिनेशन में तुम देखो लेंथी आंसर्स कहाँ से बनते हैं। एनीवेज, ये तुमने अभी अंडरलाइन किया between 1970 and 1993 the amended, देखो अमेंडेड का मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज लाए, ये जो अभी अंडरलाइन किया वही क्वेश्चन लिखो, Belgium has a unique model of POWER SHARING, explain. क्या लिखोगे? Belgium has a unique model of POWER SHARING, explain, या how Belgium dealt with its diversity, how Belgium dealt with its diversity, Belgium ने किस तरीके से अपनी डाइवर्सिटी के साथ डील किया, ठीक है। ऊपर का थोड़ा सा मेंशन करना चाहो तो कर दो, नहीं तो सीधा यहीं पे लिखना तुम। एथनिक कॉम्पोजिशन ऑफ बेल्जियम पूछते हैं तो ऊपर वाला लिखोगे, है ना। बेल्जियम मॉडल पूछते हैं, Belgium model of POWER SHARING, तो यही, यही सब लिखोगे जो अभी मैं तुमको पढ़ाने जा रहा हूँ। ऊपर थोड़ा तुमको कॉन्टेक्स्ट दिया गया, उससे related ethnic composition of Belgium या केस ऑफ बेल्जियम पूछते हैं तो ऊपर वाला मेंशन कर देना। हाउ बेल्जियम डेल्ट, है ना, क्या था यहाँ पे, how Belgium dealt with its problem, unique, Belgium का unique model of POWER SHARING क्या है, या जो मैंने बताया था how Belgium dealt with its POWER SHARING, है ना, तो या how Belgium solved the problem. Belgium में एक प्रॉब्लम थी कि डच और फ्रेंच में लफड़े होते थे, बहुत झगड़े होते थे, वो कैसे सॉल्व किया देखो। Between 1970 and 1993 they amended the constitution 4 times. फिर नीचे वाली लाइन में उसके नीचे भी that would enable everyone to live together within the same countries. 19, तुम बस इतना याद रखो, 1970 और 1993, है ना, नाइनटीन इक्यानवे, बानवे, तिरानवे, राइट, 1970 और 1993 के बीच में 4 बार उन्होंने अपना संविधान अमेंड किया, उसमें थोड़े-थोड़े चेंजेस लाए ताकि भाई किसी को भी कोई, कोई प्रॉब्लम ना हो। डच वालों के लिए कुछ पॉलिसीज बनाई होगी, डच बोलने वाले लोगों के लिए, फ्रेंच बोलने वाले लोगों के लिए कुछ बनाई होगी, कोई बचा? हाँ, 1% जर्मन, अब वो 1% है वो तो विद्रोह भी करेंगे तो क्या कुछ होगा, पर मानो उनके लिए भी कोई पॉलिसी बना दी। तो कई बार उन्होंने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस किए ताकि सभी पक्षों को भाई, भाई हाँ नहीं, हम, हम तुम भी रहो, तुम भी रहो, हम सबकी बात सुनते हैं, सबका साथ सबका विकास, ऐसा उन्होंने चेंजेस किए कई बार, ठीक है। तुम बस इतना याद रखो, Between 1970 and 1993, the Dutch Constitution was amended 4 times. क्यों अमेंड किया? उनको वो पेज पसंद नहीं आ रहा था या कॉन्स्टिट्यूशन का डिजाइन पसंद आ रहा था, बक उन्होंने अमेंड इसलिए किया so that no one will have any problem with the constitution. अरे सर लेकिन ऐसा तो बुक में नहीं लिखा है, बुक में तो लिखा है टुगेदर, बक बुक में क्या लिखा है वो मत देखो, क्या लॉजिक है वो देखो। अगेन तुम्हारे टीचर्स को भी कुछ नहीं पता होता। बहुत स्टूडेंट्स की सोशल साइंस में ये प्रॉब्लम होती है कि जैसा लिखा होता है वो वैसा ही याद करने की कोशिश करते हैं। ये मूर्ख लोग करते हैं।
ये बात हमेशा याद रखना, ये वो संस्कृति है जहां तुम पैदा हुए हो, जहां तुम खेले हो, जहां का नमक खाया है, जहां पे हम हमेशा मानते रहे एकम सत्यम विप्रा बहुता वदंती। एक ही सत्य को विद्वान अलग-अलग तरीकों से कहता है, पर इससे सत्य नहीं बदल जाता। साधक और साध्य के बीच में साधना है, भक्त और ईश्वर के बीच में पूजा है, पूजा भी मार्ग है। कोई नारियल चढ़ा के करता है, कोई अभिषेक करके करता है, किंतु अगर अलग-अलग तरीके से पूजा करने से मार्ग के अलग होने से ईश्वर अलग-अलग नहीं होते। सत्य को अलग तरीके से कहो, सत्य अलग नहीं होता। सत्य क्या है? सत्य यह है कि बेल्जियम के लोगों ने उस समय, ये हिस्टोरिक फैक्ट है, अपने संविधान को 4 बार बदला। क्यों? ताकि कोई भी पक्ष जो है विद्रोह ना कर दे। इन बिटवीन 1970 एंड 1993, मेरे को 1793 नहीं याद आ रहा है, इन द ट्वेंटीथ सेंचुरी या इन द लेट 1970s, कॉन्फिडेंट बनो ना, डरना क्या है। In the 1970s Belgium amended its constitution 4 times. What? To change the design? No, Belgium amended its constitution 4 times. For what? For, uh, to enable everyone, for pacifying the situation. English है ना। Belgium in from 1970 to 1993, Belgium amended its constitution 4 times to, uh, pacify everyone. या Belgium amended its constitution 4 times to make sure that everyone can live peacefully, कि कोई रूठ कर चला ना जाए, है ना, to make sure that no one has any problem. तो सबको खुश करने के लिए उन्होंने अपना संविधान लिखा। Between 1970 to 1993 Belgium amended its constitution. Book में क्या देखना है, Belgium amended its constitution 4 times to make sure that everyone can live in the country peacefully. ये भी लिख सकते हो, they amended so that no one will have any problem with the constitution. ठीक है, अगेन उसके बाद क्या है, उसके बाद सीधा नीचे आओ, ये यहाँ पे जहाँ बुलेट पॉइंट स्टार्ट होते हैं, ब्लू कलर का गोला बना होगा ग्लॉसरी के बगल में, वो पहला गोला उसके सेकंड थर्ड लाइन से देखो, the number of Dutch and French speaking ministers, पहले ही बताया था, the number of Dutch and French speaking ministers shall be equal in the central government, some special laws require the support, important नहीं है। नंबर ऑफ मिनिस्टर्स क्या है लेकिन अंडरलाइन कर लेना, some special laws require the support of majority of members from each linguistic group. ठीक है, है ना। अब देखो, मानो तुम किसी भंडारे में बैठे हो, है ना, होता है ना, अभी जैसे अभी जन्माष्टमी आकर गई, कहीं भ-, भंडारा हुआ होगा, रामनवमी पे होता है, होता रहता है, माता का भंडारा हो-, होता है, तो भंडारे पे तुम बैठे हो, ठीक है, और ब-, मस्त सब लोग बैठे हैं, तुमको वो बांटने वाला खाना बांट के जा रहा है। अब एक बार तुमने खाना ले लिया और लकीली तुम्हारा पेट भर गया, मतलब जितना उसने दिया था सफिशिएंट क्वांटिटी में दिया था, कम नहीं पड़ा। अब जब तुम्हारा पेट भर गया है तो तुम वो जा रहा है तो क्या दोबारा उसको बुलाओगे कि और दे दे, इस, इसी रास्ते से जा रहे हो, मैं इसी रास्ते पर बैठा हूँ यहीं पे, तो I am on your way, तो तुम यहीं से जा रहे हो, मैं यहीं पर हूँ, तो देते जाओ, ऐसा बोलोगे क्या?
उतना ही खाओगे जितना जरूरी है। तो एग्जाम में अगर क्वेश्चन आए, देखो कितने नंबर का है, पाँच नंबर का पूरे बेल्जियम के केस पे क्वेश्चन पूछते हैं तो दो पॉइंट तो खाली डच और वो फ्रेंच बताने में ही जाएगा और एक परसेंट जर्मन। उतना ही लिखो जितना जरूरी है, उतना ही खाना खाओ जितने में पेट भर जाए, है ना। मूर्ख स्टूडेंट्स वो होते हैं जो हीरो बनने के चक्कर में चक्कर में और वो अननेसेसरी चीजें लिखते हैं। लिखना चाहिए, देखो अगर तुम्हें चीजें याद हैं तो लिख देना, ठीक है, लेकिन ऐसा भी मत करना कि ये लिखने के चक्कर में सर पेपर लेंदी था, पेपर लिख नहीं पाया। आंसर्स ज्यादा लिखो। ये मैं मानता हूं कि तीन मार्क का क्वेश्चन है तो अगर एक पॉइंट, ऐसा नहीं है कि तीन ही पॉइंट लिख कर आए, थोड़ा एक्स्ट्रा पॉइंट लिख दो, एक पॉइंट एक्स्ट्रा लिख दो या दो पॉइंट एक्स्ट्रा लिख दो कि कोई एक पॉइंट टीचर को कम भी पसंद आया लेकिन बाकी पॉइंट्स पे वो नंबर दे देगा। मेरे कहने का ये मतलब है अगर सफिशिएंट तुमको लग रहा है तो ठीक है, अननेसेसरी मत लिखो। जैसे ये पॉइंट तुम चाहो तो लिख सकते हो, नहीं तो नहीं। ये number of Dutch and number of ministers will be same, Dutch और फ्रेंच, ये तो सही है। इसके आगे जो लिखा है some special laws require the support of majority of members from each linguistic group, यानी कि अगर कोई खास कानून है तो ऐसा होना चाहिए कि डच बोलने वाले लोग भी मेजोरिटी। अब देखो समझो, मानो 500 लोगों की उनकी संसद है, मानो 600 लोगों की है, चलो लंबा फिगर पकड़ते हैं, हजार लोगों की उनकी संसद है, उनकी पार्लियामेंट जो है थाउजेंड लोगों की है, हजार लोगों की। अब क्या है, number of ministers shall be same, तो 500 लोग जो है मिनिस्टर्स, सिर्फ मिनिस्टर्स की यहाँ पे बात नहीं हो रही, हाँ यहाँ तो मिनिस्टर्स के बारे में बात हो रही है, ठीक है, लेकिन तुम इसको इस तरीके से समझो कि एमएलए एमपी की तरीके से तुम समझो, कोई ना कोई एमएलए कहीं ना कहीं का कुछ होगा ही, किसी आ, मानो तुम थाने डिस्ट्रिक्ट में चुनाव जीते हो तो थाने डिस्ट्रिक्ट में तुम्हारे पास कोई छोटा सा कोई काम होगा ही। तुम इसको इस तरीके से समझो कि मानो हजार लोग हैं, 500 लोग फ्रेंच है, 500 लोग डच है, इक्वल रिप्रेजेंटेशन। मिनिस्टर्स मतलब तुम सिर्फ ये मत समझो कि रेलवे मिनिस्ट्री, सर मिनिस्ट्री तो 500 नहीं है, मिनिस्टर्स लॉ नहीं बना सकते, वो कानून मतलब काम कर सकते हैं कानून के दायरे में रह के, पर अगर कोई नया कानून बनाना है वो पार्लियामेंट बना सकती है। तुम ऐसे ही याद रखो कि मानो 500 लोग जो है फ्रेंच है और 500 लोग जो है वो डच है, ठीक है। आपको कोई कानून पास करना है, डच वाले लोग जो हैं वो चाहते हैं कानून पास हो जाए, फ्रेंच वाले नहीं चाहते। तो डच वालों ने क्या किया, वो 500 के 500 लोगों ने वोट कर दिया और कुछ फ्रेंच वाले लोगों को भी अपनी तरफ मिला दिया या कुछ फ्रेंच वाले लोगों को घूस दे दिया, किसी तरीके से फ्रेंच वाले लोगों के भी 300 लोगों ने वोट दे दिया, तो कानून तो, या मानो फ्रेंच वालों के 150 लोगों ने वोट दे दिया तो कानून पास हो गया। 500 डच वाले, फ्रेंच से भी 150 लोगों ने वोट दे दिया, 500 प्लस 150 इस 650 पास हो गया बिल। तो कुछ इंपॉर्टेंट लॉज अगर हैं तो उसमें क्या होगा, अगर 250 250 दोनों जगह है तो यहाँ मेजोरिटी चाहिए, यहाँ 250 में से भी मेजोरिटी चाहिए, तभी वो बिल पास होगा, है ना।
समझ रहे हो ना कि जैसे ढाई सौ ढाई सौ नहीं, सॉरी पाँच सौ पाँच सौ है, हज़ार का मैंने लिया था, तो पाँच सौ पाँच सौ है, पाँच सौ फ्रेंच बोलने वाले, पाँच सौ डच बोलने वाले, तो पाँच सौ लोगों की में से मेजोरिटी तो चाहिए, प्लस डच बोलने वाले भी पाँच सौ लोगों में से मेजोरिटी चाहिए होगी, ऐसा होता है। अब पाँच सौ में से सौ लोगों ने बोल दिया कि हाँ चलो डेढ़ सौ लोगों ने कर लो, पर 500 माइनस 150, 250, 350, 450, साढ़े तीन सौ लोग अभी भी बोल रहे हैं फ्रेंच कम्युनिटी से कानून मत पास करो, नहीं होगा। ऐसा होता है, तुमने देखा होगा। तुम इसको इस तरीके से समझने की कोशिश करो कि डच वाले चाहते हैं कि एक कानून पास हो जाए, मैं चाहता हूं, मेरे पार्टी के सब लोगों ने वोट कर दिया, तुम्हारे पार्टी के कुछ लोग को मैंने खरीद लिया, उन्होंने भी वोट कर दिया, कानून पास हो जाएगा। तो इसीलिए उन्होंने एक ऐसा प्रावधान बनाया कि नहीं, उसके पार्टी में भी मेजोरिटी लोग वोट करेंगे, उसके पार्टी में, उसमें मेरा कंट्रीब्यूशन नहीं है, उसके पार्टी के मेजोरिटी लोग वोट करेंगे और मेरे पार्टी के मेजोरिटी लोग वोट करेंगे, सिर्फ तभी कोई बड़ा कानून पास हो सकता है, ताकि किसी के साथ कोई अनफेयर ट्रीटमेंट ना हो, ठीक है। तो वही सीधी सी बात थी साहब, वही है। उन्होंने क्या किया, between 1970 and 1993 they amended the constitution 4 times to change the design. No, they amended the constitution 4 times so that everyone could live together in the country peacefully, so that no one will have any problem with the constitution. Also, the constitution amendments में क्या किया गया, the constitution prescribed या the constitution made it in such a way that there will be equal representation from both the communities, that is the Dutch and the French. There will be equal representation from the from both the communities, है ना? Uh, equal number of ministers to be allotted if, uh, from Dutch as well as French communities, equal number of ministers from both the communities. Central government में जो केंद्र की पूरे बेल्जियम की राष्ट्र की सरकार है, बेल्जियम देश की गवर्नमेंट, उस गवर्नमेंट में the number of Dutch speaking ministers and the number of French speaking ministers should be the same. ठीक है, समझ गए, वही है। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद तुम आ जाओ सेकंड बुलेट पॉइंट पे, ठीक है, ऊपर नहीं जाने का, एकोमोडेशन इन बेल्जियम जो दिख रहा है इसी में नीचे की तरफ सेकंड बुलेट पॉइंट, सेकंड या थर्ड जो भी है राइट साइड में, many powers of the central government have been given to the state government. Central government की बहुत सारी पावर जो है स्टेट गवर्नमेंट को दे दी गई। फिर ब्रुसेल्स, ब्रुसेल्स में अलग था, ब्रुसेल्स में फ्रेंच मेजोरिटी में तो 80-20 का रेशियो था। Brussels has a separate government in which both the communities have equal representation, same है। देखो जाहिर सी बात है, पूरे बेल्जियम में डच लोग मेजोरिटी में है, तो कहेंगे कि जो बेल्जियम पूरे पूरे देश की गवर्नमेंट है उसमें फ्रेंच वाले लोगों को क्यों इक्वल रिप्रेजेंटेशन मिले, तो म्यूचुअल था, क्योंकि देखो पूरे देश में डच वाले ज्यादा हैं लेकिन कैपिटल में फ्रेंच वाले ज्यादा हैं। तो ब्रुसेल्स की जो गवर्नमेंट थी, उनकी जो लोकल गवर्नमेंट होगी ब्रुसेल्स की, हर स्टेट हर सिटी की भी अपनी गवर्नमेंट होती है, नगर पंचायत जो भी है, ठीक है। तो ब्रुसेल्स की जो गवर्नमेंट थी उसने क्या कहा, ब्रुसेल्स में ऐसा है, हालाँकि फ्रेंच वाले मेजोरिटी में 80-20, बहुत 59-40 तो छोटा डिफरेंस है, 80-20 इतना बड़ा मार्जिन है, लेकिन ब्रुसेल्स में फ्रेंच वाले मान गए हम 80% मेजोरिटी कोई बात नहीं, लेकिन हमारे भी नंबर ऑफ मिनिस्टर्स सेम उतने ही होंगे जितने तुम्हारे नंबर ऑफ मिनिस्टर्स है। ये वो अगर फ्रेंच वाले कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं तो तुम भी कॉम्प्रोमाइज करो, तो दोनों मान गए। डच वाले मान गए कि हाँ पूरे देश में जो है हमारे भी उतने ही मिनिस्टर्स होंगे जितने फ्रेंच वाले, और ये लोग भी मान गए फ्रेंच वाले कि हाँ ब्रुसेल्स में हमारे भी उतने मिनिस्टर्स होंगे जितने डच वाले। सीधी सी बात है। अगेन तो क्या होगा, तुमको बस इतना याद रखना है, मॉडल ऑफ POWER SHARING है ना, या what was unique, तो क्या यूनिक उन्होंने किया, what changes, तो आपको पता होगा between 1970 and 1993 Belgium amended its constitution 4 times to change the design, no, to make sure that ev-, in between 1970 and 1993 Belgium constitution, uh, Belgium amended its constitution in such a way that everyone can live in the country peacefully and that no one will have any problem with the constitution. है ना, the constitution made it in such a way that there has to be equal representation from both the communities. The number of ministers from the French community and the Dutch community will be the same in the central government. Also in the in the government of Brussels, है ना, uh, there will be equal number of ministers, uh, from French and Dutch community. सीधी सी बात है, सेंट्रल गवर्नमेंट में भी इक्वल नंबर ऑफ मिनिस्टर्स होंगे, ब्रुसेल्स के गवर्नमेंट में भी इक्वल नंबर ऑफ मिनिस्टर्स होंगे। प्लस हमने ये भी देखा था कि सम स्पेशल लॉस रिक्वायर, है ना, अप्रूवल, या some special laws require, uh, the approval of the majority of both the communities. कुछ खास लॉस के लिए दोनों कम्युनिटीज के मेजोरिटी का अप्रूवल चाहिए बस। अब लास्ट में इन्होंने क्या किया, एक बहुत, दोस्तों शुभम सर बोल रहे हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट, नेक्स्ट पेज में, apart from the central and state government there is a third kind of government, community government. अब इन्होंने थ्री टायर गवर्नमेंट लगा दी। देखो अब तुम POWER SHARING पढ़ रहे हो, आगे चल के फेडरलिज्म पढ़ोगे, वो भी कोई बहुत रॉकेट साइंस वाला कोई बड़ा चैप्टर नहीं है। फेडरलिज्म क्या है? Federalism means multiple levels of government. Central government तो होगी, स्टेट गवर्नमेंट भी, वो कोई तानाशाही नहीं होनी चाहिए कि राजा ने जो कहा वही होगा, है ना। सेंट्रलाइज सिस्टम कि सेंटर में एक आद-, आदमी है या सेंटर में जो कुछ मंत्री है, कुछ जो मिनिस्टर्स है, उन्हीं के पास पूरी पावर है। नहीं, फेडरल स्ट्रक्चर कहता है कि पावर जो है बटी हुई होगी। सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर होगी देश के regarding important issues, state government अपने स्टेट के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट इश्यूज के बारे में पावर है। अब आपको पता होगा पुलिस जो है वो स्टेट के अंडर आती है, तो पुलिस से जुड़ा कोई भी लफड़ा होता है तो लोग मुख्यमंत्री को बोलते हैं, प्रधानमंत्री को कोई नहीं बोलता क्योंकि वो तो देश संभाल रहे हैं। वो सीबीआई और ईडी कुछ करती है तो लोग बोलते होंगे, लेकिन पुलिस कुछ करेगी तो वो मुख्यमंत्री को बोलेंगे। पुलिस पूरी तरीके से 100% स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आती है, तो पुलिस के बैचेस चेंज होते हैं।
आप अगर आईपीएस सर्विस में जाते हो, इंडियन पुलिस सर्विस, तो वो ऑल इंडिया सर्विस है, तब आपको सेंट्रल गवर्नमेंट का भी सुनना पड़ेगा because it is all India service. Otherwise आप आईपीएस से नीचे वाले पोस्ट पे हो तो आप मुख्यमंत्री ने वही भगवान है तुम्हारा, तुम ऐसे ही समझना, ठीक है। एनीवेज, तो बेल्जियम में क्या किया, एक थर्ड काइंड ऑफ गवर्नमेंट लेके आए, कम्युनिटी गवर्नमेंट। अभी कम्युनिटी गवर्नमेंट क्या थी, हर एक कम्युनिटी की अलग अलग थी। बेल्जियम की अपनी, जर्मनी की, जर्मन की अपनी, एक परसेंट जो थे, बेल्जियम की अपनी, डच की अपनी, जर्मन की अलग। ये कम्युनिटी गवर्नमेंट कौन चुनता था, उस कम्युनिटी के लोग। अब बेल्जियम में लिंग्विस्टिक डच कम्युनिटी के लोग, सिर्फ जो डच है सिर्फ वही वोट दे सकता है डच की कम्युनिटी गवर्नमेंट चुनने के लिए। जो फ्रेंच है सिर्फ वही वोट देगा फ्रेंच की कम्युनिटी गवर्नमेंट चुनने के लिए। Same goes for German. तो ये लोग, डच ने अपनी एक कम्युनिटी गवर्नमेंट बनाई, फ्रेंच ने अपनी बनाई, जर्मन ने अपनी एक बनाई। अब कम्युनिटी गवर्नमेंट के पास क्या पावर है कि इनकी कम्युनिटी से जुड़े, इनके कम्युनिटी, इनके कल्चर से जुड़े अगर कुछ डिसीजन है, जैसे लैंग्वेज हो गया है ना, जैसे हम्म, नीचे इसी पैराग्राफ में देखोगे लास्ट के तीन line, this government has the power regarding cultural, educational and language related issues. कोई कल्चर रिलेटेड, अब देखो हिंदू, जैसे हिंदू महासभा है तो हिंदू का कल्चर हिंदू महासभा जानते हैं, all India Muslim personal law board है, वो उनको अपने अपने धर्म को लोग अपने बेटर तरीके से जानते हैं। तो धर्म से जुड़ा अगर कोई निर्णय लेना हो या कोई ऐसी चीज जो रिलीजियस एंगल हो तो ये, ये लोग लेते हैं। उसी तरीके से जो कम्युनिटी गवर्नमेंट थी वो हर एक कम्युनिटी की अलग अलग थी, be it Dutch, be it French, be it German. तो अब यही होता है कि इन कम्युनिटी गवर्नमेंट के पास पावर है language related issues, cultural related issues, educational issues के ऊपर ये लोग जो हैं लॉज बना सकते हैं, इनके पास इतनी पावर है, ठीक है। अब दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट, तुम्हारा तीस परसेंट चैप्टर हो गया है, थर्टी परसेंट। श्रीलंका के साथ तुम्हारा फिफ्टी परसेंट चैप्टर हो जाएगा, मे बी सिक्सटी परसेंट हो जाए। ध्यान से समझना, तीस परसेंट चैप्टर हो गया, हमें पता भी नहीं चला। बेल्जियम क्या है? Belgium was a small country in Europe, ठीक है। Ethnic composition of Belgium, the Belgium was ethnically divided based upon linguistics या बेस्ड अपॉन लैंग्वेज, है ना। बेल्जियम कंप्राइजेस ऑफ टू कम्युनिटीज, ठीक है, तीन कम्युनिटीज थी, तुम बस याद रखना। Belgium was a small country in Europe, ठीक है। तुमको जैसे याद है अपने मन से, सर मैं ऐसा लिख सकता हूँ, मैं सर वो स्मॉल कंट्री इन यूरोप वो मुझे बकवास पॉइंट लग रहा है, मत लिखो, डायरेक्ट स्टार्ट कर दो, है ना। तो बेल्जियम अपनी इंग्लिश, अच्छा आंसर क्या होता है, थोड़ा नॉलेज, थोड़ी इंग्लिश, थोड़ा कॉमन सेंस, कुछ भी लिखो कि, uh, स्ट्रेंज केस ऑफ बेल्जियम, या the what was unique about the Belgian model of power sharing, या what was the problem in Belgium, है ना। The problem with Belgium was that Belgium was linguistically divided. Linguistic मतलब language. Belgium was linguistically divided, है ना।
In all of Belgium the Dutch speaking people were in majority and the French speaking people were in minority, है ना। 49% people were Dutch and, uh, 40%, uh, we, we, we getting it wrong? No, we getting right. 49% people spoke Dutch and 40% people spoke French. The remaining 1% people spoke German. ठीक है। So Belgium was linguistically divided, उसमें linguistic diversification था, है ना। Belgium, however, in the capital city of Brussels, the French was 80% and Dutch was 20%, है ना। Belgium, what was the problem with Belgium? Belgium was a country which was linguistically divided ना। There were, uh, Dutch, है ना, the f-, for fifteen, for 59%, right, not 49, 59% people spoke Dutch, 40% people spoke French and 1% people spoke German. ठीक है। In all of, uh, in all of Belgium, the Dutch speaking people were in majority. However, in the capital city of Brussels, the French speaking people were in majority and Dutch were in minority. The, uh, capital city of Brussels had the ethnic composition of 80% French, 20% German. सीधी सी बात है। Belgium was divided into two regions, Flemish and Wallonia. Flemish FD, in, in the Flemish region, है ना, FF नहीं होगा. In the Flemish region, the Dutch speaking people were in majority, whereas in the Wallonia region, the French speaking people were in majority. बस इतना ही है। ठीक है। Belgium was a country divided upon dash diversity, linguistic language, linguistic diversity. बस। अब बेल्जियम ने क्या किया, कैसे उसको समाधान किया? अरे between 1970 to 1993 they amended the constitution 4 times to change the design. No, they amended the constitution 4 times between 1970 and 1993 so, uh, so that everyone can, uh, uh, live peacefully, to make sure that everyone lives peacefully in the country. Also that no one has any problem, no community has any problem with the constitution. They made the amendments in such a way that the con that there will be equal number of, of ministers in the central government. That is, uh, equal representation from both the French and the, there will be equal number of ministers from the French community as well as from the Dutch community. ये central government. However, in the Brussels, in the government of Brussels, है ना, Brussels में भी सेम था. Even in the, the Brussels या in the government of Brussels there will be equal representation from the Dutch and the French communities. बस उसके बाद तुम समझ गए होगे उसके बाद क्या है, उसमें उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड कर दिया और साथ ही साथ कुछ स्पेशल लॉस थे which require, uh, the approval of the majority from both the communities. उसके बाद उन्होंने एक थर्ड टायर ऑफ तीसरे तरीके की गवर्नमेंट बना दी, कम्युनिटी गवर्नमेंट, है ना, वो हर कम्युनिटी का अलग अलग थी। The community government had the power to, है ना, make laws regarding religion, sorry religion नहीं, रिगार्डिंग कल्चर, लैंग्वेज, एजुकेशन, वो अपना तुम जो है वहां तुमने देख लिया होगा, ठीक है। बस और कुछ हम भूले हैं क्या? नहीं। हाँ, many powers of the central government have been given to the state government, याद आए तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। सेंट्रल गवर्नमेंट की बहुत सारी पावर स्टेट गवर्नमेंट को दे दी गई कि स्टेट गवर्नमेंट जो है अपने हिसाब से उनको हैंडल कर सकती है, ठीक है। तो अब बेल्जियम का केस हम समझ चुके हैं, यस। हम्म, बस इतना ही है। हाँ, एक और वन मार्क में तुमको अच्छा याद रखना है, एक बार बहुत रेयरली मैंने देखा तो पूछ लेते हैं कि यूरोपियन यूनियन का पार्लियामेंट कहाँ है, या पार्लियामेंट नहीं पूछते, वो हेडक्वार्टर वर्ड का जिक्र करते हैं। ये क्वेश्चन लिख लेना इसी इमेज के नीचे, यहाँ लिखा होगा European Parliament in Brussels Belgium, इसके नीचे क्वेश्चन लिख लो, where is the European Union headquarter located. European Union का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? It is in Belgium. Belgium में कहाँ? बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स, तो तुमको पता होगा, जहाँ फ्रेंच मेजोरिटी में थे एटी ट्वेंटी। सीधी सी बात है। एक बार ये वन मार्क में पूछा गया था, क्या पूछते हैं वो तुमसे? पूछते हैं कि where is the European Union headquarters located. तुमको लगेगा जनरल नॉलेज का या यूरोपियन यूनियन कहीं CIVICS इकोनॉमिक्स इकोनॉमिक्स से तो नहीं पूछा, नहीं, यहीं से पूछा गया यूरोपियन यूनियन के हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है? बेल्जियम में, ब्रुसेल्स में। और शायद वो इसीलिए इंप्रेस हुए कि बेल्जियम का मॉडल ऑफ POWER SHARING काफी कमाल का था, ठीक है। अब तुम देखोगे कि श्रीलंका ने कैसे अपने power model of POWER SHARING को संभाला। तो दोस्तों इसी के साथ स्टूडेंट्स आपका बेल्जियम जो है खत्म हो गया, ठीक है। अब हम श्रीलंका को देखेंगे। अगेन श्रीलंका की एथनिसिटी क्या है, श्रीलंका का एथनिक कॉम्पोजिशन क्या है, श्रीलंका के हालात कैसे थे, श्रीलंका में कितने अलग-अलग तरीके के लोग रहते थे और श्रीलंका ने क्या किया। POWER SHARING CHAPTER पूरा इसी चीज के ऊपर बेस है कि तुम कोई देश चला रहे हो या आगे चल के तुम्हारा शादी जो भी होगा, तुम अगर कल को कोई परिवार चलाओगे तो जब भी तुम चार दस लोगों के साथ रह रहे हो, देश में तो हम करोड़ों लोगों के साथ रहते हैं, पर मानो तुम अपनी सोसाइटी में कुछ लोगों के साथ रह रहे हो, दोस्त में, फ्रेंड्स के ग्रुप में, वहां पे भी ये चीजें एप्लीकेबल है कि पावर शेयर होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि तुम्हारे तीन चार दोस्त है और तुम उनको कुछ बोलने ही नहीं देते हो, तुम्हारे मार्क्स थोड़े ज्यादा अच्छे आते हैं या तुम थोड़ा स्पोर्ट्स में ज्यादा अच्छे हो तो तुम हीरो बनते हो उनके सामने जाकर के, नहीं नहीं मैंने ये बोला ना ऐसे ही होगा, दादा बनकर के तुम उन्हीं के लिए डिसीजन ले लेते हो, उनके ओपिनियंस को कभी कंसिडर नहीं करते। तो ऐसे लोग कुछ समय तक तो तुम्हारे साथ देंगे, चेला चपाटीगिरी करेंगे, लेकिन उसके बाद कब ये तुमको छोड़ देंगे और जीवन में फिर दोबारा कभी याद नहीं करेंगे। अगर करेंगे भी तो एक घटिया इंसान की तरह जिसे वो जानते थे, तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। तो हमेशा ये बात रखना, अगर छाप, अगर छाप रखनी है लोगों के मन में तो अच्छी छाप रखनी चाहिए, क्योंकि लोग तुमने उनके लिए क्या किया, तुमने कब जो है उनके लिए ये किया, कब तुमने कोई सैक्रिफाइस दिया, लोग ये कम याद रखेंगे। लेकिन लोग ज्यादा ये याद रखते हैं कि जब तक तुम उनके साथ थे तुमने उन्हें कैसा महसूस करवाया।
है ना। People will forget what you did for them, but people will never forget how you made them feel. वो कभी ये नहीं भूलेंगे कि तुमने उन्हें कैसा महसूस करवाया। तो अपने साथ या खुद किसी के साथ रहते हो, तुम्हें लगता है कि भाई मैं जिसके साथ रहता हूँ मेरा दोस्त ही सारे बड़े डिसीजंस ले रहा है, वो बोल रहा है क्लास बंक करना है तो मैं और मेरे दो हम जो चेले हैं हम लोग क्लास बंक कर देते हैं। वो कहता है कि ये क्लास डबल अटेंड करनी है, हम डबल अटेंड करते हैं, मतलब वो जो कहता है हम वही करते हैं। तो ये सही नहीं है। अपनी खुद की जीवन अगर तुम जिंदा हो तो जिंदा होने का, अगर तुम आजाद हो तो आजाद होने का सबसे बड़ा प्रमाण क्या होता है कि तुम चूज कर सकते हो। एक गुलाम कभी चुन नहीं सकता, उसके पास चॉइस का अधिकार ही नहीं है। A slave doesn't has the right to choose but a free man has. एक गुलाम नहीं चुन सकता क्योंकि उसके पास चुनने का अधिकार ही नहीं है। पर एक आजाद व्यक्ति सदैव जीवन में अपने चयन करेगा। अगर तुम्हें किसी भी इंसान के लाइफ को देखना है, उसके जीवन को देखना है कि वो कितना अच्छा इंसान था, कोई बहुत बड़े इंसान थे या बहुत खराब इंसान थे, तो ये देखना कि उन्होंने जीवन में निर्णय कैसे लिए, what kind of decisions did they took, कैसे निर्णय लिए और उन निर्णय के परिणामों को कैसे स्वीकार किया। क्योंकि यही तो कर्म है। कर्म का अर्थ होता है निर्णय लेना और अपने निर्णय के परिणामों को स्वीकार करना। मैंने एक डिसीजन लिया, बीट राइट और रॉन्ग, है ना। It can bear a good fruit, it can bear a bad fruit, it doesn't matter as long as I am willing to accept it. अगर मैंने कोई निर्णय लिया, उसका अच्छा फल हो या बुरा फल हो, वो फर्क नहीं पड़ता तब तक जब तक मैं उसे खाने के लिए, उस फल को स्वीकार करने के लिए तैयार हूं। तो ये बात हमेशा आप याद रखना स्टूडेंट्स, मेरे हमदम, मेरे हमराज, कि तुमको बस इतना ही याद रखना है कि लाइफ में खुद निर्णय लो। तो ये POWER SHARING CHAPTER भी इसी बारे में कि तुम किसी भी, तुम किसी समाज में हो या किसी देश में रह रहे हो, तो तुम्हारे साथ जितने भी लोग वहां पर हैं उन लोगों में पावर इक्वली शेयर होनी चाहिए, नहीं तो आगे चल के प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। अब जो आप समझने जा रहे हैं वो है मेजोरिटेरियनिज्म इन श्रीलंका। देखिए, सोशल साइंस का एक सिद्धांत है जो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। सोशल साइंस के स्टूडेंट्स हो तो तुम्हें पता होना चाहिए। जैसे यहाँ टर्म है मेजोरिटेरियनिज्म, अगर इस टर्म को कभी तुम स्प्लिट करोगे तो क्या आएगा, एक तरफ है मेजोरिटेरियन प्लस इज्म, है ना, मेजोरिटेरियन प्लस इज्म, मेजोरिटेरियनिज्म। ये जो इज्म वर्ड है ये तुमने सोशल साइंस में बहुत जगह देखा होगा, रिलीजन में भी बहुत जगह आता है, हिंदुइज्म, बुद्धिज्म, है ना, जैनिज्म, मतलब इज्म या फिर कोई आइडियोलॉजी होगी, कम्युनिज्म, है ना। इज्म वर्ड का मतलब होता है आइडियोलॉजी। क्या होता है इज्म वर्ड का मतलब होता है आइडियोलॉजी, या हिंदी में बोले तो विचारधारा, ठीक है, हिंदी में विचारधारा, तुम्हें याद रखना। देखो क्या होता है, जैसे मानो मैंने अपने दिमाग में कुछ सोचा और जैसे मानो एक आइडिया है, कोई भी आइडिया हो सकता है, मानो सोशलिज्म का आइडिया उठाते हैं। सोशलिज्म जननी है कम्युनिज्म की, सोशलिज्म से ही कम्युनिज्म निकला, ठीक है। एनीवेज, तुमने नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा हिस्ट्री का second chapter socialism in Europe and the Russian revolution, नहीं पढ़ा कोई बात नहीं। सोशलिज्म देखो क्या है, सोशलिज्म एक आइडिया है, एक बहुत पहले थिंकर हुआ करते थे, एक विद्वान व्यक्ति कार्ल मार्क्स, उन्होंने ये सोचा कि समाज में दुख क्यों है, समाज में तकलीफ क्यों है, क्यों ऐसा समाज में है कि कोई सोने की थाली में खाता है और कोई जो है उसको वो पेड़ के पत्ते या पत्तल भी नसीब नहीं होती, क्यों ऐसा है कि कि कुछ लोगों के साथ अन्याय होता है। देखो मैं मानता हूं कुछ लोग जो हैं वो बहुत गरीब हैं, ये या कुछ लोग जो हैं अपनी कर, करनी की वजह से गरीब है, क्यों मेहनत नहीं करना चाहते, पर ऐसे बहुत से लोग होते हैं जो बहुत मेहनत करते हैं। जैसे अभी बंगाल में क्या हुआ देखो, बंगाल में मतलब ईडी जो है अपना काम कर रही है, जगह जगह छापे मार रहे हैं, पैसा निकल रहा है, ठीक है। देखो मायने ये नहीं रखता काम कौन कर रहा है, क्यों कर रहा है, किसके कहने पे कर रहा है, पर पैसा तो निकल रहा है। और तुम ये देखोगे कि जो मंत्री है वहां के, ऐसा है कि देखो एक तरफ तो एक आम आदमी होता है जो जीवन की पूंजी कमा कमा के मतलब पूरी जिंदगी निकालते हैं तब जाके एक फ्लैट ले पाते हैं मुंबई जैसे शहर में या किस कहीं पर भी, दिल्ली, बंगाल, गुड़गांव, बिहार, जहां पर भी हो, घर बनवा पाते हैं या घर खरीद पाते हैं। और ये लोग ऐसे हैं कि इनके पास इतना पैसा हो गया है कि रखने के लिए घर खरीद रहे हैं। अरे समझ रहे हो तुम बात को कि लोग जो हैं वो आई आई पाई जोड़ करके कमर तुड़वा करके वो क्या करते हैं, वो पैसा कमाते हैं कि घर खरीद सके। और इनके पास पैसा इतना हो गया है कि पैसा हो गया क्या करे, कहाँ रखे, पैसा रखने के लिए घर खरीद रहे हैं। तो यही है बेसिकली। तो ऐसा समाज में क्यों है, क्यों समाज में ऐसा भी होता है कि कुछ लोग जो हैं जो बहुत मतलब बहुत ज्यादा स्मार्ट नहीं है ना, उन्होंने कुछ बहुत बड़ा काम कर लिया, गंदा काम करके, गलत काम करके वो बहुत पैसा कमा लेते हैं और अच्छी अच्छी लग्जरियस लाइफस्टाइल जीते हैं, और जो वैसा लाइफस्टाइल जीने का हकदार है वो ईमानदार होने की वजह से नहीं जी पाता। तो समाज में क्यों ऐसा है? तो कार्ल मार्क्स ने ये देखा कि देखो मैं लोगों को गलत रास्ता अपनाने से तो नहीं रोक सकता, जिसको गंदा काम करना है वो तो गंदा काम कमे करेगा ही, वो करप्शन करेगा ही, पैसा तो मिलेगा ही। लेकिन मैं ये कर सकता हूं कि प्राइवेट, जाने दो कि मैं प्राइवेट ओनरशिप ऑफ प्रॉपर्टी हटा दूं। प्राइवेट ओनरशिप ऑफ प्रॉपर्टी हटा दूं, इसका क्या मतलब है कि देखो कम्युन सोशलिज्म क्या कहता था, उसी से बाद में कम्युनिज्म निकला। सोशलिज्म वो ये मानता था कि socialism saw private ownership of property as the root of all social evil. Socialism समाज में कुछ भी कहीं पर भी चोरी चंडाली कुछ भी हो रहा है तो उसका मूल कारण किसको मानता था, वो उसका मूल कारण मानता था आपके प्राइवेट ओनरशिप ऑफ प्रॉपर्टी को। कि जब भी प्राइवेटली इंडिविजुअल्स प्रॉपर्टी को ओन करेंगे, उसका यही मानना था कि कुछ भी आपका नहीं है, समाज में देश में जो भी है वो देश के हर किसी का है।
तो ये सोशलिज्म का मानना था भी आइडियोलॉजी इसमें बहुत बुराइयां हैं, लेकिन काफी बुराइयां हैं, लेकिन आइडियोलॉजी कार्ल मार्क्स ने दी। उनका ये मानना था कि प्राइवेट ओनरशिप ऑफ प्रॉपर्टी नहीं होनी चाहिए, सोशलिज्म का आइडिया है। देखो पहले ये सिर्फ एक आइडिया था, कार्ल मार्क्स ने सोचा कि अगर ऐसा हो जाए, अगर ये चीज हटा दी जाए प्राइवेट ओनरशिप ऑफ प्रॉपर्टी तो समाज सुखी हो जाएगा, अगर ऐसा हो जाए तो समाज सुखी हो जाएगा। उन्होंने सोचा, तो वो क्या था, तब वो सिर्फ एक आइडिया था, उनके मन में बस एक विचार आया। पर जैसे उस विचार में और लोग विश्वास करने लगे, जैसे जैसे वो विचार फैलता गया, वो विचार एक विचारधारा बन गया। अरे अरे तुम एक तुम समझ रहे हो बात को, आइडियोलॉजी उसी को कहते हैं। जाने दो, बोर्ड का गया तो गया, दोबारा लिख देंगे। In social science the word, हाँ आ गया, the word ism means ideology, that means विचारधारा। ठीक है, एक विचार जब एक व्यक्ति के मस्तिष्क में है तो वो एक विचार है, पर जैसे वो विचार बाकी लोगों के मन में भी जाता है, बाकी लोग भी उस विचार को अपनाने लगते हैं या उसमें विश्वास करने लगते हैं, तो वो विचार एक विचारधारा बन जाता है। तो जैसे हम कहते हैं बुद्धिज्म, हिंदुइज्म, ये क्या है कि ये धर्म है। तो अब इस धर्म में, धर्म क्या एक आइडिया है, ये वेस्टर्न फिलोसफी है। इंडियन फिलोसफी क्या है, इंडियन फिलोसफी ये कहती है कि धर्म एक मार्ग है, मार्ग it doesn't matters at all. अगर तुम ध्यान से देखोगे तो दक्षिण भारत में जो लोग हैं उनके देवी देवता एकदम अलग है, पूजा करने खाना खाने का रीति रिवाज तौर तरीके भी एकदम अलग है, परंपराएं भी एकदम अलग है, पर फिर भी दक्षिण भारत में भी हिंदू है, उत्तर भारत में भी हिंदू है, पूर्व और पश्चिम में भी। क्यों? क्योंकि मार्ग अलग अलग हो सकते हैं। वो बाहर से लोग बाद में आए, उन्होंने बोला नहीं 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 ऐसा नहीं होता है, जो लोग एक तरीके से काम करते हैं उनको एक धर्म वाला बोल दो, कि जो लोग एक तरीके के बिल्डिंग में प्रार्थना करने जाते हैं वो इस धर्म से हैं, जो लोग एक एक तरीके के भगवान की पूजा करते हैं वो लोग इस धर्म से हैं, जो लोग एक तरीके के त्योहार मनाते हैं वो इस धर्म से हैं। ऐसा इस धरती पे कभी नहीं था। क्योंकि तुम देखोगे बहुत सारे त्योहार है जो दक्षिण भारत में मनाए जाते हैं, उत्तर में इतने धूमधाम से नहीं मनाए जाते। फॉर एग्जाम्पल महाराष्ट्र में गणपति पूजा बहुत धूमधाम से मनाई जाती है, मनानी भी चाहिए। ये वही उत्तर प्रदेश बिहार में ये इतना बड़ा त्योहार नहीं है, लेकिन उत्तर प्रदेश बिहार में और बड़े त्योहार है कि जैसे वहां पे हो सकता है कि कोई दूसरा त्योहार हो, नवरात्रि शायद वहां बहुत ज्यादा धूमधाम से मनाई जाती होगी, या जैसे साउथ इंडिया में या फिर पंजाब ये सब इलाकों में पोंगल, कहीं लोहड़ी बहुत ज्यादा मनाई जाती है, कहीं इतनी नहीं मनाई जाती। तुम समझ रहे हो ना बात को? शुभम सर क्या कह रहे हैं? शुभम सर ये कह रहे हैं कि मूर्ख लोग जब बाहर से आए तो उन्होंने यही सोचा, उन्होंने ये सोचा कि नहीं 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 वो वो वो, वो उनकी मंजिल कहाँ जा रही है, रास्ते कहाँ जा रहे हैं, हमको फर्क नहीं पड़ता, हमको सीधी सी बात पता है, इस रास्ते पे चलने वाले इस धर्म के हैं, उस रास्ते पे चलने वाले उस धर्म के हैं। लेकिन यहां ऐसा नहीं था, यहां रास्तों को इंपॉर्टेंस दिया ही नहीं, भाई जा कहां रहे हो, अगर पचास रास्ते हैं किंतु मंजिल एक है तो तुम सब एक हो।
उसी तरीके से देखो याद रखना, जब हम बात करते हैं मेजोरिटेरियनिज्म की, तो मेजोरिटेरियनिज्म आइडियोलॉजी, मेजोरिटेरियन आइडियोलॉजी, मेजोरिटेरियन आइडियोलॉजी वो है जो आइडियोलॉजी जो मेजोरिटेरियन है, मेजोरिटेरियन जो मेजोरिटी कम्युनिटी के बेनिफिट के लिए। क्वेश्चंस आते हैं, आँखों से देखे हुए सवाल है, क्या पूछ सकते हैं बोर्ड एग्जामिनेशन में, वन मार्क में भी आता है, वो क्या पूछेंगे, है ना, the Sri Lankan model of power sharing was dash, तो क्या लिखोगे, वाज अनफेयर नहीं, इनजस्ट नहीं, अनजस्ट अनफेयर नहीं, the Sri Lankan model of power sharing was dash majoritarian, the Sri Lankan model of power sharing was majoritarian, या how the idea of majoritarianism was practised in Sri Lanka, एक डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ देंगे, what do you mean, what do you mean by majoritarianism, सीधा पूछ देंगे what do you mean by majoritarianism. Majoritarianism is the ideology, है ना, where the interest of the majority community is promoted, where the interest of the majority community. क्या कर रहे हो, मैं जिस तरीके से आंसर को बोल रहा हूं कि it is the ideology where the interest of the, उस तरीके से तुमको भी नहीं करना है। तुम बस मर्म समझो कि मेजोरिटेरियनिज्म क्या होता है। वो एक ऐसा, जैसे एक सोशलिज्म क्या होता है, वो प्राइवेट प्रॉपर्टी को एकदम दुश्मन समझता है। मेजोरिटेरियन, ये सोशलिज्म का आइडिया था। मेजोरिटेरियनिज्म की आइडियोलॉजी क्या है, वो ये कहती है कि देश में जो मेजोरिटी में है, है ना, जास्ती की मेजोरिटी, जो लोग ज्यादा है उन्हीं का चलेगा। क्लास है एक, उस क्लास में मान लो चार लोग क्रिश्चियन है और तीन लोग जो है मुस्लिम है, तो क्रिश्चियनों का ही चलेगा, मुस्लिम्स का नहीं चलेगा, या वाइस वर्सा समझो। जो मेजोरिटी में है, जो चार तीन तो छोटा मार्जिन हो गया, मान लो चौदह क्रिश्चियन है और आठ मुस्लिम है, तो क्रिश्चियंस की ही सुनी जाएगी क्योंकि वो मेजोरिटी में है, क्लियर मेजोरिटी में है, बाय सिक्स, है ना, fourteen minus eight is somewhat six, right, clear majority में है तो क्रिश्चियंस की ही सुनी जाएगी, इस तरीके से मुस्लिम्स की नहीं सुनी जाएगी, इस तरीके से उसमें है। सो मेजोरिटेरियन आइडियोलॉजी का हिंदी में तुम चतुर रामलिंगम मत बनो कि जो सर ने बताया, जो बुक में लिखा है वही तुम लिखोगे, रैंचो की तरह लिखो आंसर्स। आंसर लिखना क्या है, अगर वो तुमसे पूछते हैं what do you mean by majoritarianism, majoritarianism में तुम्हें यह लिखना है कि मेजोरिटेरियनिज्म एक ऐसी आइडियोलॉजी है, ये एक ऐसी विचारधारा है जो इस चीज में विश्वास रखती है कि किसी भी देश में जो लोग मेजोरिटी में है उन्हीं की चलेगी, उन्हीं को फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाएगा और बाकी लोगों को सेकंड क्लास सिटीजन्स की तरह ट्रीट किया जाएगा। यहां मैंने एक अच्छा आंसर बना दिया। मैं तुम्हारी जगह तो मैं ऐसे लिखता कि मेजोरिटेरियनिज्म इज द आइडियोलॉजी, है ना, which believes in treating the majority community as the first class citizens, whereas the minority communities are treated, treated as the second class citizens. यही लिखना, आगे ये भी लिख देता कि the interest of the majority communities are always placed above the minority community. ऐसे तुम अपने हिसाब से लिखना। डरो मत कि सर आपका इतना हाईफाई आंसर है, मैं इतना हाईफाई नहीं बना सकता। अरे वहां कोई लैंग्वेज का कोई मार्टिन लूथर जूनियर तुम्हारा पेपर चेक करने नहीं आया है, ठीक है। तुम इतना उसमें सोचो मत, तुम ये बात हमेशा याद रखो ना स्टीवन स्पीलबर्ग या शशि थरूर पेपर चेक करेंगे, नहीं करेंगे। तुम ये बात याद रखो, उतना ही लिखना जितना तुम्हें सही लगे।
कॉन्फिडेंट होके आंसर लिखना, मायने ये नहीं रखता इंग्लिश कैसी है, सही लिखा है तो भगवान भी, भगवान की सौगंध नंबर जरूर मिलेंगे। हो सकता है एक आध कट जाए, पर अल्टीमेट गोल क्या है स्टूडेंट का, है ना, वेद मंत्रों से ज्यादा तुम्हारे लिए ये इंपॉर्टेंट है इस वक्त स्टूडेंट लाइफ में कम से कम। अल्टीमेट गोल क्या है, टेंथ के मेरिट लिस्ट में निकलना है, मुझे स्कॉलर बनना है, वो हो सकता है, पर वो that is not the ultimate goal, क्योंकि वो एंड होगा। तुम्हारा जीवन लंबा है, टेंथ तो एक साल में खत्म हो जाएगा। अल्टीमेट गोल है कि हमें एक बेहतर इंडिविजुअल बनना है। मैं बार-बार अपने स्टूडेंट से कहता हूं, तुम कल क्या थे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, पर तुम कल क्या बनना चाहते हो और उसके लिए आज क्या कर रहे हो इससे फर्क पड़ता है। तो ये बात हमेशा याद रखना, तुम कल क्या थे वो भूल जाओ, लेकिन कल क्या बनना चाहते हो। तो हमारा सिर्फ टेंथ का गोल शुभम सर का गोल नहीं है, मैं चार घंटा ज्यादा पढ़ाऊंगा और उसे, पर जो स्टूडेंट चालीस देखे या चार स्टूडेंट ये वीडियो देखे, जो स्टूडेंट ये वीडियो देख रहे हैं वो गुण सीख करके जाए ज्ञान के साथ। बिना गुण के ज्ञान मैं नहीं दे सकता। ज्ञान के साथ गुण आना ही चाहिए, भावना आनी चाहिए, कुछ महसूस होना चाहिए अंदर पढ़ते वक्त, क्योंकि ज्ञान तथ्यों में नहीं अनुभव में होता है। Knowledge is not about facts, it is about realisation. ठीक है, अब इस चीज को ध्यान से देखना, जब हम मेजोरिटेरियनिज्म के बारे में बात करते हैं, यानी कि मेजोरिटेरियन आइडियोलॉजी के बारे में बात करते हैं, तो ये श्रीलंका की तरफ पॉइंट आउट करता है। किस तरीके से पॉइंट आउट करता है? इस तरीके से पॉइंट आउट करता है कि श्रीलंका ने, अब तुम समझ ही गए होगे, उन्होंने ऐसा मॉडल ऑफ POWER SHARING निकाला जहां पे मेजोरिटी कम्युनिटी को ही प्रमोट किया जाएगा, माइनॉरिटी को नहीं। अब तुम देखो, जैसे बेल्जियम में जो दो मेजर कम्युनिटीज थी, बेल्जियम में जो दो मेजर कम्युनिटीज थे वो कौन थे? बेल्जियम में दो मेजर कम्युनिटीज थे, डच स्पीकिंग और फ्रेंच स्पीकिंग। श्रीलंका एक परसेंट जर्मन थे बेल्जियम में, है ना, forty nine percent, I sorry fifty nine percent Dutch, forty nine percent French, एक परसेंट जर्मन। ये बात याद रखना, फिफ्टी नाइन फोर्टी नाइन में कंफ्यूज मत होना। डच और जर्मन को जब ऐड करोगे तो नाइनटी नाइन परसेंट होना चाहिए, अरे तभी तो एक परसेंट जर्मन होंगे, तो उन दोनों को ऐड करोगे तो नाइनटी नाइन। अगर मैं कह दूं कि डच फोर्टी नाइन और फ्रेंच फोर्टी, तो टोटल तो एटी नाइन ही हुआ, forty nine plus forty eighty nine, French एक परसेंट नाइनटी, दस लोग कहां गए? तो याद रखना डच और फ्रेंच को ऐड करके नाइनटी नाइन आना चाहिए, प्लस वन यानी कि वन परसेंट जर्मन है। तो लेकिन जर्मन तो है, पर दो मेजर कम्युनिटीज बेल्जियम में कौन थे? Dutch speaking, French speaking. उसी तरीके से दोस्तों मेरे हमदम मेरे हमराज, जब हम बात करते हैं श्रीलंका की, तो वो ये श्रीलंका में क्या था? श्रीलंका में भी जैसे वहां डच और फ्रेंच, यहाँ पे सिन्हालास और तमिल्स, दो मेजर कम्युनिटीज थी। ये बात तुम और याद रखना, ठीक है, मैं तुम्हें डायरेक्ट बता देता हूं, सिन्हालास और तमिल्स। देखो बेल्जियम में क्या था, कि बेल्जियम में प्रॉब्लम सिर्फ लिंग्विस्टिक थी। बेल्जियम में जो डाइवर्सिफिकेशन था या डाइवर्सिटी थी, it was only based on language. सिर्फ लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी थी बेल्जियम में, भाषा के आधार पे कुछ लोग थे, जाने दो बोर्ड को, कुछ लोग हैं जो एक तरीके की भाषा बोलते थे, कुछ लोग डच बोलते थे, कुछ लोग फ्रेंच और कुछ लोग जर्मन बोलते थे। भाषाएं अलग-अलग थी, सिर्फ लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी थी। पर श्रीलंका का केस कॉम्प्लिकेटेड था दोस्तों, क्योंकि श्रीलंका में linguistic as well as religious, वहां रिलीजन का भी एंगल था कि दो मेजर कम्युनिटीज है, सिन्हालास और तमिल्स। अब उसमें भी क्या था कि सिन्हालास बुद्धिज्म को मानते थे। वहां बेल्जियम में क्या होता होगा, जर्मन भी चर्च में जाता है, डच भी चर्च में जाता है, फ्रेंच भी चर्च में जाता है, तो रिलीजियसली वो सब क्रिश्चियन थे, रिलीजियसली एक थे। लेकिन वहां पे diverse, it was, it was linguistic properly, purely language के बेसिस पर डाइवर्सिफिकेशन था, भिन्नता थी। लेकिन when we talk about this, when we talk about Sri Lanka, तो श्रीलंका में क्या था, श्रीलंका में जो डाइवर्सिफिकेशन थी it was religious, sorry it was linguistic as well as religious. Sri Lanka में लिंग्विस्टिक तो था ही कि मतलब हाँ, मतलब कुछ लोग, अब सिन्हाला और तमिल दो मेन कम्युनिटी है, तो तमिल तो तमिल ही बोलेगा, सिन्हाला की अपनी भाषा थी सिन्हाली, प्लस सिन्हालास बुद्धिज्म को मानते थे और तमिल मेजरली हिंदुइज्म को, और कुछ लोग उसमें मुस्लिम्स भी थे, ठीक है, क्लियर है। तो अब देखते हैं कि उसका परसेंटेज क्या है। अगर आप परसेंटेज देखेंगे तो यहाँ पे सिन्हाला स्पीकर्स है 74%, तमिल स्पीकर्स है 18%। जैसा कि मैंने आपको बताया था गैप बहुत ज्यादा है दोनों के बीच में, डच और फ्रेंच के बीच में थोड़ा कम था। एनीवेज ठीक है, मैं आपको स्प्लिट अप ड्रॉ करके बताता हूं ताकि आप थोड़ा बेटर समझ पाएंगे कि स्प्लिट अप जो है किस तरीके से है इसमें, ठीक है दोस्तों। अगर फॉर एग्जाम्पल चलो हम कंसिडर करते हैं द केस ऑफ बेल्जियम तो हो गया, the case of Sri Lanka, Ravan की नगरी का अगर केस कंसिडर करें, एक टाइम पे बहुत धन वैभव था, आज देखो वहां के लीडर्स किस हाल पे लेके आए हैं। श्रीलंका में बेसिकली मुझे तो जो समझ में आता है मोटा मोटी दो डाइवर्सिफिकेशन है। एक तरफ तो आपके पास वो लोग हैं जो कौ, कौन से लोग हैं, वो लोग जो सिन्हालीज हैं, सिन्हाला कम्युनिटी के लोग हैं। एक तरफ वो लोग हैं जो तमिल कम्युनिटी से हैं, तमिल्स हैं, ठीक है। अब यहाँ पे और डाइवर्सिफिकेशन होता है, वो किस तरीके से होता है, जो सिन्हाला है, ठीक है, ये लोग जो है ये अपनी लैंग्वेज बोलते हैं, कौन सी, सिन्हालीज, इनकी सिन्हालीज लैंग्वेज है। तमिल्स जो हैं ये तमिल लैंग्वेज का ही प्रयोग करते हैं। अब तमिल्स में भी क्या है कि आगे चल के दो तरीके के तमिल्स हैं, ठीक है। एक है आपके इंडियन तमिल्स, एक तो श्रीलंकन तमिल्स पहले लिखते हैं, इसमें क्या हो गया इसको, हम्म सॉरी, पहले लिखते हैं श्रीलंकन तमिल्स श्रीलंकन तमिल्स और एक तरफ है इंडियन तमिल्स, ठीक है। अब इसका लॉजिक क्या है, बहुत सारे लोग थे जो भारत से श्रीलंका गए थे। देखो जब ब्रिटिशर्स इंडिया पे रूल करते थे तो सिर्फ इंडिया पर नहीं, उन्होंने श्रीलंका को भी अपनी कॉलोनी बनाया था। तो वो कई बार ऐसा करते थे कि जैसे श्रीलंका को कॉलोनी बनाया, वहां पे जमीन बहुत है, वहां पे चाय उगाओ। ब्रिटिशर्स क्या करते थे, जिस भी देश पे कब्जा करते थे वहां पे कमर्शियल फार्मिंग करवाते थे, बड़े बड़े प्लांटेशंस होते थे। प्लांटेशन यानी कि क्या, प्लांटेशन यानी कि जब बहुत बड़ी जमीन लेकर के एक ही टाइप का क्रॉप उस पर ग्रो करोगे, कुछ और उगाओगे ही नहीं। आमतौर पे भारत के किसान क्या करते हैं कि गर्मी के मौसम में मान लो उन्होंने गेहूं उगाया, बारिश के मौसम में चावल उगाया, तो गर्मी और बारिश के बीच में जो मौसम होता है कोई थोड़े चने बो देगा, लहसुन बो देंगे, कुछ ना कुछ बो देते हैं, ठीक है। लेकिन ब्रिटिशर्स क्या करते थे, उनको सिर्फ पैसा चाहिए, तो प्लांटेशंस बड़े-बड़े जमीन, बड़े-बड़े पार्ट्स ऑफ लैंड वो क्लियर करवाते थे खेती के लिए, और वही फसल उगवाते थे जो मार्केट में बहुत महंगी बिकती हो। जैसे इंडिगो, आजकल इंडिगो कोई नहीं उगाता क्योंकि अभी सिंथेटिकली केमिकल से प्रिपेयर होता है। इंडिगो क्या होता है, ब्लू कलर का, जैसे आपने उजाला कभी यूज किया होगा, पानी में दो ड्रॉप डालो ब्लू ब्लू हो जाता है, उसमें कपड़े डालते हैं ताकि एक ब्लूइश कलर की शाइन आती है कपड़ों में। तो ये उजाला आजकल केमिकल से बनता है, ये मेरे ख्याल से जर्मनी ने बनाया था सिंथेटिक कोई तरीके से। बट इंडिगो पहले वो प्लांट से एक बनता था, एक प्लांट होता था जिसको उसके फ्रूट को छुओगे तो नीला नीला कलर निकलेगा। तो ये इंडिगो उगाते थे, टी उगाते थे, कॉफी उगाते थे, ओपियम उगाते थे जो बहुत महंगा बिके, कमर्शियल फार्मिंग करवाते थे। अब चलो तुम गए भारत में, श्रीलंका में भी तुमने राज किया, तुमने श्रीलंका में जमीन तो खाली करवा दी, इतनी बड़ी जमीन तुमने खाली करवा दी, पर अब खेती करेगा कौन? श्रीलंका की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा नहीं थी, तो भारत से भी कुछ लोग लेके जाते थे। वो तमिलियंस बेसिकली जो इंडिया से श्रीलंका में आकर बस गए थे वो इंडियन तमिल्स थे। ये कोई तुमसे बहुत डिटेल में नहीं पूछता, तुम इतना ही याद रखो जो इंडिया से आके श्रीलंका में बस गए थे वो इंडियन तमिल्स थे, और जो श्रीलंका के ही तमिल्स थे जो वहीं पैदा हुए थे, उनके पूर्वज वहीं से है, वो श्रीलंकन तमिल्स थे। ये बाइफर्केशन है। तो यहाँ पे लैंग्वेज अलग अलग थी। ये सिन्हाली, सिन्हालीज, सिन्हाली अलग ही भाषा है, सिन्हालीज लैंग्वेज, तमिल अलग ही भाषा है, सिन्हालीज या फिर सिन्हाला, सिन्हाला तो कम्युनिटी का नाम है, सिन्हालीज या सिन्हाली लैंग्वेज, ठीक है। एनीवेज, यहाँ एक लैंग्वेज है, यहाँ अलग लैंग्वेज है, लैंग्वेज के बेसिस पे बाइफर्केशन है, पर इतना काफी नहीं है। अगर तुम और ध्यान से देखोगे तो बाइफर्केशन आगे जाके और बढ़ता है कि सिन्हालास जो है वो मेनली बुद्धिस्ट थे, ठीक है, और तमिल्स जो है मेनली उसमें दो ग्रुप्स थे, मेजोरिटी हिंदू थे, कम मुस्लिम्स थे, लेकिन मुस्लिम्स भी थे, ठीक है। तमिल्स के केस में हिंदू और मुस्लिम्स में बाइफर्केशन था जिसमें मेजोरिटी हिंदूज थे। तो यहाँ पे रिलीजन के आधार पे, धर्म के, भाषा तो अलग-अलग है, साथ ही साथ धर्म के आधार पे भी बाइफर्केशन है कि ये लोग बुद्धिस्ट अलग धर्म को मानते हैं, ये लोग अलग धर्म को मानते हैं, ठीक है। तो ये पूरा श्रीलंका का केस था।
मोटा मोटी अगर तुमको स्टेटिस्टिक याद रखना रखना पड़े तो तुम याद करने की कोशिश करना। If I am not wrong around 74% गलत होगा तो ठीक कर लेंगे। अराउंड 74% ये थे और ये लोग अराउंड 18% थे, ठीक है। Let's see book में क्या दिया है। हो सकता है मेरी बुक में स्टेटिस्टिक कुछ अलग दिया हो, तुम्हारी बुक में अलग दिया हो। लेटेस्ट बुक cbse की देखना, उस हिसाब से करना, इसका कोई बड़ा इशू नहीं चाहिए मुझे कमेंट सेक्शन में। 74% इतने तुम मैच्योर हो गए हो कि बेसिक चीजें तुम खुद क्लैरिफाई करो। अपने स्कूल टीचर्स से पूछो, वो भी जैसे मैं तुम्हारा गुरु हूं, अगर मुझे मानते हो, वो भले ही कितना ही घटिया पढ़ाते हो, उन्हें भी मानो, क्योंकि उनका पद तो वही है, याद रखना, ठीक है। अपने जो स्कूल के गुरु हो उनसे भी पूछना 74% 18% स्टेटिस्टिक क्या है, यही है तो बहुत बढ़िया बात है, ठीक है। हालांकि 74 और 18 अगर ऐड करते हैं, 74 प्लस 10 84, 84 प्लस 10 94, उसमें से माइनस टू करो 92, तो 74 प्लस 18 करोगे तो मेरे ख्याल से अराउंड 92 ही होता है, बचा 8% वो मेरे ख्याल से बाकी लोग हैं उसमें, ठीक है, जो लोग अलग ही थे, जो क्रिश्चियंस थे वगैरह वगैरह। तो तुम इसमें 100 का लॉजिक मत लगाना, 100 का लॉजिक लगता है बेल्जियम में, डच और फ्रेंच में। अगर डच बोलने वाले लोग जो हैं 49% है, सॉरी 59% है, तो फ्रेंच बोलने वाले 40%, तो 59 प्लस 40 99, और जो बचे 1% है वो जर्मन हो गए, ठीक है। एनीवेज तुमको इससे यही सीखना है, तुम बस स्टेटिस्टिक एज it is याद कर लेना। इसमें 100% टोटल होगा, ये लॉजिक मत लगाना। 100% टोटल का लॉजिक बेल्जियम में लगेगा, श्रीलंका में नहीं। 74% 18%, ठीक है। 74% सिन्हाला स्पीकर्स हैं, 18% तमिल स्पीकर्स थे। तमिल में भी दो तरीके के तमिल्स थे, श्रीलंकन तमिल्स, इंडियन तमिल्स, ठीक है। Indian Tamils whose forefathers migrated from India to Sri Lanka during the British era, long time back, ऐसा कुछ लिख देना, ठीक है, ड्यूरिंग द ब्रिटिश एरा और लॉन्ग टाइम बैक, है ना। सिन्हाला वो तो वहीं की कम्युनिटी थी, वो सिन्हालीज भाषा बोलते थे। तमिल्स ऑफकोर्स कन्नड़ तो नहीं बोलेंगे, तमिल्स बोलते थे। Sinhalas were usually Buddhist, Buddhist थे सिन्हालास, और Tamils usually Hindu, Hindus and Muslims, तुम दोनों लिख देना, ठीक है। Majority Hindus and there were some Muslims too, क्या लिखोगे, सम मुस्लिम्स भी जो है वो भी वहां पर थे। एनीवेज इतना तुम समझ गए होगे। तो ये पूरा श्रीलंका का केस है, तुम देख लिए। अब वो तुमको बताएंगे श्रीलंका ने किस तरीके से पावर चेंज, अ, पावर चेंजिंग की, सॉरी POWER SHARING की, और अपनी POWER SHARING के अरेंजमेंट को किस तरीके से श्रीलंका आगे बढ़ा करके लेकर के गया। तो ये पूरा स्प्लिट अप है, ठीक है। तमिल्स किस तरीके से थे, सिन्हालास किस तरीके से, the ethnic composition और the ethnicity of Sri Lanka, कोई इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अब coming back to the topic, वो तुमसे पूछते हैं कि अब सिन्हाला ने, अब तुम देखोगे कि तमिल, सॉरी सिन्हाला तमिल छोड़ो, श्रीलंका ने किस तरीके से इस प्रॉब्लम के साथ डील किया, ठीक है, वो तुमको आगे बताएंगे। तुम अगर नीचे आओगे, ठीक है, और नीचे देखोगे, ठीक है, सीधा आ जाओ, है ना, यहाँ तुमको दिखेगा most of the Sinhala speaking people are Buddhist while most of the Tamils are Hindus और मुस्लिम्स। कुछ अलग से याद रखने की कोशिश नहीं है, जो भी तुम्हारे बुक में दो दो तीन तीन बड़े बड़े ऊपर नीचे पैराग्राफ्स में दिया है वो शुभम सर ने तुमको आसानी से इस फ्लो चार्ट से बता दिया।
श्रीलंका का केस क्या था? There were Sinhalas, there were Tamils. Sinhala लोग जो है वो सिन्हाली भाषा बोलते थे, मेजॉरिटी ऑफ देम, या तुम लिखोगे पूरे सिन्हाली, सिन्हालीज बुद्धिस्ट को, सिन्हाला कम्युनिटी बुद्धिज्म रिलीजन को जो है फॉलो करती थी, ठीक है। 74% सिन्हालास, 18% तमिलियंस। तमिल में भी दो तरीके के तमिल्स थे, श्रीलंकन तमिल्स, इंडियन तमिल्स। तमिल्स जो थे वो बुद्धिस्ट नहीं थे, तमिल्स या तो हिंदूज थे या मुस्लिम्स, उसमें भी हिंदू मेजोरिटी में थे, ठीक है। बस इतना ही तुमको याद रखना है। उसके बाद तुम सीधा नीचे आ जाओ, मेजोरिटेरियनिज्म इन श्रीलंका। ये जो तुम्हारा मेजोरिटेरियनिज्म इन श्रीलंका है, तो इसके ऊपर ये लास्ट लाइन और मेजोरिटेरियनिज्म के बीच में जो जगह है वहीं पे क्वेश्चन लिखो या साइड में क्वेश्चन लिखो, what led to a feeling of alienation among the Sri Lankan Tamils, ठीक है, फटाफट लिखो, what led to a feeling of alienation among the Sri Lankan Tamil, what led to, what led to a feeling of alienation among the Sri Lankan Tamils, what led to a feeling of alienation among the Sri Lankan Tamils, ठीक है, है ना। या how was the Sri Lankan, uh, power, uh, model of power sharing, हाँ, what was the Sri Lankan model of power sharing, Sri Lankan model of power sharing के ऊपर वो तुमसे क्वेश्चन पूछे, या एलियनेशन क्वेश्चन मैंने देखा है, एलियनेशन वाला मैंने देखा है, what led to a feeling of alienation among the Sri Lankan Tamils, तो तुम सीधा लिखोगे, देखो श्रीलंका के बारे में तुम्हें सिर्फ दो चीजें याद रखनी है। नंबर वन, ठीक है, कि Sri Lanka it is an island nation. तुम जैसे बेल्जियम में लिखते थे कि Belgium is a small country in Europe, वैसे श्रीलंका के बारे में तुम क्या लिख सकते हो, when we talk about Sri Lanka you must know कि श्रीलंका क्या है। दो चीजें याद रखना, it is an island nation, Belgium is a small country in Europe, Sri Lanka is an island nation in the Indian Ocean. इतनी सीधी सी बात है, कोई पैसिफिक ओशियन में तो नहीं है श्रीलंका, इंडियन ओशियन में है, ठीक है। साथ ही साथ ये भी याद रखना कि श्रीलंका बिकेम इंडिपेंडेंट इन 1948, ठीक है। श्रीलंका इंडिपेंडेंट हुआ भारत के इंडिपेंडेंट होने के एक साल बाद 1948 में, पर यह भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अगर याद आए तो ठीक है, नहीं याद आए कोई बात नहीं। श्रीलंका के बारे में कुछ भी तुम लिख देना, है ना। जैसे तुमसे पूछते हैं श्रीलंकन, अ, मॉडल ऑफ POWER SHARING या Belgian model of POWER SHARING, तो पहले कंट्री के बारे में छोटा सा इंट्रोडक्शन देना, Belgium is a small country in Europe, या Sri Lanka, uh, is a small island nation you know in the south of India, in, in the Indian Ocean, जैसी तुम्हारी इच्छा। उसके बाद तुम तुम्हारा मेन आंसर स्टार्ट करोगे, ठीक है। तुम सीधा नीचे आ जाओ इन 1956, इसी पेज पे, I don't exactly remember the page number, But if, uh, this is page number 2, then page number 3 पर आओगे अगर तुम, तो पेज नंबर 3 पे तुमको दिखेगा इन 1956 से जो लेफ्ट हैंड साइड में सेकंड पैराग्राफ है, यहाँ से तुम अंडरलाइन करना। In 1956 an act was passed to recognise Sinhala as the only official language, है ना। 10 डिसरिगार्डिंग तमिल छोड़ दो। इन 1956, है ना, और जूम करते हैं, कितना हम जूम को करवा सकते हैं। In 1956 an act was passed to recognise Sinhala as the only official language. <clears throat> In 1956, an act was passed to recognize Sinhala as the only official language. The governments followed preferential policies that favored Sinhala applicants. देखो मैं तुमको शॉर्ट में बता देता हूँ होने क्या वाला है। यहाँ पे बेसिकली ये हो रहा है कि गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट ने ही भेदभाव करना शुरू कर दिया। यानी कि जो गवर्नमेंट थी, जैसे मैंने तुमको बताया था श्रीलंका में मेजोरिटेरियन आइडियोलॉजी है। मेजोरिटेरियन क्या कहता है? Majoritarianism, the word ism itself means ideology. Majoritarianism यानी कि मेजोरिटेरियन आइडियोलॉजी, यानी कि जास्ती की मेजोरिटी, मेजोरिटी के बारे में बात कर रहे हैं। मेजोरिटी, मैंने तुमको एग्जांपल दिया था क्रिश्चियन मुस्लिम्स का, 14 क्रिश्चियन है 8 मुस्लिम है, तो क्रिश्चियन की ही बात सुनेंगे because Christians are in majority. अरे हाँ या ना? तो तुम ये बात हमेशा याद रखना, जब हम मेजोरिटी के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी यही हुआ। अब मुझे बताओ, अगर तुम इस तस्वीर को ध्यान से देख रहे हो तो इसमें क्लियर है, एग्जैक्टली क्लियर है कि कौन मेजोरिटी में है और कौन माइनॉरिटी है। तो देख करके अंधा हाथ रख के बता दे, 74% कहा, 18% कहा, क्लियर मेजोरिटी है। तो उस समय श्रीलंका की जो गवर्नमेंट बनी उन्होंने मेजोरिटेरियन पॉलिसी अपनाई। उन्होंने सोचा कि जो ज्यादा लोग हैं उनको खुश रखो, क्योंकि कम लोग तो हमको इलेक्शन में वोट नहीं भी देंगे तो भी हम जीत जाएँगे। तो जो ज्यादा लोग हैं, जो मेजोरिटी में, उन्हीं को खुश रखो, और उनको खुश किया उन्होंने। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, 1956 है ना, पचपन छप्पन, ऐसे तो बचपन पचपन जैसे याद रखते हो, बचपन पचपन छप्पन याद रखना है ना, बचपन से पचपन होता है पर पचपन से भी एक साल तुमको आगे जाना है। 1956 में, 1956, in 1956 the Sri Lankan government passed an act, या तुम पास वास मत लिखो, तुम डायरेक्ट लिख देना, in 1956 it recognise Sinhala as the only official language. Sinhalese जो उनकी लैंग्वेज थी, क्या था उनकी लैंग्वेज? सिन्हाला, सिन्हालीज क्या है? सिन्हाला, तुम सिन्हाला लिख देना, कम्युनिटी का नाम सिन्हाला है, लैंग्वेज का नाम भी सिन्हाला है। Sinhala as the only national language. 1956 में क्या हुआ? 1956 में गवर्नमेंट ऑफ श्रीलंका ने सिन्हाला को ओनली ऑफिशियल लैंग्वेज डिक्लेयर कर दिया। ऑफिशियल लैंग्वेज का क्या मतलब होता है? कोई भी कागजी कार्रवाई होगी, कल को तुम किसी बैंक में गए कि मेरे को अकाउंट खोलना है आपके बैंक में, तो या फिर मानो तुम आधार कार्ड बनवाने गए, तो आधार कार्ड बनवाने के लिए भी पहले फॉर्म भरोगे जिसमें नाम लिखोगे, पता लिखोगे, है ना, तो फॉर्म भरोगे पहले, तो जो तुम फॉर्म भर रहे हो उस फॉर्म में क्या होगा स्टूडेंट्स, तो नाम पता कुछ ना कुछ लिखेगा। अब उस फॉर्म में जो कॉलम्स दिए हैं वो भी ऑफिशियल लैंग्वेज में होंगे, सिन्हाली भाषा में होंगे। अब इंडिया में क्या है, इंडिया तीन, तीन लैंग्वेजेस को साथ में लेके चलता है ऑफिशियली। हर स्टेट में तीन ऑफिशियल लैंग्वेजेस होती है, एक हिंदी इंग्लिश फिक्स होती है, तीसरा उस स्टेट में जो भी भाषा बोली जाती है उसको भी जोड़ दिया जाता है। अगर मैं महाराष्ट्र में हूं और महाराष्ट्र में मैं कोई फॉर्म भरना चाहता हूं, मैं आधार कार्ड के लिए अप्लाई करना चाहता हूं उसका फॉर्म हो, या बैंक अकाउंट खोलना चाहता हूं अकाउंट ओपनिंग फॉर्म हो, या मुझे कोई एप्लीकेशन किसी को देना है, फॉर्मल कोई भी है ना ऑफिशियल काम करना है, तो वो ऑफिशियल काम जो है वो तीन लैंग्वेजेस में हो सकता है, हिंदी इंग्लिश। मैं महाराष्ट्र में हूं तो तीसरी मराठी होगी, तुम गुजरात में होगे तो तुम्हारे लिए हिंदी इंग्लिश गुजराती होगी, तुम उत्तर प्रदेश या बिहार में होगे तो हिंदी इंग्लिश तुम्हारे लिए हिंदी इंग्लिश ही होगी, क्योंकि अवधी, भोजपुरी, मगधी, बुंदेलखंडी, ये सब जो भाषाएं हैं इनको हिंदी के अंदर ही कैटेगराइज किया जाता है। तमिल में हो गए, तमिलनाडु में तो तमिल, कर्नाटका में कन्नड़, केरला में मलयालम, आंध्र प्रदेश में तेलुगु, जो जहां पे हो तुम वो भाषा होगी, ठीक है। लेकिन इन्होंने क्या किया, सिन्हाला भाषा को ही ओनली ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया, दूसरा ऑप्शन ही नहीं है, इंग्लिश भी नहीं, सिन्हाला ही भाषा है। तमिल लैंग्वेज को प्रेफरेंस ही नहीं दिया, जबकि चलो माना 18% है, पर 18% बहुत होता है। ऐसा तो नहीं है कि वो जर्मन की तरह कोई 1% ही थे, नहीं, वहां तो जर्मन 1% थे, फिर भी उन्होंने क्या किया कि कम्युनिटी गवर्नमेंट्स बनाई, कि कम्युनिटी गवर्नमेंट्स थी कि मतलब भाई सबका सबका साथ सबका विकास की, मतलब जर्मनी के लोगों की, जर्मन बोलने वालों की अपनी एक कम्युनिटी गवर्नमेंट होगी, डच बोलने वालों की अपनी एक कम्युनिटी गवर्नमेंट होगी, फ्रेंच बोलने वालों की अपनी एक कम्युनिटी गवर्नमेंट होगी, ये उन्होंने किया था, ठीक है। यहाँ पे 18% है बट कोई खास नहीं दिया गया। तुम याद रखना, majoritarian policies adopted by Sri Lanka, majoritarian policies adopted by Sri Lanka that led to a feeling of alienation, कि जैसे ऐसा नहीं होता मैं एलियन को देखा रही है तो हमसे एकदम अलग ही है, तो वैसे उन्होंने एकदम दरकिनार कर दिया गवर्नमेंट ने कि सिन्हाला हमारे अपने हैं, तुम सब हमारे दुश्मन हो, ऐसे ही कर दिया। तो यही हुई, ठीक है। Coming back to the topic, क्या किया, 1956 an act was passed that recognized Sinhala as the only official language disregarding Tamil. उसके बाद क्या किया, गवर्नमेंट मेड प्रेफरेंशियल पॉलिसीज, भेदभाव करने वाली पॉलिसीज बनाई। भेदभाव होगा कि जो सिन्हाला है उसको गवर्नमेंट पोजीशन में कोई सरकारी नौकरी होगी, यूनिवर्सिटीज में तुम टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ करने के बाद पढ़ाई तो करोगे, हायर एजुकेशन यूनिवर्सिटी में होती है, चाहे बैचलर करो, करो चाहे मास्टर्स करो, चाहे डॉक्टरेट करो, यूनिवर्सिटी में होगी। तो यूनिवर्सिटी में तुमको पढ़ाई करनी है, एक स्टूडेंट भी जो शिक्षा का मंदिर है वहां पे भी भेदभाव होने लगा। प्रेफरेंशियल पॉलिसीज क्या कि जो सिन्हाला एप्लीकेंट्स है उनको गवर्नमेंट जॉब्स में और यूनिवर्सिटी पोजीशंस में प्रेफर किया जाएगा, ये उनकी प्रेफरेंशियल पॉलिसीज थी। तो ये तमिलियंस को अच्छी नहीं लगी, तो गवर्नमेंट ने दो मेन चीजें की, तुम यही देखोगे, ठीक है।
इन 1956, आंखें यही होनी चाहिए और अभी याद करना है। In 1956, an act was passed to recognize Sinhala as the only official language, thus disregarding Tamil. The governments followed preferential policies that favored preferential भेदभाव करने वाली, इसको प्रेफर करेंगे उसको नहीं। The government followed preferential policies that favored Sinhala applicants for university positions and government jobs. A new constitution stipulated that the state shall protect and foster Buddhism. जो नया संविधान लिखा सिन्हाला की नई गवर्नमेंट ने, जो मेजोरिटेरियन अप्रोच पे चलती थी, उन्होंने कहा कि the state shall protect and foster. Protect foster का मतलब है प्रमोट करना। तो जो स्टेट यानी कि गवर्नमेंट है वो बुद्धिज्म को प्रोटेक्ट करेगी, बचाएगी और प्रमोट करेगी। हर स्कूल में बुद्धिस्ट टीचिंग्स पढ़ाई जाएगी, हर पब्लिक कोई, कोई चौक होगा, कोई सिनेमा घर होगा, हर कोई पार्क होगा, गार्डन, हर पब्लिक प्लेस पे बुद्धिस्ट आइकॉन्स या फिर उनकी फोटोज लगाई जाएगी। समझ रहे हो? तो <coughs> जाने दो। <coughs> तो ये जो है उन्होंने किया, ठीक है। अगेन इन 1956 एंड, uh, उन्होंने 1956 में 1956 an act was passed which recognized Sinhala as the only official language. समझ गए? अरे हाँ या ना? Majoritarian ideology of the Sri Lankan government, that what led to a feeling of alienation among the Sri Lankan Tamils, the majoritarian regime. कैसी थी majoritarian regime? In 1956 an act was passed recognizing Sinhala as the only official language, thus disregarding Tamil. और क्या था मैं भूल गया सर, मुझे याद नहीं आ रहा है मुझे वो, लेकिन ये याद आ रहा है कि आप लास्ट में कुछ तो बता रहे थे कि वो हर एक पब्लिक प्लेस या चौक सर, सिनेमा थिएटर, मतलब गार्डन वगैरह को, हर एक पब्लिक प्लेस पे वो बुद्धिज्म को प्रमोट कर रहे थे। The state shall protect and foster Buddhism. The state या द श्रीलंकन स्टेट नहीं लिखना है तो मत लिखो, स्टेट मतलब गवर्नमेंट, तुम ये लिखो द श्रीलंकन गवर्नमेंट, uh, वो स्टार्टेड प्रमोटिंग एंड, uh, फॉस्टरिंग बुद्धिज्म, चलेगा। ये बात हमेशा याद रखना, एकम सत्यम विप्रा बहुता वदंती, एक ही सत्य को विद्वान अलग-अलग तरीकों से कहते हैं। सत्य को अलग-अलग तरीकों से कहने से सत्य नहीं बदल जाता, आंसर को अलग-अलग तरीके से लिखने से आंसर गलत नहीं हो जाता, एक और सही आंसर बन जाता है, है ना। ये बात तुम हमेशा याद रखना कि जैसे जब, अ, भीष्म, गंगा पुत्र देवव्रत भीष्म जो क्षत्रिय थे, एकमात्र क्षत्रिय शिष्य शायद भगवान परशुराम के, मुझे तो इतना ही पता है। तो जब भगवान परशुराम ने देखा कि भीष्म कितने शक्तिशाली हैं और भगवान परशुराम खुद भीष्म से लड़ चुके थे और वो भी उसको पराजित नहीं कर पाए, इतने महान थे वो। मतलब आप चाहे न्याय की, Bhishma was taught by many gurus, Brihaspati, Shukracharya, Bhargava Parshuram, कौन कौन नहीं था, वशिष्ठ, किस किसने नहीं सिखाया उनको। तो ही वॉज अ परफेक्ट पैकेज। अगर लाइफ में परफेक्ट पैकेज का एग्जाम्पल देखना है तो वी से देवव्रत और भीष्म, क्योंकि भीषण व्रत लिया उन्होंने, ऐसा व्रत किसी ने संसार में नहीं लिया, और ना सिर्फ उन्होंने व्रत लिया पर उसे जी करके दिखाया।
जीवन में बड़े से बड़ा दुख आ गया, बड़े से बड़ी परिस्थिति आ गई, मां खुद कह रही है जिसके लिए वचन दिया कि उनका विवाह पिता से हो कि मैं आजीवन ब्रह्मचारी रहूंगा, वही मां कह रही है कि वचन तोड़ दो, लेकिन नहीं तोड़ा। वो हो सकता है गलत हो, किंतु उन्होंने जिसे धर्म माना उस धर्म का उल्लंघन कभी नहीं किया। यही तो है दोस्तों। तो वही है। तो जब भगवान परशुराम ने सबको सिखाया और उन्होंने देखा कि भीष्म इतने स्ट्रांग हो गए हैं, और फिर एक, एक बार के लिए भीष्म और देवव्रत में लड़ाई हुई, और सॉरी भगवान परशुराम और भीष्म में लड़ाई हुई और भगवान गुरु भी शिष्य को नहीं हरा पाए, तो वो समझ गए कि मुझे <laughs> और कोई ऐसा भीष्म नहीं चाहिए। तो उन्होंने वो गलती ना द्रोणाचार्य के साथ की ना कर्ण के साथ की। तो कुछ कथाएं ऐसी कहती हैं कि बहुत सारा, बहुत सारा नहीं, कुछ कुछ चीजें उन्होंने जो भीष्म को सिखाई थी वो ना तो द्रोणाचार्य जी को सिखाई और ना ही राधेय को सिखाई, ठीक है। पर इससे मैं तुमको ये बताना चाहता हूं कि फिर भी वो लोग महान बने, वो एक नए तरीके के शिष्य बने, एक परफेक्ट शिष्य। और ये, और ये भगवान परशुराम खुद कहते हैं, कर्ण को देख करके, द्रोणाचार्य को देख करके कहते होंगे, वो मुझे पता नहीं, पर कर्ण को देख करके द्रोणाचार्य भी बहुत अच्छे गुरु थे, लेकिन वो कर्ण को देख करके मुझे लाइन याद है, वो हमेशा कहते थे, एक बार उन्होंने कहा था कि किसी भी शिष्य को गर्व, माफ कीजिए, किसी भी गुरु को गर्व होगा तुम्हारे जैसा शिष्य लेने के लिए। और ये बात तो भीष्म को भी कहते थे। तो सच किसको कह रहे हैं? या भीष्म से झूठ बोल रहे हैं या कर्ण से झूठ बोल रहे हैं? नहीं, कोई भी अच्छा शिष्य बन सकता है। भीष्म अपने आप में अनोखे थे, कर्ण अपने आप में अनोखे थे, द्रोणाचार्य जी में अपने आप में कोई बात थी, तीनों अलग-अलग थे, पर तीनों ही अच्छे शिष्य थे। तो ये बात हमेशा याद रखना कि अगर तुम किसी चीज को अलग तरीके से लिख रहे हो तो जरूरी नहीं है कि मतलब वो गलत हो जाएगा, अलग-अलग वर्जन्स हो सकते हैं। तो भगवान परशुराम के शिष्यों के एक वर्जन भीष्म थे, एक वर्जन द्रोणाचार्य, एक वर्जन कर्ण थे, और तीनों अलग-अलग थे, तीनों का कैरेक्टर अलग था, करिश्मा अलग-अलग था। तो मेन तुमको बस देखो दो तीन चीजें याद रखनी है। नंबर वन जो है, गवर्नमेंट ने भेदभाव की पॉलिसी तो बनाई, वो बाद में, या उसको पहले लिख लो। जरूरी नहीं है कि बुक में पहले 1956 के एक्ट का जिक्र है तो मैं इसी ऑर्डर में लिखूंगा, तुम पहले ये लिख सकते हो the Sri Lankan government started following majoritarian ideology. The Sri Lankan government started following majoritarian ideology because they started making preferential policies. भेदभाव वाली पॉलिसीज, नियम. They started making preferential policies wherein the Sinhala applicants were preferred for government jobs and university positions. In 1956, an act was passed which recognized Sinhala as the only official language, thus disregarding Tamil. उसके बाद लास्ट में क्या लिखा था हमने? The state shall protect and foster Buddhism, है ना? The state shall protect and foster Buddhism, ठीक है।
बस उसके बाद इसी पैराग्राफ के नीचे देखोगे all these measures increase the feeling of alienation, है ना। और सिन्हाला तमिल्स को क्या लगा, दे फेल्ट that, उनको यही लगा अब तुम इसमें इसमें क्या पढ़ना है, denied them of equal political right. सीधी सी बात है, किसी देश में दो तरीके के लोग रहते हैं, एक तरीके के लोगों की ही बात सुनी जा रही है, उनके कल्चर की, उनके रिलीजन की रिस्पेक्ट की जा रही है, दूसरे लोगों को दरकिनार किया जा रहा है, उनको कैसा लगेगा? अब इसके लिए भी क्या तुम बुक पढ़ोगे? They started feeling left out, है ना, they started feeling that their culture is not being respected. इसमें पढ़ना क्या है, खुद तो कुछ भी दिमाग लगाओ। मैं हमेशा अपने स्टूडेंट से कहता हूं, करेक्ट आंसर मायने नहीं रखता। मैं अगर एक टीचर हूं, एक बेहतरीन टीचर या एक बेहतरीन स्टूडेंट वो है जो सही आंसर के पीछे नहीं, the art of writing the answer के पीछे जाता है। तुम एक बेहतरीन सोशल साइंस के स्टूडेंट तब नहीं बनोगे जब तुम्हारे हाथ में पेपर है और पेपर में ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं जो तुम्हें नहीं आता। तुम एक बेहतरीन एसएसटी के स्टूडेंट तब नहीं हो जब पेपर में दिए हुए साले, सारे क्वेश्चन तुम्हें आते हैं। तुम एक बेहतरीन एसएसटी के स्टूडेंट तब हो जब एक भी क्वेश्चन नहीं आता, फिर भी तुम कुछ ना कुछ वर्थ लिख सकते हो कि तुम्हें कुछ ना कुछ तो पता ही है। श्रीलंका में मेजोरिटेरियन आइडियोलॉजी क्या है, नहीं फर्क पड़ता। श्रीलंका कहाँ है, आइलैंड नेशन है, इंडिया के पेनिसुला टिप के नीचे, इंडियन ओशन में, लिख दो जो पता है वो लिखो, कुछ ना कुछ वर्थ लिखो। तो मैं तुम्हें बेहतरीन, तुम मेरे बेहतरीन स्टूडेंट तो नहीं हो सकते अगर तुम्हें सिर्फ ज्ञान पता है। तुम्हें अगर उस ज्ञान को प्रदर्शित करना आता है, लिखना आता है, तो तुम महान बन सकते हो। और वो लिखना कब आएगा? सर मेरी इंग्लिश अच्छी नहीं है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो लिखना तब आएगा जब तुम विश्वास रखोगे, सही लिखा है या गलत लिखा है क्या फर्क पड़ता है, मैं लिखूं तो प्रयास तो करो। नहीं मैं अगर अपने मन से लिखूंगा तो गलत लिखूंगा, इससे अच्छा मैं बुक का देख करके लिखता हूं। अरे बुक भी किसी इंसान ने ही लिखी है, वो भी कभी तुम्हारी उम्र का था और कलम उसने भी वैसी ही पकड़ी है जैसे तुम पकड़ रहे हो। तो विश्वास रखो, विश्वास स्पष्टता से आता है, स्पष्ट रहो क्या लिखना है कहानी में, इसमें झूठ क्या है, इसमें क्या कंफ्यूजन है। बेल्जियम की क्या कहानी है, अरे वो डच फ्रेंच एक परसेंट जर्मन है, forty nine percent Dutch, forty percent French, one percent German, यही उनका था, इसी में खेल रहे थे वो। उनचास चालीस निन्यानवे, एक परसेंट जर्मन, सौ, बस अस्सी नब्बे पूरे सौ हो गया। उसके बाद क्या था वहां पे, ये फ्रेंच डच और जर्मन थे ये लोग। अब यहाँ पे लिंग्विस्टिक डाइवर्सिफिकेशन था, small country in Europe divided on linguistic basis, French बोलने वाले, डच बोलने वाले, जर्मन बोलने वाले। उसके बाद उन्होंने किस तरीके से अपने डिफरेंसेस को असाइड किया, किस तरीके से the Belgian model of power sharing, why the Belgian model of power sharing is appreciated all around the world. तो लिखना the Belgium model of power sharing is indeed appreciated all around the world, Perhaps this is the reason why even the European Union chose Belgium as its headquarters. फिर मॉडल ऑफ POWER SHARING के बारे में लिखना है ना, as per the Belgian model of power sharing, their constitution और the Belgian constitution was amended 4 times between 1970 to 1993। याद आए तो ठीक है, नहीं तो छोड़ देना। मेन क्या है, कहानी क्या है? कहानी ये है, Belgian constitution was amended 4 times. क्यों? ऐसे ही, they, they, they didn't like the design, नहीं, they amended it so that everyone can live peacefully and no one will have any problem with each other or with the constitution. Constitution को अमेंड किया, सेंट्रल गवर्नमेंट में equal number of ministers from both the communities, even Brussels की गवर्नमेंट में equal number of ministers from both the communities, है ना। कुछ special laws, uh, some special laws require the approval of majority of people from both the communities. Many powers of the central government were given to the state government. यही है Belgian model of POWER SHARING. Sri Lanka में वही कहानी है। श्रीलंका में सिन्हाला है, तमिल है, तमिल में भी दो है, इंडियन तमिल, श्रीलंकन तमिल, 74%, 18%, परसेंटेज याद आए तो ठीक है, नहीं तो निकाल देना, ऐसे लिख देना, 74 नहीं याद है ना, लिख देना मोर देन 70%। मानो तुमको याद नहीं है सिन्हाला कितने थे, एग्जैक्टली 74 थे, 75 थे, 84 थे, याद नहीं आ रहा, पर इतना याद है कुछ 70 के ही आसपास थे, लिख देना सिन्हाला सर मोर देन 70%, ये भी सही है, मोर देन 70% तो कुछ भी हो सकता है, ऐसे ही लिख देना सिन्हालास में मोर देन 70%, 74%, 18%, तमिल, श्रीलंकन तमिल, इंडियन तमिल, सीधी सी बात है, है ना। अब वहां का, आ, क्या था, क्या फीलिंग ऑफ एलियनेशन आई, तो Sri Lankan government started following majoritarian regimes. क्या 1956, 56, बचपन, बचपन, 55, 55 से एक साल आगे जाओ, 56, in 1956, in 1956 the government of Sri Lanka reco passed an act which recognized Sinhala as the only official language. The government bhedbhav, the government started following preferential policies which preferred, uh, yeah, which gave preference to Sinhala applicants for government jobs and university positions. अरे हाँ या ना, फिर क्या हुआ, the state shall protect and foster Buddhism, यही हुआ बस। अब इसकी वजह से क्या हुआ कि the Tamilian started feeling, जो तुम यहाँ पे लिखोगे है ना, they started feeling that they are being, uh, denied them equal political rights, they are being denied of equal political rights, they are being discriminated against, their, their ign-, interests have been ignored. यही सारी चीजें हैं, ठीक है, है ना। और तुम लोग जो हो, तुम लोग जो ये वीडियो देख रहे हो, तुम्हारा भाग्य अच्छा है। तो मैं क्या कर रहा हूं कि मैं, अ, ये जो CHAPTER PDF है मेरा, इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं। मैं अपने CHAPTER PDF नहीं शेयर करता हूं, लेकिन इस बार मेरा मन कर रहा है तो मैं तुमसे शेयर कर देता हूं। ऐसे भी ये छोटा सा चैप्टर है, ठीक है। तो जब तुम ये वीडियो पूरा देख लो, या अगर तुम्हारा मन नहीं कर रहा तो पहले भी ये जो वीडियो तुम यूट्यूब पे देख रहे हो इसी के डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो तुम्हें इस CHAPTER PDF की लिंक मिल जाएगी, ठीक है।
एनीवेज, ठीक है, हाँ इसी में लास्ट में तुम ये भी लिख सकते हो। अब क्या है कि तमिल्स को बहुत ज्यादा डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा था, तो उन्होंने, आप अब जाहिर सी बात है किसी को तुम बार बार धक्का दोगे, साइड में करोगे, तो वो भी कभी ना कभी लड़ेगा ना कि मैं भी तो रह रहा हूँ यहाँ पे, मैं भी तो इस घर में हूँ, तुम बार बार मुझे दरकिनार करके कहाँ आगे जा रहे हो। तो तमिल्स ने बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस फॉर्म की, इसमें से एक थी एलटीटी, है ना, वो इंडिपेंडेंट तमिल स्टेट, ठीक है, कुछ तो था उसका फुल फॉर्म यहाँ पे मेरे ख्याल से लिखा होगा, I am not so sure, but LTT थी, ठीक है, अन्ना एलटीटी और आपके ex prime minister, prime minister वो शायद तब नहीं थे, ex prime minister Rajiv Gandhi, suicide bomb, बड़ी विचित्र सी घटना थी। उस समय की फॉरेन पॉलिसीज भी बहुत बेकार सी थी, जहां पे हमारा कोई लफड़ा नहीं था। अभी पता है इंडियन गवर्नमेंट ने सही किया कि श्रीलंका में, आपको पता है अभी भी श्रीलंका इतने, इतनी महंगाई हो गई थी कि लोगों ने भाई राष्ट्रपति के घर पर हमला कर दिया। ऐसी वीडियो सारी थी इंटरनेट पे कि राष्ट्रपति के घर में घुस के लोग नहा रहे हैं, खाना खा रहे हैं, है ना। तो कहने की, कहने की बात यह है कि तब भी जब र-, श्रीलंका की गवर्नमेंट खतरे में थी तो उन्होंने इंडिया से मदद मांगी थी कि हमारे लोग जो है हमला कर रहे हैं, हमारी मिलिट्री इतनी कैपेबल नहीं है, पुलिस बल इतना ताकतवर नहीं है, क्योंकि वो लोग भी लड़ रहे हैं, हम क्या करें, आप इंडिया की सेना भेजो। तो भारत के सैनिक यहाँ आके अपना खून तो तुम्हारी भूमि पर बहाए क्यों? पर उस समय की सरकार बेवकूफ थी, उन्होंने भेज दिया। अब उन्होंने उस समय पीस फोर्स भेजी थी वहां के हालात संभालने के लिए, और बहुत सैनिक हमारे मरे थे। ऐसा तभी करना चाहिए जब तुम्हारा कोई इंटरेस्ट हो। तो उन्होंने किया, उस समय राजीव गांधी प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने भेजा, इससे एलटीटी वाले और चिढ़ गए, उन्होंने रिजाइन किया, इन्होंने उनको मरवा दिया। वो अलग ही कोई कहानी है, खैर वो तुमको याद नहीं करनी है, ठीक है। एक, एक शायद फिल्म भी बनी थी इसके ऊपर, मद्रास कैफे करके, वो तुम्हारा मन करे तो कभी देखना, ठीक है, नहीं तो मैं तो रिकमेंड नहीं करता। जो मैं फिल्म्स रिकमेंड करता हूँ वो है डेड पोएट सोसाइटी, वो तुमको देखनी चाहिए। डेड पोएट्स, कवि होते हैं ना, पोएट्स सोसाइटी, बहुत अच्छी फिल्म है, स्टूडेंट्स के ऊपर है स्पेसिफिकली। हम्म, तो यही है कि एक लास्ट में क्या हुआ, एक सिविल वॉर हो गया। The distrust between the two communities की the Tamilians felt that the interests are being neglected, they also felt that they are being kept aside और they are being discriminated, so they started forming cert-, they formed certain organisations like LTT to fight against the Sri Lankan Sinhala majoritarian people, उनके अगेंस्ट फाइट करने के लिए, and this led to a civil war. अब दो लोग आपस में लड़ेंगे तो सिविल वॉर हो गया, ठीक है, बस समझ गए। अब श्रीलंका में क्या, सॉरी बेल्जियम में क्या हुआ था वो मैं तुमको बता चुका था, श्रीलंका में क्या हुआ ये भी मैंने तुमको बता दिया। अब तुम बस नीचे आओ, डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, why POWER SHARING is desirable, ठीक है, why POWER SHARING is desirable, सीधी सी बात है, या तो ये हूबहू क्वेश्चन वो पूछ लेते हैं why POWER SHARING is desirable, है ना, या what is the necessity for POWER SHARING, necessity क्या है POWER SHARING की, या रीजंस फॉर POWER SHARING। इसमें दो तरीके के रीजंस होते हैं, मॉरल रीजंस, प्रूडेंशियल रीजंस, ठीक है, we, we will be coming to that. तुम्हारा 80% चैप्टर खत्म हो गया है अभी।
ऑलराइट, यस, सो या ये हो गया, आगे बढ़ते हैं। रीजंस और रीजंस और नेसेसिटी फॉर POWER SHARING, ठीक है। क्या क्या रीजंस है, क्या क्या नेसेसिटी है POWER SHARING के लिए, वो तुम यहाँ पर देखोगे, ठीक है। जैसे इसमें दो तरीके के रीजंस होते हैं भाई, देखो, एक तो होते हैं प्रूडेंशियल रीजंस और नहीं तो एक होते हैं आपके मॉरल रीजंस, ठीक है। प्रूडेंशियल रीजंस कौन से होते हैं? प्रूडेंशियल रीजंस वो होते हैं जिनको हम कहते हैं एकदम प्रैक्टिकल रीजंस। तो मैं मैं अपने स्टूडेंट्स को अक्सर ऐसे ही याद रखने के लिए बोलता हूँ, पी से P R prudential, P R practical, या पी से प्रूडेंशियल, पी से प्रैक्टिकल। मॉरल रीजंस जो थोड़े फिलोसॉफिकल होते हैं, जिनका कोई खास तुक नहीं बनता, हवा की बातें। तुम्हें सच क्यों बोलना चाहिए? क्योंकि झूठ बोलने वाला, झूठ बोलना गलत बात होती है, ये भी सही बात है, लेकिन इसके पीछे कोई लॉजिक नहीं है। झूठ बोलना क्यों गलत बात होती है? मानो तो कोई कहे कि तुम्हें सच बोलना चाहिए, किसी ने पूछा क्यों, तो वो एक कारण देता है कि तुम्हें सच इसलिए बोलना चाहिए क्योंकि झूठ बोलना गलत बात होती है। अगर वो ये कारण देता है तो वो प्रूडेंशियल सॉरी मॉरल में आएगा, क्योंकि वो फिलोसफी की बात है, उसमें कोई स्पेसिफिकली बताया नहीं है कि क्यों गलत बात होती है। और अगर कोई कहे कि झूठ क्यों नहीं बोलना चाहिए, झूठ इसलिए नहीं बोलना चाहिए क्योंकि आज अगर तुम किसी से झूठ बोल रहे हो तो कल को कोई तुमसे भी झूठ बोलेगा। जैसा व्यवहार तुम दूसरों के साथ करते हो वैसा ही व्यवहार तुम एक्सपेक्ट करो, क्योंकि वैसा ही व्यवहार वो तुम्हारे साथ भी करेंगे। क्योंकि कोई भी झूठ लंबे समय तक जी नहीं पाया, झूठ छोटी अवधि लिखा कर ही आता है, ये बात तुम्हें पता होगी। तो प्रूडेंशियल रीजंस और मॉरल मॉरल रीजंस, ये जो दो तरीके के रीजंस हैं, प्रूडेंशियल यानी कि प्रैक्टिकल रीजंस और मॉरल रीजंस जो है बहुत फिलोसॉफिकल रीजंस होते हैं। कैसे मैं तुमको बताता हूँ। So reasons for POWER SHARING में there are two kinds of reasons. कई बार बोर्ड एग्जामिनेशन में आँखों से देखा है, बोर्ड एग्जामिनेशन में वो ऐसा भी पूछते हैं, है ना, mention two prudential reasons for POWER SHARING, या mention one moral reason for why POWER SHARING is important. Prudential reasons अलग से पूछे जाते हैं, कई बार मॉरल रीजन कम बार पूछे गए हैं, पर प्रूडेंशियल रीजंस अलग से पूछे गए हैं। तो रीजंस फॉर POWER SHARING में क्या है, जैसे प्रूडेंशियल रीजन जो ग्रीन से हाईलाइट किया है वो प्रूडेंशियल रीजन है, जो ब्लू से हाईलाइट किया है वो मॉरल रीजन है। पहले तुम प्रूडेंशियल रीजन पे आओ, ठीक है। प्रूडेंशियल रीजन क्या है POWER SHARING का? प्रूडेंशियल रीजन ये है, number one, it helps to reduce the possibility of conflict.
अगर समाज में दो तीन तरीके के लोग हैं और तुमने सब में पावर बराबर बांट दिए कि इसके पास भी वही अधिकार है जो इसके पास है और इनके पास भी वही अधिकार है जो इन दोनों के पास है, अगर तुमने पावर बांट दी है तो समाज में लड़ाई नहीं होगी। वही श्रीलंका की तरह नहीं, सिर्फ जो मेजोरिटी है उसी को, उसी को राइट्स मिलेंगे, माइनॉरिटी तुम जाओ, तुम, तुम जाओ पोखरे में जाओ, ऐसा तुमने बोल दिया तो अब लड़ाई होगी। और श्रीलंका में यही हुआ, सिविल वॉर हुआ, यानी कि देश के लोग आपस में ही लड़ने लगे। जैसे अमेरिका में सिविल वॉर हुआ था वैसे श्रीलंका में हुआ, ठीक है, सीधी सी बात है। So it reduces the possibility of conflict between social groups. याद आए तो लिखो, नहीं तो मत लिखो। Prudential reason, the very first and foremost prudential reason for power sharing is that it reduces the possibility of conflict. उसको explain कर देना कि when power is being shared, अब इसमें कोई rocket science की बात नहीं है, explain करो क्यों power sharing से झगड़ा नहीं होगा। Because if power sharing, if power is shared between all the social groups, then none of the social groups will feel discriminated. अरे अरे खींचना है ना, कॉपी भरनी है कि नहीं। Then none of, if power is being shared with all the social groups, then none of the social groups will feel discriminated. Everyone will enjoy equal powers, hence there will be no conflict. अरे अच्छा आंसर कौन सा होता है जिसमें थोड़ा नॉलेज, थोड़ी इंग्लिश और थोड़ा कॉमन सेंस डाला होता है। इस, ये चैंपियन स्टूडेंट, ये टॉपर स्टूडेंट होते हैं, है ना। थोड़ा नॉलेज, थोड़ी इंग्लिश, थोड़ा कॉमन सेंस। अब जो ठीक ठाक पिछहत्तर अस्सी लाने वाले स्टूडेंट्स होते हैं, है ना, सत्तर अस्सी लाने वाले, नब्बे वाले ऐसे ही करते हैं, काफी नॉलेज होता है, थोड़ी इंग्लिश होती है, थोड़ा कॉमन सेंस होता है, नॉलेज काफी होता है। जो साठ या सत्तर अस्सी लाने वाले स्टूडेंट्स हैं, थोड़ा नॉलेज, काफी इंग्लिश और थोड़ा ज्यादा कॉमन सेंस, या थोड़ा कॉमन सेंस उतना ही रहता है, है ना। इंग्लिश बहुत यूज करते हैं, नॉलेज कम यूज करते हैं। वही तुम्हारा अगर नॉलेज भी अच्छा हो जाए और किसी स्टूडेंट की इंग्लिश अच्छी है तो ऐसे ही वो तीर मार सकता है सोशल में, ठीक है। Again it helps to reduce the possibility of social conflict. Number two, good way to ensure stability, है ना, क्योंकि अगर सोशल कॉन्फ्लिक्ट होगा, लोग आपस में लड़ेंगे तो स्टेबिलिटी चली जाएगी, तो स्टेबिलिटी है, तुम इसमें कोई लॉजिक मत समझो, ये तुमको याद रखना है, ठीक है, बस। हम्म, ठीक है, बस दो ही है, हाँ दो ही, फिलहाल तुम दो ही याद रखो, है ना। It helps to reduce the possibility of conflict, ensure stability, prudential reasons for power sharing, ठीक है, क्वेश्चन लिखो। Mention two prudential reasons as in why power sharing is important.
क्लियर है? क्या लिखोगे तुम यहाँ पे? सीधा लिखोगे mention two prudential reasons as in why power sharing is important. Number one, it helps in reducing the possibility of conflict. It helps in reducing the possibility of conflict. Number two, it ensures stability. अब इसी को इतना ही लिख के तुम एग्जामिनेशन में छोड़ मत देना, इतना लिखोगे तो भी काफी है टू मार्क्स में, लेकिन तुम इसको एक्सप्लेन कर देना, ठीक है। तुम कैसे एक्सप्लेन करोगे? It helps in reducing the possibility of conflict, उसके बाद एक लाइन छोड़ के या इसी लाइन के नीचे एक्सप्लेन कर देना कि when power is shared between all the social groups then none of the social groups will felt left out, no one will feel that they are being discriminated, no one will feel left out, so there will be social harmony and hence there will be no conflict. तो वो पॉसिबिलिटी ऑफ कॉन्फ्लिक्ट हट गई। इट एंश्योर्स स्टेबिलिटी, तो लिखना कि when there is no conflict there is stability, कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा तो स्टेबिलिटी वहां पे होगी। जिस देश में झगड़े हो रहे हो वहां पे सरकार ठीक से काम नहीं कर सकती, लोग ठीक से काम नहीं कर सकते, क्यों झगड़ा ही हो रहा है, स्टेबिलिटी नहीं है वहां पे। क्लियर है? तो इतना तुम समझ गए होगे। ये दो प्रूडेंशियल रीजंस हैं। Now we'll be talking about the moral reasons. Clear है? बेहतरीन स्टूडेंट तुम तब हो जब तुम क्लास में ही आंसर याद रख रहे हो। कभी इस चीज में विश्वास मत रखना कि दो तीन दो घंटे की वीडियो देख के दो घंटा रिवीजन करो, क्या मतलब है उसका? अपने ब्रेन को थोड़ा सा काबिल बनाओ कि जैसे तुमने जो आंसर पढ़ा उसकी रिटेंशन बढ़ाओ, याद करो क्या प्रॉब्लम है, क्या होता है मैक्सिमम, क्या होगा, गलत याद करेंगे। चार पॉइंट है आंसर में, एक ही याद आएगा, अरे कम से कम एक तो याद आएगा। एक आंसर रीड करो, हो सकता है सबसे लास्ट पॉइंट जो रीड किया वही याद आए, काफी है। जो तुमने रिटेन कर लिया ना वो तुमको हमेशा याद रहेगा। देखो ये बात हमेशा याद रखना, अगर जबरदस्ती कोई चीज याद कराई जाए तो वो कुछ समय तक भले ही याद रहे, जीवन भर याद नहीं रहती। पर जो स्टूडेंट्स को, स्टूडेंट इस छात्र जीवन में अगर कुछ जीवन भर याद रहता है तो वो वो चीजें हैं जो तुमने खुद से याद की है। खुद से याद करने का क्या मतलब? ये ए टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू वन जा टू, टू टू जा टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, नहीं। खुद से याद करने का मतलब यह है कि पढ़ने के बाद मन में क्या आया। मैंने पढ़ा टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, यही याद आ रहा है। टू वन जा टू, टू टू जा टू थ्री जा नहीं, टू वन जा टू याद आ रहा है। तो ये तुमको जीवन भर याद रहेगा। जो तुम रिटेन कर पाए तुरंत पढ़ के, वो लंबे समय तक याद रहता है या जीवन भर भी याद रह सकता है। तो चीजों को पढ़ो और कोशिश करो कि मुझे अभी याद हो जाए, इसमें कुछ रटना नहीं है, एक कहानी है दोस्तों। क्यों पावर शेयरिंग इंपॉर्टेंट है? लॉजिक है ना। ऐसा तो नहीं पावर शेयरिंग इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि सूरज पूर्व दिशा से निकलता है।
कुछ भी कह रहे हैं why power sharing is desirable. अरे power sharing is desirable because, uh, the sun is या the sky is blue. अरे कोई, अरे कोई तुक बनता है इस बात का? पावर शेयरिंग डिजायरेबल है क्योंकि, uh, the blood is red. Power sharing desirable है क्योंकि पावर शेयरिंग में P O W E R, power word में पाँच शब्द लेटर्स आते हैं, पाँच अल्फाबेट्स आते हैं। नॉनसेंस वाली बातें हैं, है ना। उसी तरीके से, उसी तरीके से बात याद रखना, लॉजिक अगर है तो याद रखने में प्रॉब्लम नहीं है। पावर शेयरिंग डिजायरेबल है, प्रूडेंशियल दो तरीके के रीजन है भाई, एक तो बहुत प्रैक्टिकल यानी कि प्रूडेंशियल रीजन है, एक थोड़े फिलोसॉफिकल हवा की बात है, थोड़ी मॉरल रीजन है। प्रूडेंशियल रीजन क्या है? It helps in reducing the possibility of conflict. A country where power is shared between all the social groups, none of the social groups will feel discriminated, none of the social groups will feel being left out, therefore there will be, uh, no conflict, है ना। तो यही हो गया। Number, it helps to reduce the possibility of conflict. Number two, it ensures stability. If there is no conflict, indeed there is stability. सीधे है, ये प्रूडेंशियल रीजन है। मॉरल रीजंस क्या है अगर तुम देखोगे, ये ब्लू नहीं, ये ग्रीन वाला भी है, मेरे से गलती हुई, आ, ये ग्रीन वाला भी इसमें। Power sharing is the very spirit of democracy, कि पावर शेयरिंग डेमोक्रेसी की आत्मा है, तो बिना पावर शेयरिंग के डेमोक्रेसी हो ही नहीं सकती। अब ये थोड़ी हवा की बात है, इसमें कुछ डिटेल में एक्सप्लेन नहीं किया है, फिलोसॉफिकल बात की है, spirit of democracy, power sharing is the very spirit of democracy. Number two, people have a right to be consulted on how they are to be governed. अगर तुम किसी देश के लोगों पे राज कर रहे हो तो या तुम कोई गवर्नमेंट चला रहे हो, तो तुम्हारे अंदर अंडर जो लोग हैं, है ना, उनका ये जानने का हक है कि तुम किस तरीके से काम कर रहे हो, कि people have the right to know how they are being governed, है ना। People have a right to be consulted, तुम्हें पीपल को कंसल्ट करना है। तो पावर शेयरिंग यानी कि पीपल को भी पावर दी है कि लोग जो कहेंगे तुम्हें वो करना है। कंसल्टेशन का क्या मतलब होता है? कंसल्ट करने का मतलब एडवाइस लेना। अब तुम किसी की बात सुन रहे हो और उस पर अमल ही ना करो, वही करो जो तुम्हारे मन में आ रहा है, उसको कंसल्टेशन नहीं, उसको टाइम पास बोलते हैं। Consultation when people have the right to be consulted, है ना। If the government is governing a, a group of people, then those group of people have the right to be consulted as per regarding the government policies. उनको राइट है कंसल्ट होने का, तो कंसल्ट करने का राइट है यानी कि उनके पास पावर है कि वो गवर्नमेंट को सजेस्ट, सजेशन दे सकते हैं, गवर्नमेंट चेंज भी कर सकते हैं, नई सरकार बना भी सकते हैं, पुरानी गिरा भी सकते हैं। तो ये पावर उनके पास जो है, है, ठीक है। So power sharing is indeed the very spirit of democracy. People have the right to be consulted as, as in how they are to be governed. ये जो है ये आपके मॉरल रीजंस है, ठीक है। अगर हम इस बारे में भी बात करें अलग से, moral reasons for power sharing, Number one, hmm, power sharing is the very spirit of democracy. Power sharing is the very spirit of democracy. Number two, hmm, the people uh, have the right to be uh, the people have the right to be consulted. The people have the right to be consulted as in how they have, have to be governed. As in how they are to be governed. ठीक है। <clears throat> The people have the right to be consulted as in how they are to be governed. दोस्तों एक चीज है जो मेरे दिमाग में अभी अभी आई, टॉपिक से रिलेटेड तो नहीं है, पर तुम जो भी स्टूडेंट्स सुन रहे हो, मैं नहीं दिखूंगा, मैं जानता हूं तो मैं बैठूंगा नहीं, लेकिन मैं चाहता हूं कि वो चीज मैं तुम्हारे साथ शेयर करूं, ठीक है। ये किस्सा ये हुआ था स्टूडेंट्स की, अ, मेरे एक मित्र थे जो मेरे साथ ही पढ़ते थे, अनिकेत नाम है उनका, अनिकेत सिंह। तो वो, अ, मतलब इंजीनियरिंग कर रहे थे और इंजीनियरिंग करने के बाद जब वो कैंपस प्लेसमेंट में, यानी कि मतलब जॉब के सिलसिले में जॉब वगैरह के लोग गए थे, तो एक बहुत बड़ी कंपनी आई थी उनके कॉलेज में, ठीक है। तो कंपनी अच्छी थी, पैकेज यानी कि सैलरी भी बहुत अच्छी। कंपनियां पहले बताती हैं कि हम साल में साल का इतना पैसा देंगे, महीने का इतना देंगे, पैकेज डिक्लेयर कर देती है। तो एक अच्छी कंपनी आई थी उनके कॉलेज में और उसका पैकेज सबसे हाई था कि वो कंपनी जो है अब तक जितनी भी कंपनी आई है, इस कंप-, ये कंपनी सबसे ज़्यादा सैलरी में एम्प्लॉयज़ को लेना चाहती है। कॉलेज में आई थी स्टूडेंट्स को लेने के लिए। अब उस वक्त क्या हुआ कि मेरे जो दोस्त थे अनिकेत, मेरे एक और दोस्त थे सागर, दोनों टैलेंटेड थे। अनिकेत भी काफ़ी अच्छा था, सागर भी अच्छा था। तो अब ऐसे में क्या होता है स्टूडेंट्स की, जब अनिकेत और सागर दोनों गए तो दोनों का परसेंटेज मोर और लेस मुझे ठीक से तो याद नहीं, पर बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा। लेकिन उस वक्त पता है क्या हुआ, वो जो बड़ी कंपनी आई थी ना, जो काफ़ी अच्छा पैकेज ऑफर कर रही थी, उसने क्या किया, उसने क्राइटेरिया लगा दिया कि वो क्राइटेरिया ऐसा था कि कॉलेज में मानो 200 बच्चे पास आउट हुए हैं इस साल, हार्डली 40 से 50 लोग उस इंटरव्यू में जा पाए और उसमें से 3-4 लोगों को उन्होंने ले लिया, क्योंकि वो क्राइटेरिया ही ऐसा था। क्राइटेरिया कैसा था कि ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में 85% के ऊपर मार्क्स चाहिए और टेंथ स्टैंडर्ड में 90% के ऊपर मार्क्स चाहिए।
अब क्या हुआ, अनिकेत तो पहले से ही अच्छा स्टूडेंट था, तो वो लकीली उसका ट्वेल्थ में भी 85% के ऊपर था और टेंथ में 90% के ऊपर था, तो वो उसका हो गया। सागर भी स्मार्ट स्टूडेंट था, पर उसका टेंथ में ट्वेल्थ में शायद नहीं था, 85% के ऊपर नहीं था, इवन टेंथ में भी शायद नहीं था। या कोई कुछ कुछ स्टूडेंट थे कि ट्वेल्थ में 88% तो लेके आए, ट्वेल्थ को बहुत सीरियसली, अरे ट्वेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है, कॉलेज इसके बेसिस पे मिलेगा वगैरह वगैरह, ट्वेल्थ बहुत सीरियसली पढ़ाई की, टेंथ में उतना नहीं पढ़ते थे, थोड़ा दोस्त यारी में रह जाते हैं। ये कोई बुरी बात नहीं है, पर देखो इस चीज में पढ़ना सरल है, पर इससे बाहर आना कठिन है। और बाहर तुम तब आ जाओगे जिस दिन तुमने सोच लिया, तुम्हें कुछ करने की भी जरूरत नहीं है, जिस दिन सोच लोगे उसी दिन बाहर आ जाओगे, यही मान के चलो। तो उस वक्त मुझे बहुत बुरा लगा था और मुझे ये समझ में आया कि टेंथ स्टैंडर्ड में जब बच्चे 15-16 साल के होते हैं उस वक्त कोई इतना नहीं सोचता, लेकिन ये चीजें तब काम आती है। और तब सोचो सागर को कैसी चुभन हुई होगी। अनिकेत अच्छा स्टूडेंट था, वो पढ़ाई में पहले से ध्यान देता था, सो he was like, उसने भी नहीं सोचा होगा कभी। मतलब आमतौर पे स्टूडेंट्स मेरे जैसे, जब तब मैं था मैं भी यही सोचता था, आपके जैसे स्टूडेंट्स भी यही सोचते होंगे कि टेंथ स्टैंडर्ड के मार्क्स का ज्यादा से ज्यादा क्या काम आएगा, इसका ज्यादा से ज्यादा ये काम आएगा कि भैया हमको साइंस नहीं मिलेगा, हमको फिर कॉमर्स या आर्ट्स लेके काम चलाना पड़ेगा, अगर आर्ट्स तो होता भी नहीं है कई स्कूलों में, कॉमर्स लेके काम चलाना पड़ेगा अगर मार्क्स कमाए तो, यही होता है, ठीक है। तो लोग यही सोचते हैं कि टेंथ स्टैंडर्ड उतना मेन नहीं है, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड ज्यादा मेन है। टेंथ मेन है पर उससे ज्यादा ट्वेल्थ मेन है, और फिर वो जो डिग्री में जितने परसेंटाइल जितना पॉइंटर आएगा वो उससे ज्यादा मेन है। पर ऐसा नहीं है। मैंने आंखों से देखा है, बहुत लोगों की बातें सुनी है, मैंने महसूस किया है कि कई बार जीवन में बहुत बड़े-बड़े अवसर इसीलिए भी निकल जाते हैं क्योंकि इस उम्र में तुमने मेहनत नहीं की, ठीक है। तो मैं नहीं चाहता कि जो दर्द मुझे, जो सागर को हुआ होगा या जैसा बुरा मुझे सागर के लिए लगा वैसा बुरा तुम्हारे किसी दोस्त को तुम्हारे लिए लगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है, अपना कोई लक्ष्य बनाओ। जितने मैंने बेहतरीन स्टूडेंट्स देखे, एनटीएसई स्कॉलर्स देखे हो, बोर्ड टॉपर्स देखे हो, ये बेहतरीन स्टूडेंट्स में क्या खासियत है कि अपना कोई भी सेकंड बर्बाद ही नहीं होने देते। ये मतलब इनके टारगेट्स बने होते हैं, या टारगेट नहीं भी बना हो तो जिम्मेदार होते हैं जीवन में। थोड़ा जिम्मेदार बनो, अब बचपना थोड़ा थोड़ा छोड़ना शुरू कर दो, ठीक है। खुश रहो, इसका ही मतलब नहीं सर ने बोल दिया जिम्मेदार रहना है तो डिप्रेशन में आ गए, मैं तो जिम्मेदार नहीं रहता, मैंने तो ये किया, मैं तो चार महीने पहले ही सोच रहा था, जिस चार हफ्ते पहले ही कि ये चैप्टर कर लूंगा, चैप्टर का एक एक्सरसाइज भी नहीं हुआ। दुखी होने की बात नहीं है। मैं बार बार कहता हूं, तुम कल क्या थे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम कल क्या बनना चाहते हो इससे फर्क पड़ता है। तो उसी को आगे लेकर के जाओ, ठीक है। खैर पर हाँ, मैं नहीं चाहता कि वैसा तुम में से किसी के साथ हो, तो इसलिए मैंने घटना तुम्हारे साथ शेयर कर दी, ठीक है। थोड़ा जिम्मेदार बन जाओ बस, और क्या। जिम्मेदारी माता से सीखो, जिम्मेदारी होती है, बुरा लगता है, मेहनत का काम है, फिर भी रोज खाना बनाते हैं। अरे जा करके दो, देखो किचन में दो घंटा। एक लेखिका है बहुत फेमस, नाम याद आएगा तो बताना, उनके पिताजी शायद मनु भंडारी, उनके पिताजी कहते थे कि रसोई भटियार खाना है। भटियार खाना नहीं होता जिसके अंदर जो जाएगा वो झुलस जाएगा। तो उन्होंने अपनी बेटी को तब तक रसोई में नहीं जाने दिया तब जब तक उन्होंने कोई अच्छा पढ़ लिख करके कुछ काम वाम नहीं कर लिया। उस समय बहुत ज्यादा रोजगार के अवसर नहीं होते थे खेती गृहस्थी छोड़ के, पर वो उन्होंने मोर्चे निकाले, अच्छी लेखिका बन गई, तब जाके शायद उन्होंने उनका विवाह किया। भटियार खाना इनकी जो जाएगा उसमें झोंक दिया जाएगा, सम्मान करना चाहिए इनका, ठीक है। इसलिए है ना, तो हम कहते हैं सुनु जननी सोई सुत बड़ भागी, बात याद रखना, जननियों का सम्मान होना चाहिए। वहीं से मैच्योरिटी की शुरुआत होती है। अगर तुम्हारी मैच्योरिटी उन्हें दिखने लगी, उन्हें दिखने लगी जो तुम्हारे सबसे समीप है, तो तुम्हारी मैच्योरिटी किसी को भी दिखाई देगी, ठीक है। और उन्हें नहीं दिख रही जो सबसे पास है, तो दूर वालों को क्या ही दिखाई देगी। Anyways, moral reasons, prudential reasons why power sharing is desirable, power sharing is a necessity question को गोली मारो, ठीक है। मेरे को याद दिलाना, मैं तुम्हारे एनसीईआरटी क्वेश्चंस भी डिस्कस करा दूंगा। क्या है ये, चलिए ये पढ़ते हैं केस स्टडी। दो लड़कियां, एनेट, एक एनेट नाम की लड़की है, ठीक है, लिख लेते हैं, लिख लिख के पढ़ेंगे ना तो बहुत मजा आएगा। एक एनेट नाम की लड़की है, ठीक है, एनेट मैं नहीं लिखता, मैं लिखता हूं ए, एक लड़की ए है एनेट, और चलो एनेट ही है, और एक सेल्वी है, एक लड़की सेल्वी है एस, एक लड़की है ए, एक स्टूडेंट ए, एक स्टूडेंट एस, ठीक है, ए, एक लड़की ए, लड़की S. Annette studies in a Dutch medium school in the northern region of Belgium. तुमको रीजन से कोई फर्क नहीं पड़ता, तुमको याद रखना है कि डच मीडियम स्कूल है। Annette studies in a Dutch medium school, ठीक है। Many French speaking students in a school want the medium of instruction to be French. Selvi studies in a school in the, अब दोनों का केस अलग है। एनेट जो है वो किसमें बोलती है, वो डच मीडियम भी छोड़ दो तुम, डच स्कूल में पढ़ती है, इसके स्कूल में डच भाषा में पढ़ाई होती है। पर एनेट के स्कूल में बहुत सारी स्टूडेंट्स हैं जो कहती हैं कि फ्रेंच में पढ़ाओ क्योंकि हम फ्रेंच हैं, हम फ्रेंच है तो तुम डच में पढ़ाती हो, हम, हम ज्ञान सीखना चाहते हैं, मुझे पढ़ने का शौक है पर मुझे समझ ही नहीं आता आप क्या पढ़ा रहे हैं। तो एनेट जो है वो एक डच मीडियम स्कूल में पढ़ती है, उसके स्कूल में जो काफी लड़कियां हैं जो फ्रेंच बैकग्राउंड से, उनको डच समझ में नहीं आती, तो काफी लड़कियां हैं, काफी जो फ्रेंच स्पीकिंग लड़कियां हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो चाहते हैं कि मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है वो फ्रेंच हो। सेल्वी क्या है, वो एक स्कूल में पढ़ती है in the northern region of Sri Lanka, Selvi Sri Lanka में, All the students in her school are Tamil speaking, ठीक है। सेल्वी के स्कूल में जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो तमिल बोलने वाले हैं, तो ऑफकोर्स स्टूडेंट्स की डिमांड होगी कि तमिल भाषा में पढ़ाओ, कि हम तमिलियंस हैं, तमिल हमारी मदर टंग है, ठीक है। हम्म, लेकिन यहाँ पे अब आपको पता है श्रीलंका का केस है, तो ऑफकोर्स यहाँ पे मेंशन नहीं किया है, पर ये तुमको खुद फिगर आउट करना है। यहाँ पे सिन्हाला, सिन्हाला भाषा में ही पढ़ाया जाता है, ठीक है। सेल्वी स्टडीज इन, है ना, यहाँ सेल्वी है, Selvi studies in a school in the northern region of Sri Lanka. Sri Lanka में नॉर्थ साउथ कहीं पे वो सिन्हाला लैंग्वेज ही है। All the students in a school are Tamil speaking and they want the medium of instruction to be Tamil. अब स्टूडेंट्स अगर चाहते हैं कि मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन तमिल हो, वो इसलिए चाहते हैं क्योंकि तमिल मीडियम मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन नहीं है। तुम्हारे स्कूल में हिंदी पढ़ाई जाती है, तुम कहोगे हिंदी पढ़ाओ हिंदी पढ़ाओ, <laughs> अरे कोई तुक बनता है इस बात का? हिंदी पढ़ाओ तुम तभी बोलोगे जब हिंदी नहीं पढ़ाई जाती। तो सेल्वी के स्कूल में लोग तमिल पढ़ाने के लिए इसीलिए बोल रहे हैं क्योंकि वहां श्रीलंका का केस हमने देखा था, मेजोरिटेरियन आइडियोलॉजी, वहां सिर्फ सिन्हाला पढ़ाई जाती है। अब क्या है वो तुमको बताते हैं, दोनों के पेरेंट्स, इसके भी ए और एस दोनों के पेरेंट्स जो है स्कूल के गवर्नमेंट में स्कूल में जाते हैं, ठीक है, और या जो आसपास जिस एरिया में स्कूल होगा वहां लोकल गवर्नमेंट में जाते हैं और बताते हैं अपनी अपनी प्रॉब्लम। तो तुमसे वो ये पूछ रहे हैं कि ए ये बेल्जियम वाली की बात सुनी जाएगी या श्रीलंका वाली की बात सुनी जाएगी? तो जाहिर सी बात है इसकी बात सुनी जाएगी। क्यों? एनेट जो है वो बेल्जियम में पढ़ती है, बेल्जियम का मॉडल ऑफ POWER SHARING अच्छा है, वहां पे कोई भी गवर्नमेंट हो, चाहे लोकल गवर्नमेंट खासतौर पे ब्रुसेल्स की या सेंट्रल गवर्नमेंट हो, तो वहां पे डच बोलने वाले, डच स्पीकिंग और फ्रेंच स्पीकिंग मिनिस्टर्स की संख्या ही इक्वल है। तो Belgian model of POWER SHARING is better. तो इसकी पॉसिबिलिटी ज्यादा है कि एनेट जो है, एनेट के मम्मी पापा स्कूल में जाएंगे तो उनकी बात सुन ली जाएगी। लेकिन सिन्हाला श्रीलंका में तो मेजोरिटेरियन आइडियोलॉजी है, तुम माइनॉरिटी सौ हो या सौ हजार हो हमको फर्क ही नहीं पड़ता, क्योंकि हम ये ठान चुके हैं कि हम मेजोरिटी की ही बात सुनेंगे, माइनॉरिटी जिए या मरे उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो क्या सेल्वी के पेरेंट्स हैं ना, वो यही पूछ रहे हैं, if the parents of Annette and Selvi were to approach respective governments to realize the desire of the child, who is more likely to succeed and why? Annette is more likely to succeed because she resides in Belgium and the Belgian model of POWER SHARING is a better model of POWER SHARING या is a fair model of POWER SHARING. ठीक है, ये फेल हो जाएगी क्योंकि ये श्रीलंका में पैदा हुई है, इसका कोई दोष नहीं है, पर जो एक करता है ये कर्म कहता है, संस्कृति कहती है, मैं नहीं तुम्हारी संस्कृति तुम्हें बता रही है। ये बात याद रखना, कर्म इस तरीके से काम करता है कि जो एक करेगा उसका असर सब पर होगा और जो सब करेंगे उसका असर भी एक पर होगा। कुछ लोगों की वजह से एक बच्ची जो एक देश में पैदा हुई उसका कोई दोष नहीं है, उसको जबरदस्ती, उसको नहीं समझ में आता फिर भी रट रट के जबरदस्ती उस भाषा में पढ़ाई पढ़नी पड़ रही है तो उसको समझ में ही नहीं आती, ठीक है। और हमें लगता है सिर्फ हमारे देश में परेशानी है।
ये एक और केस है, खलील्स डिलेमा, इसकी ओर देखो। तो चलिए अब खलील्स डिलेमा को समझते हैं। खलील नाम के एक व्यक्ति हैं, उनकी डिलेमा, उनकी परेशानी, मन की उलझन क्या है उनकी। देखो खलील की प्रॉब्लम ये है कि खलील जिस देश में पैदा हुए वो लेबनान है। मैं तुमको शॉर्ट में पूरा बताता हूँ। वो लेबनान में पैदा हुए। अब लेबनान में पैदा हुए तो लेबनान की राजधानी का बेरूत का जिक्र किया गया है, तुमको याद नहीं रखना, तुम बस याद रखो लेबनान में खलील पैदा हुए। वहां पे क्रिश्चियन लोग भी काफी थे और मुस्लिम लोग भी काफी थे। क्रिश्चियंस मुस्लिम्स दोनों रहते थे, दोनों ऑलमोस्ट बराबर थे। तो ऐसा समझो कि अराउंड 50% क्रिश्चियंस थे, 50% मुस्लिम्स थे। दोनों के कल्चरल डिफरेंसेस हुए तो एक सिविल वॉर हो गई। मुस्लिम्स और क्रिश्चियंस दोनों के बीच में सिविल वॉर हो गई, दोनों एक दूसरे से लड़ पड़े, बहुत ब्लड शेड हुआ, खून खराबा हुआ। और उसके बाद फाइनली लोगों ने बोला देखो अल्टीमेटली चाहे हम दोनों का धर्म अलग अलग हो पर हमें रहना तो एक ही देश में है, चेहरा तो रोज एक दूसरे का ही देखना है, एक ही देश में रहना है, लड़के कोई मतलब नहीं है, कोई समझौते पे आते हैं। तो क्रिश्चियन कम्युनिटी भी मान गई, मुस्लिम कम्युनिटी भी मान गई। तो क्या समझौता किया उन्होंने कि हम मिल करके देश में रहेंगे। तो उन्होंने समझौता ये किया कि हम जो क्रिश्चियन है वो फ्रांस से, यानी कि जो बाकी है, मैं यूरोपियन देश है, लेबनान के बगल में मेरे ख्याल से कहीं फ्रांस होगा, हम किसी और क्रिश्चियन देश से मदद नहीं मांगे। लेबनान ने कहा कि मैं किसी दूसरे क्रिश्चियन देश, देश या फ्रांस से मदद नहीं मांगूंगा लड़ने के लिए, मैं फ्रेंच इंटरफेरेंस नहीं लेके आऊंगा लेबनान में। मुस्लिम्स ने भी बदले में यह वादा किया कि हम वो पड़ोस की सीरिया से कोई मदद नहीं मांगेंगे, because Syria is a Muslim country, तो मुस्लिम कंट्री लेबनान के मुस्लिम कम्युनिटी को सपोर्ट करेगी। फ्रेंच या France is a Christian country, तो फ्रांस जो है वो लेबनान की क्रिश्चियन कम्युनिटी को सपोर्ट करेगी। तो दोनों ने ही कहा कि हम किसी विदेशी, मुस्लिम्स ने लेबनान के, क्रिश्चियंस ने एज वेल एज मुस्लिम्स, दोनों ने ही कहा कि हम फ्रांस, सीरिया किसी भी विदेशी देश से मदद नहीं लेंगे। खैर ये मेन बात नहीं, मेन बात यह है कि दोनों ने एक पॉलिटिकल अरेंजमेंट किया कि प्रेसिडेंट हमेशा क्रिश्चियन ही बनेगा, जो प्रेसिडेंट की पोस्ट है वो क्रिश्चियन धर्म के लिए, तुम, तुम क्रिश्चियन हो तभी तुम लेबनान में राष्ट्रपति बन सकते हो, अगर तुम क्रिश्चियन परिवार में नहीं जन्मे हो, धर्म परिवर्तन करो, जो करना है करो, पर अगर तुम एक क्रिश्चियन हो, if you are a Christian only then you can be the president. उसमें भी ये लिखा है कैथोलिक सेक्ट के कुछ लिखा है, एनीवेज क्रिश्चियन ही प्रेसिडेंट बनेगा, वाइस प्रेसिडेंट जो है वो मुस्लिम बनेगा, प्राइम मिनिस्टर में प्राइम मिनिस्टर मुस्लिम बनेगा, वाइस प्राइम मिनिस्टर या डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर क्रिश्चियन बनेगा। तो प्रेसिडेंट में टॉप पोजीशन क्रिश्चियंस के पास है और प्राइम मिनिस्टर में मुस्लिम्स के पास है और लोअर वाइस वर्सा है। प्रेसिडेंट क्रिश्चियन बनेगा और vice president Muslim, prime minister Muslim बनेगा और डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर क्रिश्चियन। ऐसे उन्होंने पोस्ट डिवाइड कर लिए कि इन पोस्ट पे तुमको बैठना है तो इन्हीं धर्म के लोग बैठ सकते हैं।
तो खलील जो है वो भी एक जवान लड़का है, वो भी राजनेता बनना चाहता है, बहुत पॉपुलर है, वो भी प्रेसिडेंट वगैरह बनना चाहता है, पर खलील का जन्म एक मुस्लिम परिवार में हुआ है। खलील नाम से ही आपको समझ में आ रहा, कोई रॉबर्ट रॉजर्स तो नाम है नहीं, तो खलील मुस्लिम है, पर अभी जो प्रेजेंट सिस्टम है उसके हिसाब से खलील कभी भी प्राइम प्रेसिडेंट नहीं बन सकता। प्रेसिडेंट को लीडर माना जाता है देश का, तो खलील प्रेसिडेंट नहीं बन सकता क्योंकि प्रेसिडेंट ऑफ लेबनान ये पोस्ट जो है क्रिश्चियंस के लिए रिजर्व रख दी गई है। तो खलील अपने माता पिता से, अपने बड़े बुजुर्गों से पूछता है ये सिस्टम क्या बकवास है, क्यों ना हम नॉर्मली इलेक्शन होल्ड कराए, अगर मैं इलेक्शन हार जाता हूं तो मुझे स्वीकार है, मैं नहीं बनूंगा, अगर जीत जाता हूं तो बनने दो। उन्होंने बोला नहीं, ये सिस्टम तो गारंटी है, ये सिस्टम हटा दिया फिर एक सिविल वॉर होगा, हम वो खून खराबा देश तो देख चुके हैं, तुम तो नई पीढ़ी हो, तुम नहीं समझोगे। तो ये खलील की, खलील की डिलेमा है। तो विक्रम बेताल के कॉन्सेप्ट से आपको पढ़ा है, कल्ट क्लासिक है, ठीक है, इंडिया का विक्रम बेताल। विक्रम बेताल वेताल विक्रम से सवाल पूछता है कि देखो आ, क्या सवाल था, if you had the power to, हाँ कि विक्रम अगर तुम्हारे पास ये शक्ति होती कि तुम पास्ट में जाकर के जब लेबनान का संविधान बन रहा था, दोनों कम्युनिटी समझौता कर रहे थे, तब तुम बेल्जियम के सॉरी लेबनान के रूल्स रीराइट कर सको तो तुम क्या लिखोगे, क्या करोगे, ठीक है। तो उसमें ऑप्शंस भी मेरे ख्याल से दिए हैं। If you have an hmm क्या लिखा है, what would you do, would you adopt the regular rules followed everywhere, कि तुम वही करोगे जो लेबनान में रूल लिखा था कि जो पहले हो रहा था, क्या तुम वही होने दोगे कि यहाँ प्रेसिडेंट की पोस्ट मुस्लिम्स के लिए, सॉरी प्रेसिडेंट क्रिश्चियंस के लिए, vice president Muslims, prime minister उनको दे दिया मुस्लिम्स को, डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर क्रिश्चियन, ऐसा जैसा सिस्टम है तुम वैसा चलने दोगे या तुम कुछ और करोगे और डू समथिंग एल्स। तो वो आपको इसमें ये लिखना है, अगर खुदा ना खास्ता ये आता है या इसका आंसर मैं तुमको ऐसे ही बता देता हूं कि we will change the rules. Rules कैसे चेंज करेंगे कि दोनों कम्युनिटीज एक दूसरे की रिस्पेक्ट करेंगी, हम ऐसे लॉस बनाएंगे कि हर एक के कल्चर को और हर एक के रिलीजन को रिस्पेक्ट मिलेगी। अगर जो है, अगर चर्च बनाने के लिए सरकार पैसे खर्च कर रही है तो मॉस्क बनाने के लिए भी सरकार पैसे खर्च करेगी। हम ऐसे राइट्स बनाएंगे कि कोई भी रिलीजन है ना, राइट टू रिलीजन, कि कोई भी रिलीजन के आधार पे भेदभाव नहीं कर सकता। हम ऐसे भी राइट्स बना सकते हैं कि किसी को अगर क्रिश्चियन धर्म से मुस्लिम बनना है तो बन जाए, किसी को मुस्लिम से क्रिश्चियन बनना है तो बन जाए, वो उसकी चॉइस है। रिलीजन या रिलीजियस आधार पे कोई भेदभाव हम नहीं करेंगे, ऐसे हम राइट्स बना देते, ठीक है। साथ ही साथ अगर ये इलेक्शन का ये सिस्टम पुराने वाला नहीं होता कि प्राइम मिनिस्टर तुम्हारा तो प्रेसिडेंट हमारा तो डेप्यूटी तुम्हारा तो वाइस हमारा, ये सिस्टम नहीं होता। हम इस सिस्टम को लेकर के चलते कि हम इसको इस तरीके से करते कि हम free and fair elections hold कराते और जो भी उन इलेक्शंस में free and fair word mention करना जरूरी है। पहले तुम ये लिखना खलील्स डिलेमा में कि हम उनको कल्चरल राइट्स दे देंगे, है ना, ऐसे राइट टू रिलीजन, वो रिलीजन चूज कर सकते हैं, no discrimination on the basis of religion, plus free and fair elections hold कराएंगे कि जो भी इलेक्शन जीते, चाहे वो मुस्लिम हो चाहे क्रिश्चियन हो, अगर वो इलेक्शन जीतता है तो प्रेसिडेंट बन सकता है, अगर वो प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन जीतता है तो प्राइम मिनिस्टर बन सकता है, डजेंट मैटर्स उनका रिलीजन क्या है, ठीक है। तो खलील्स डिलेमा हो गया। Coming back to the topic, इस चैप्टर का 95% आपका चैप्टर हो गया, 90% कहो कि 10% इसको क्यों दे रहा हूं, फॉर्म्स ऑफ POWER SHARING, क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस चैप्टर में, फॉर्म्स ऑफ POWER SHARING। यहीं पे तुम क्वेश्चन लिखो, what are the forms of POWER SHARING, ठीक है, इसी के ऊपर तुम क्वेश्चन लिखोगे what are the various forms of POWER SHARING, what are the various forms of POWER SHARING, ये सवाल जो है तुम लिख रहे हो। अब इसमें अलग-अलग सिस्टम तुमको दिए गए हैं साहब, एक horizontal form of POWER SHARING, एक vertical form of POWER SHARING, power shared among different social groups. खैर वो मैं तुमको बताऊंगा, तुम टेंशन मत लो इतना, तुम यहाँ आ जाओ, ठीक है। हम्म, फॉर्म्स ऑफ POWER SHARING में तुम देखोगे, क्या देखोगे तुम फॉर्म्स ऑफ POWER SHARING में? देखो एक तो होता है हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल का मतलब होता है लेटा हुआ, जो ऐसी लेटी हुई सीधी लाइनें होती है, horizontal form of POWER SHARING। और एक होता है आपका वर्टिकल, खड़ा, vertical form of POWER SHARING, ठीक है। Horizontal form of POWER SHARING, vertical form of POWER SHARING, इसमें आप देखोगे कि किस किस तरीके की POWER SHARING होगी। Horizontal form of POWER SHARING भी देखेंगे हम, vertical form of POWER SHARING भी देखेंगे। Horizontal form of POWER SHARING जो है इसको एक और नाम से बुलाया जाता है, इसको हम ये भी कहते हैं system of checks and balance. समझाऊंगा तफसील से, टेंशन मत लो, ठीक है। System of checks and balances, ठीक है। वर्टिकल फॉर्म को क्या बोलते हैं? Vertical form of POWER SHARING is also known as federal form of POWER SHARING, ठीक है। Vertical form of POWER SHARING को federal form of POWER SHARING भी बोलते हैं। क्या होता है दोनों तुमको बताता हूं। देखो हॉरिजॉन्टल शब्द से समझ में आता है लेटा हुआ, याद रखना, हॉरिजॉन्टल लाइंस लेटी हुई लाइन है। तो हॉरिजॉन्टल POWER SHARING में क्या होता है? हॉरिजॉन्टल POWER SHARING में Horizontal form of power sharing. Horizontal form of power sharing में क्या होता है कि तुम इसको इस तरीके से देखो कि जैसे सीधे लोग हैं, ठीक है, तो लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, इसमें ये तीन लोग जो है होते हैं मेन होते हैं। लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, ये तीन लोग जो है यहाँ पर मेन होते हैं, ठीक है। इसको horizontal form of power sharing क्यों कहा गया? देखो याद रखना, हॉरिजॉन्टल सीधी हुई है ना, हॉरिजॉन्टल तुम समझते हो, हॉरिजॉन्टल जो है वो लेटी हुई लाइनें होती हैं, वर्टिकल खड़ी हुई लाइनें होती हैं, ठीक है, खड़ी है, हॉरिजॉन्टल लेटा हुआ है। देखो जो लाइनें हॉरिजॉन्टल लाइन है उसमें कोई भी ऊंच नीच नहीं है। मेरे को बताओ ये मार्कर है, अगर हॉरिजॉन्टल है तो चाहे कोई यहाँ खड़ा हो चाहे यहाँ खड़ा हो, सब सेम लेवल पर है। तो horizontal form of power sharing इसलिए कहते हैं कि लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी तीनों एक ही लेवल पर है। ऐसा नहीं है कि ये ऊपर है ये नीचे है। जैसे प्राइम मिनिस्टर और डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर में प्राइम मिनिस्टर ऊपर है, डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर नीचे है, प्रेसिडेंट ऊपर है, वाइस प्रेसिडेंट नीचे है, मुख्यमंत्री ऊपर है, उप मुख्यमंत्री नीचे है। ऐसा होता है ना, लेफ्टिनेंट ऊपर, सब लेफ्टिनेंट नीचे। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ पे सब एक ही लेवल पे है। लेजिस्लेटिव भी ऐसा नहीं है कि एग्जीक्यूटिव हाँ साहब बोलिए ये जुडिशरी है कैसा काम चल रहा है, नहीं, तीनों जो है एक दूसरे एक ही लेवल पर है, तीनों सीनियर है, ऐसा नहीं कोई सीनियर है कोई जूनियर है, तीनों एक दूसरे की रिस्पेक्ट करते हैं। All three of them are on the same level. तो so ladies and gentleman, while you are explaining the horizontal form of power sharing, you have to mention that horizontal form of power sharing comprises of legislative, executive and judiciary. This form of power sharing is known as horizontal form of power sharing because all of them are on the same level. सभी जो है वो सेम लेवल पर हैं, है ना, इसलिए इसको horizontal form of power sharing कहा जाता है। साथ ही साथ इसी फॉर्म ऑफ POWER SHARING का एक और नाम है, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अगर शुभम सर कह रहे हैं कोई क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या है? This form of power sharing is also known as system of checks and balances. इस फॉर्म ऑफ POWER SHARING को हम क्या कहते हैं? System of checks and balances भी कहते हैं इस फॉर्म ऑफ POWER SHARING को। तो इसको ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि तीनों एक दूसरे पे चेक कर सकते हैं। लेजिस्लेटिव जो है, ठीक है, अगर तुम इस चीज को ध्यान से देखोगे तो लेजिस्लेटिव जो है वो चेक कर सकता है एग्जीक्यूटिव के काम को, है ना, एग्जीक्यूटिव भी चेक कर सकता है लेजिस्लेटिव, जुडिशरी जो है वो दोनों के काम को चेक कर सकती है। कल को जुडिशरी से गलती हो तो भाई मंत्री लोग भी चेक करते हैं, लेजिस्लेटिव लोग भी। तो देखा जाए तो all three of them keep a check on each other.
That is why this is known as system of checks and balances. Board examination का क्वेश्चन है, वो तुमसे ये भी पूछते हैं write a short note on the system of checks and balances या define the system of checks and balances. Horizontal form of power sharing बोलेंगे तो बच्चा समझ जाएगा, तो दूसरे नाम से पूछते हैं एकम सत्यम। जैसे तुम एक आंसर को अलग-अलग तरीकों से लिख सकते हो, वो एक ही सवाल को अलग-अलग तरीकों से पूछ सकते हैं। तो अगर वो तुमसे system of checks and balances, तो चेकमेट चेस की तरह चेक कौन करता है? System of checks and balances is the system of horizontal power sharing, where all the three bodies are on the same level, that is legislative making the law, executive implementing the law, judiciary which acts as a watchdog. Judiciary watchdog की तरह देखता है कि कानून का पालन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है, और कोर्ट कचहरी वो सब तुम समझते हो। तो लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, ये है horizontal form of power sharing. इसी तरीके से तुम एक और फॉर्म ऑफ POWER SHARING पढ़ोगे। कौन सा फॉर्म ऑफ POWER SHARING पढ़ोगे? वर्टिकल। अब तुमने लेटी हुई POWER SHARING पढ़ी, अब तुम खड़ी हुई POWER SHARING पढ़ोगे, ठीक है। तो we have to know vertical form of POWER SHARING. Vertical form of POWER SHARING में क्या है? ये सीधा है, ठीक है। इसमें ऊंच नीच होती है क्योंकि इसमें कौन-कौन आते हैं? इसमें तीन लेवल पे तीन लोग आते हैं vertical form of POWER SHARING में। इसमें एक होती है central government, of course central government का दर्जा स्टेट गवर्नमेंट से ऊपर होगा, उसके नीचे आती है स्टेट गवर्नमेंट, और उसके नीचे आती है आपकी लोकल गवर्नमेंट या थर्ड टायर गवर्नमेंट जो है, इसमें पंचायती राज, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन आएगा। अब इसको थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन कर दो, इसमें कौन सी रॉकेट साइंस की बात है। सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो कौन से, वो नेशनल टॉपिक्स या नेशनल इश्यूज को डील करती है। स्टेट गवर्नमेंट स्टेट टॉपिक्स या स्टेट के इश्यूज को, लोकल गवर्नमेंट कुछ जो लोकल एरियाज हैं आपकी, कुछ लोकल एरियाज या आपके कुछ जो लोकेलिटीज हैं, किसी स्पेसिफिक लोकेलिटीज के प्रॉब्लम को, लोकेलिटी के प्रॉब्लम को ये डील कर सकती है। इसको हम कहते हैं फेडरल फॉर्म ऑफ पावर। ये फेडरलिज्म में तुम पढ़ोगे, ठीक है, नेक्स्ट चैप्टर में प्रोबेबली। इसको हम ये भी कहते हैं, it is also known as federal form of POWER SHARING, है ना। इस फॉर्म, जैसे उस फॉर्म हॉरिजॉन्टल को system of checks and balances कहते हैं, इसको federal form of POWER SHARING कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? Federal form of POWER SHARING, alright. तो this is also known as federal form of POWER SHARING. इतना तुम समझ गए होगे, कोई रॉकेट साइंस की बात नहीं है। इन तीनों को थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन कर देना। Central government deals with the national issues, state government state. हाँ, इसको फेडरल स्ट्रक्चर क्यों बोलते हैं? फेडरल स्ट्रक्चर क्यों? The word federal itself means, है ना, व्हाइट इंक लेते हैं, yes, the word federal itself means multiple tiers of government, या it means multiple levels of government.
वर्ड फेडरल, फेडरल शब्द का अर्थ ही होता है एक से ज्यादा प्रकार की सरकार। नहीं राजा मोनार्की वो एक ही सरकार है, सेंट्रल गवर्नमेंट ओनली, नहीं। फेडरलिज्म या फेडरल देश वही हो सकता है जिसमें एक नहीं मल्टीपल टायर्स ऑफ गवर्नमेंट हो, मल्टीपल लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट हो, उसी को इस, इस स्ट्रक्चर को ही फेडरल स्ट्रक्चर कहते हैं। तो दो सबसे इंपॉर्टेंट तुम समझ गए होगे, एक होता है horizontal check system of checks and balances, because each body keeps a check on each other. आगे लिख दे थोड़ी इंग्लिश डाल के, है ना, they keep a check on each other, they make sure that, uh, they are doing their work properly और नॉट। तो एक होता है system of checks and balances, horizontal form of power sharing, एक federal form of power sharing यानी कि vertical form of power sharing, और इसके अलावा और दो तरीके की पावर शेयरिंग है जो तुम अब यहां पर समझोगे। अरे हाँ या ना, ठीक है, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल। अब तुम आओगे यहां पे, पावर में also be shared among different social groups, और मेरे ख्याल से प्रेशर ग्रुप्स के ऊपर है, political parties and pressure groups. देखो मैं तुमको सिद्धांत बताता हूं, यहाँ पे पढ़ाया क्या जा रहा है, उससे तुमको कुछ याद नहीं करना पड़ेगा, खुदहूब, है ना, खुद ही तुमको याद हो जाएगा। देखो दोस्तों, मेरे हमदम, मेरे हमराज, स्टूडेंट्स ध्यान दो, बुक वुक साइड में रख दो, है ना, बुक पेंसिल डालो बुक में, बुक बंद करो। किसी भी देश में पावर क्या होती है? आ, कोई काम करने की, कोई कानून बनाने की, ये सब पावर है देश में। तो ये सब पावर तो है, तो ये पावर किसके पास होती है? देखो पावर कुछ भी हो सकता है, जैसे लेजिस्लेटिव के पास अलग पावर है कानून बनाने की, एग्जीक्यूटिव के पास अलग का पावर है कानून का पालन करवाने की। एग्जीक्यूटिव में कौन? आईएएस, आईपीएस, पुलिस ऑफिसर, ये लोग आते हैं, ट्रैफिक वाले। सरकार तो कानून बना देगी, बिना हेलमेट के 5000 फाइन, पर उस कानून का पालन कौन करवाएगा, फाइन काटेगा कौन? एग्जीक्यूटिव। जुडिशरी कोई लफड़ा हुआ तो जुडिशरी के पास जाओ, कोई तुम्हारे किसी ने तुम्हारे राइट्स का हनन किया, जुडिशरी उसी के लिए, to serve the people, to act as a watch dog, उसी के लिए बैठे हैं वो। तो पावर शेयरिंग यहाँ पे हुई है। अब जो तीसरा फॉर्म ऑफ पावर शेयरिंग तुम पढ़ोगे, power shared between political parties and pressure groups, नहीं नहीं, क्या है, power shared between different social groups. अब क्या है, देखो सोशल ग्रुप्स के पास भी पावर है। पावर का मतलब अधिकार है। देखो तुम बहुत स्टूडेंट्स पता है चैप्टर के एंड तक नहीं समझ पाते कि पावर शेयरिंग में पावर का मतलब क्या है। देखो स्टूडेंट, आपके पास कोई पावर नहीं है, आप ना तो पैसा कमाते हो, ना आप कोई पैसे की पावर है, ना आप पढ़ लिख के कोई बड़े गवर्नमेंट ऑफिसर बन गए हो, तुम्हारे पास कोई पावर नहीं है। लेकिन फिर भी तुम्हारे पास राइट्स तो हैं। Rights itself are a power. अधिकार से बड़ी शक्ति क्या हो सकती है? तुम्हारे पास पावर क्या है कि तुम्हारे पास ये अधिकार है कि अगर तुम 18 साल के ऊपर अभी तो नहीं हो, हो जाओ तो तुम जिसे चाहे वोट डाल सकते हो।
अगर तुम 18 साल के नहीं भी हो फिर भी तुम्हारे पास अधिकार है कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स की, सरकार को तुम्हें एजुकेशन देना ही है। अप टिल 8 स्टैंडर्ड, पता नहीं अलग-अलग स्टेट में थोड़ी मोड़ी चेंजेस होंगे, but at least primary education तुम एक स्टूडेंट हो, तुम्हें मिलना ही चाहिए। तुम कोर्ट में जा सकते हो अगर कोई लोकल स्कूल का ये सीट नहीं है, तुम कहो मैं इस लोकेलिटी का बच्चा हूँ, प्रमाण पत्र है मेरे पास, सरकार ने मुझे अधिकार दिया है। तुम्हारे पास फंडामेंटल राइट्स है। कोई तुमको कहे कि तुम र-, तुम, तुमको यहाँ नहीं बोल सकते, तुम फ्री स्पीच में कहीं जा रहे हो किसी कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने, स्कूल वाले बोले अरे तुम तो हिंदू हो, मुस्लिम हो, क्रिश्चियन हो, भागो यहाँ से, है ना, कुछ भी बोल सकते हैं। तो वहाँ पे तुम कह सकते हो it is discrimination, right to equality का हनन है। तो तुम्हारे पास ये पावर है कि फंडामेंटल राइट्स का हनन हो तो तुम सीधा सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो। अगर तुम्हारे फंडामेंटल राइट्स का हनन हो तो तुम्हें लोअर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जाने की जरूरत नहीं है। There is a provision in the constitution, if the fundamental rights are challenged then you can directly go to the Supreme Court. अरे हाँ या ना, समझ रहे हो ना? सो फंडामेंटल राइट्स चैलेंज नहीं करने चाहिए। तो ये चीजें हैं। तो ये बात याद रखना, राइट्स होना अधिकार है, राइट्स होना भी पावर है। तो power shared between religious groups and social group, social society के ग्रुप, रिलीजियस ग्रुप जैसे Hindu Mahasabha, All India Muslim Personal Law Board, इनको समझ लो, मैं इतना जानता तो नहीं हूँ धर्म के बारे में, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, बस समझ लो। Take them as, uh, religious groups, Hindu Mahasabha या All India Muslim Personal Law Board, take them as religious groups और इसको इस तरीके से देखो कि ये दोनों रिलीजियस ग्रुप्स हैं, इन दोनों के पास अपने राइट्स हैं कि हिंदू महासभा हिंदू से रिलेटेड चीजों के बारे में बात कर सकती है, वो उनसे रिलेटेड चीजों के बारे में बात कर सकते हैं, सजेशंस दे सकते हैं, प्रेस्क्रिप्शन कानून नहीं बना सकते, वो सरकार बनाएगी, पर अपने जो सजेशंस, छोटे-मोटे इवेंट्स जो हैं उस धर्म के लोगों के लिए वो ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो ये पावर, ये, ये जो राइट है, यही तो पावर है। आ-, ऐसा नहीं है कि पावर होनी चाहिए कि बिल्डिंग गिरा दूँ, ये कर दूँ, नहीं। अगर आपके पास कुछ करने का अधिकार है तो वो भी पावर है। तो power shared between different social groups या religious groups, it means all social groups and all religious groups are independent to organise their events, they are independent to organise any activities regarding their religion और सोसाइटी। वो सोशल ग्रुप है तो अपनी सोसाइटी से रिलेटेड, रिलीजियस ग्रुप है तो अपने रिलीजन से रिलेटेड वो कोई भी एक्टिविटी ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। कोई भी, है ना, any individual can join any social group और a religious group, even any individual can form, can start their own religious group और सोशल ग्रुप। अब जैसे हिंदू महासभा है, तुम हिंदू परम सभा को तुम स्टार्ट कर दो, क्या दिक्कत है? बहुत सारे हिंदू रिलीजियस ग्रुप्स है, Hindu Mahasabha is a famous one. तुम भी अगर तुम मुस्लिम हो, तुम कोई कुछ स्टार्ट कर दो, कानूनी तौर पे तुम्हारे पास अधिकार है। क्रिश्चियन हो स्टार्ट कर दो, सिख हो स्टार्ट कर दो। पॉइंट is कि when we say that power is shared between different social groups as well as between different religious groups, we mean that There is no discrimination between social groups और रिलीजियस ग्रुप्स, है ना। The social groups and the religious groups are free. ऐसा नहीं है कि सरकार बैन लगा देगी, नहीं। Social groups and religious groups are free to organise their own event, start their own associ-, form their own associations वगैरह वगैरह। Any individual is free to join them, any individual is free to start their own, uh, social groups और रिलीजियस ग्रुप्स, ठीक है, कोई भी स्टार्ट कर सकता है। क्लियर है। अब जब last form of POWER SHARING जब हम देखते हैं, ठीक है, हाँ, इसमें एक और चीज तुमको याद रखनी होती है, ठीक है, हम्म, रिजर्वेशंस भी इसमें आ जाते हैं कि रिजर्वेशन जब आप किसी के लिए देते हो, ठीक है, जैसे यहाँ पे तुम देखोगे, है ना, इन सम कंट्रीज, ये तुमको सिर्फ पढ़ना है, ये जो रेड कलर से हाईलाइटेड है ना, इन सम कंट्रीज से, ये it is only for reading, है ना, एग्जाम में आता नहीं है बट रीड करना। In some countries there are constitutional and legal arrangements whereby socially weaker sections and women are represented, uh, represented in the legislatures and administration. Legal arrangement यानी कि वो रिजर्वेशन की बात कर रहे हैं। कुछ देशों में रिजर्वेशन होता है, इतना परसेंट सीट औरतों के लिए, तो लोकसभा में, अ, औरत ही उस सीट पर बैठ सकती है, इतना परसेंट माइनॉरिटी के लिए, ठीक है। Last year we studied the system of reserved constituencies in assemblies and the parliament of a country. This type of arrangement is meant to give space in the government and administration to diverse social groups who otherwise would have disappeared. ऐसा कुछ लिखा होगा, who otherwise would have felt alienated. ठीक है, सीधी सी बात है, हर एक सोशल ग्रुप का, कोई समाज के किसी भी हिस्से से हो, कोई किसी भी धर्म या मजहब में विश्वास रखता हो, हम उसका सम्मान करते हैं। यही सीधी सी बात कही गई है। वो रिजर्वेशन हमने दिया है कि ऐसा ना हो कि किसी को भी लगे कि मेरी कम्युनिटी का नहीं, देखो 3% लोग तो तुम्हारे, तुम लोग, तुम्हारे 3% लोग तो है ही कम से कम, उसके ऊपर तुम कितना जीतोगे वो भी लोग आ रहे हैं। ऐसा थोड़ी होता है कि रिजर्वेशन अगर हमने मानो पारसियों को 2% दिया है तो दो ही परसेंट पारसी बैठेंगे, नहीं, 2% तो कंपलसरी है, उसके ऊपर भी अगर कोई पारसी चुनाव जीतता है वो भी बैठ सकते हैं, 2% तो मिनिमम है, रिजर्वेशन मतलब मिनिमम है, उसके ऊपर भी तुम आ सकते हो, ठीक है। अगर तो और पारसी चुनाव जीतते हैं तो 40% 50% पारसी भी हो सकते हैं, हालाँकि उनकी उतनी पॉपुलेशन नहीं है। Anyways, the last form of POWER SHARING is between political parties and pressure groups. Power मतलब राइट, सोशल ग्रुप्स और रिलीजियस ग्रुप को क्या राइट है? अपनी मीटिंग्स होल्ड कर ले, अपना कोई इवेंट ऑर्गेनाइज कर ले। लोगों के पास पावर है कि कोई रिलीजियस ग्रुप, अ, राइट है, कोई रिलीजियस ग्रुप या सोशल ग्रुप ज्वाइन कर ले। लोगों के पास ये राइट मतलब पावर है ना, right is equal to power. Social groups या रिलीजियस ग्रुप्स के पास ये राइट है, ये, ये पावर है कि वो अपने मीटिंग्स या फिर अपने इवेंट्स होस्ट कर ले। किसी इंडिविजुअल के पास राइट है कि वो किसी भी सोशल ग्रुप या रिलीजियस ग्रुप को ज्वाइन कर ले। किसी इंडिविजुअल के पास ये भी राइट है कि वो अपना खुद का कोई सोशल ग्रुप या रिलीजियस ग्रुप स्टार्ट कर ले, है ना। उसी तरीके से power shared between political parties and pressure groups, power is equal to right. Political parties के पास राइट है गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करना, पॉलिटिकल पार्टीज के पास राइट है कि गवर्नमेंट के, गवर्नमेंट को अपोज करना, है ना, गवर्नमेंट रैलीज निकालना, प्रोटेस्ट मार्च निकालना, ये मोर्चा वो मोर्चा निकालते रहते हैं। प्रेशर ग्रुप कौन होते हैं? एनजीओस वगैरह, जो गवर्नमेंट पे धावा बोलते हैं, नहीं तुम इधर जंगल नहीं काट सकते, ये एनजीओ वो एनजीओ, है ना, हम नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, हम धरना देंगे, हम गवर्नमेंट पे प्रेशर बनाएँगे। मीडिया भी उसमें कभी-कभी आ जाती है। गवर्नमेंट प्रेशर ग्रुप का काम ही है गवर्नमेंट पे प्रेशर बनाना कि गवर्नमेंट अपने डिसीजन को वापस ले ले। तो इनके पास भी पावर है कि ये कानूनी है। अब चाइना की तरह थोड़ी है कि स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट करेंगे तो तुम टैंक रेजिमेंट भेजोगे सड़कों पर कि तोप से उड़ा दो अगर नहीं मान रहे हैं तो। ये चाइना की तरह तो नहीं है, because democracy में अधिकार है आपके पास, राइट। भाई ऐसा फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट देखा है जहाँ पे तुम्हारे पास मोर्चा निकालने का, धरना देने का, प्रोटेस्ट करने का अधिकार है, तो राइट है। सो इनके पास भी when we say power shared between political parties and social groups, इसको एक्सप्लेन करना कि political parties have the right और they even have the power, right मतलब पावर एक ही बात है, तो तुम ऐसे ही लिखना, political parties have the right and they even have the power to criticise the government, है ना, to protest against the government, to you know organise marches and rallies, यही बात है। और जहाँ तक ये प्रेशर ग्रुप्स की बात, they can create pressure on the government. Pressure groups comprises of NGOs, है ना, that can create the pressure on the government to make sure that government changes its decision. तभी तो प्रेशर बना रहे हो, अगर तुम खुश हो सरकार के डिसीजन से तो तुम क्यों प्रेशर बनाओगे। तो यही चीजें हैं, उसी का जिक्र यहाँ पर किया जा रहा है, ठीक है। बस दोस्तों इससे ज्यादा मैं और कुछ तो नहीं समझता कि पढ़ना जरूरी है, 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 मैं समझता हूं, समझता हूं, ये लास्ट वाला करा देता हूं। ये क्वेश्चंस मैंने हूबहू देखे हैं एग्जामिनेशन में, बोर्ड एग्जामिनेशन में कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, सच मान रहा हूं, बता देता हूं, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। अब तुम्हें बताना है कि किसकी चलेगी। देखो, the Bombay High Court ordered the Maharashtra state government, पहला बुलेट पॉइंट देखना, ठीक है। The Bombay High Court ordered the Maharashtra state government to immediately take action and improve living conditions for the 2000 odd children at 7 children homes in Mumbai. Who is power sharing with whom? इसमें कौन किसके साथ पावर शेयरिंग? महाराष्ट्र की एक कोर्ट महाराष्ट्र सरकार को आदेश देती है कि जो 2000 बच्चे हैं, ठीक है, जो, अ, सा-, चिल्ड्रन होम में रह रहे हैं, 2007 ही चिल्ड्रन होम में कैसे कैसे रह रहे हैं, उनके लिए घर वर बनवाओ, कोई योजना कुछ करो उनके लिए। तो महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने ये ऑर्डर दिया है। अब हो क्या रहा है कि कोर्ट ने किसको ऑर्डर दिया? स्टेट गवर्नमेंट को। अब मेरे को कोर्ट क्या है? जुडिशरी। स्टेट गवर्नमेंट किसमें आती है? लेजिस्लेटिव में आ जाएगी। अरे स्टेट में भी अपनी विधानसभा होती है, केंद्र में भी होती है। तो government, legislative, court, judiciary. Judiciary क्या होता है? हॉरिजॉन्टल में आता है? नहीं। वर्टिकल में आता है? नहीं, हॉरिजॉन्टल में आता है। कंफ्यूज कर रहा था मैं। Horizontal form of power sharing में जुडिशरी आता है, system of checks and balances, legislative, executive, judiciary. तो एक कौन सा फॉर्म ऑफ POWER SHARING है? Who is sharing power with whom? Judice, this is system of checks and balances, this is the horizontal form of power sharing, and in this the judiciary is sharing the power with legislative. ठीक है, दूसरा, The government of Ontario state in Canada has agreed to a land claim settlement with the Aboriginal community, कोई XYZ community है। The minister responsible for native affairs announced that the government will work with the XYZ community in a spirit of mutual respect and cooperation. ठीक है, गवर्नमेंट ओंटारियो कोई स्टेट है कनाडा का, वहां की गवर्नमेंट ने एक लैंड क्लेम, आप, आपको पता है कि सरकार बोलती है जमीन तो मेरी है, ये तो सरकारी जमीन है, वो बोलते हैं अरे सरकारी जमीन कैसे हुई, हम, हम पुश्तों से यहाँ रह रहे हैं। सरकार पूछेगी आधार कार्ड वगैरह नहीं, सबूत नहीं है, हम तो पुश्तों से रह रहे हैं, तो झगड़े होते हैं। तो इस झगड़े को सेटल कर दिया गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, यहाँ पे लोकल लोग हैं प्लस कौन है, स्टेट गवर्नमेंट है। तो स्टेट गवर्नमेंट और लोकल लोग हैं, तो मेरी समझ से अगर मैं गलत नहीं हूं तो यहाँ पे vertical form of power sharing की बात हो रही है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एक गवर्नमेंट, अ, है ना, स्टेट, अ, ओंटारियो स्टेट की गवर्नमेंट, एक स्टेट गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल है। अगर तुम्हें दोनों में से कोई एक पार्टी भी पता है जो मैटर में इन्वॉल्व है, वो एक पार्टी किस किस फॉर्म ऑफ POWER SHARING में, स्टेट गवर्नमेंट जो है क्या वो हॉरिजॉन्टल में है? नहीं, वहां तो लेजिस्लेटिव एग्जीक्यूटिव जुडिशरी है। हाँ, स्टेट गवर्नमेंट वर्टिकल में है, है ना, central government, state government, local government. तो प्रोबेबली यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट जो है, the ministry responsible native announce the government, ministry जो है गवर्नमेंट जो एक्स वाई जेड कम्युनिटी के लोग हैं उनके साथ मिलकर के काम करेगी। तो मेरे ख्याल से सरकार और लोगों के बीच पावर शेयर हो रही है। So probably power share between political parties and religious and pressure groups नहीं, social groups and religious groups नहीं, ये मेरे ख्याल से vertical form of POWER SHARING होगा। Correct me if I am wrong. Russia's two influential political parties, the Union of Right Forces and the Liberal Yabloko Movement, agreed to unite their organizations into a strong right-wing coalition. They proposed to have a common list of candidates. दो पार्टीज हैं साथ में आ गई, सीधी सी बात है, पार्टीज की बात हो रही है। So third one is power shared between political parties and pressure groups. Fourth one, the finance ministers of various states in Nigeria got together and demanded that the federal government declare its source of income. Finance ministers of various states of Nigeria, they also wanted to know the formula by which the revenue is given. हाँ, यहाँ पे स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच का लफड़ा है, है ना। स्टेट गवर्नमेंट के अलग-अलग, भारत में भी जैसे बहुत सारे स्टेट है, बहुत सारे स्टेट के स्टेट के फाइनेंस मिनिस्टर, बहुत सारे स्टेट के मिनिस्टर्स आए और सेंट्रल गवर्नमेंट से बताए कि हमें बताओ आप किस आधार पे स्टेट्स को पैसा बांटते हो, आप कैसे तय करते हो कि इस राज्य को ज्यादा पैसा मिलेगा, इस राज्य को कम पैसा मिलेगा। तो अब क्या है, स्टेट गवर्नमेंट्स या the state ministers are questioning, या मैं कह सकता हूं the state government is some way, in some way the state government is questioning the central government. तो ऐसे में आप क्या करोगे, when state government और सेंट्रल गवर्नमेंट में प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो मेरे ख्याल से हम्म, the finance ministers of various states in Nigeria, ठीक, एक तो, अ, Political party and pressure group, ये लोग पॉलिटिकल पार्टी से होंगे। Social groups and religious group तो नहीं होगा प्रोबेबली, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट इन्वॉल्व है, तो again even this will be vertical form of power sharing, ठीक है। बट इसे चेक करना, अगर हो सकता है कि मैंने कोई आंसर बताया वो गलत आंसर बताया हो, तो इसमें कोई हासिल करने की बात नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने हिसाब से इन आंसर्स को चेक कीजिएगा। मुझसे गलती हुई होगी तो मैं खुद इसे चेक करूंगा, ठीक है। आखिरी बार ये चैप्टर मैंने बहुत पहले पढ़ाया था, पर कोई दिक्कत नहीं है। मुझसे गलती हुई और तुमसे ना हो, तुम मुझसे आगे निकलो, यही किसी गुरु के लिए बड़ी बात है। शुक्रिया।
Download the app now.